आज इस हर्याना दिवस कारिकरम में आये हुए मेरे बुजर्ग बेनो जुवन साथी मंच पे पस्ति कलाकार संगीत कार हमारे साण माश जी और यहाँ पे आयोस भी अथिती गन और मौर म्यूजिक कमपणी के केमरमें नादरनी अरविंद जी और ससी जी यहाँ पे आयो हुए सभी अथिती गन सभी को इस दीपा चोदर की तरब से प्यार बई नमशकार विराम रव और आप सभी को हर्याना दिवस की डेल सारी आर्दिक शुप काम नहीं देते हैं आये नमबर मंच के मादम से मेरा भी पड़ा दो रागनी आप सभी के बीच में रखोंगी पहली रागनी देश बक्ति और दूसरी रागनी हमारे मोर अंकल जी ने दे रखी अवोगा निया ता आये पहली रागनी वहां से रखोंगी कि कुछ लोग कहते कि इस देश में साधी लाने के लिए किसी वरत का सुहाग नहीं रहा किसी मा का बैटा नहीं रहा किसी बहन का भाई नहीं रहा साथ लाग बतीस जार चैसी नौजवानों ने बलिदान दिया जब जाके देश में आजादी आई ऐसे ही आजादी नहीं आई पूरा हंगा लगा के सुनाने की क करूंगी रागनी का कोई भी शब्द अच्छा लगे या कोई भी देश वक्ति शेरों शायरी अच्छी लगे तो तालिया जरूर बजा दिया करो क्योंकि कहते हैं कि हापस तभी की तालिया कलाकार को ऐसे लगती है जैसे जाप्पे वाली को गूंद और घी लगता है ताहिए किस तरह से क्या लिखा रागनी में क्या बताएं कहां कि शमन से अच्छा कोई नहीं और इस से गगन से अच्छा कोई नहीं सच बुझो तो मेरे दोस्तों मेरे वतन से अच्छा कोई नहीं मेरे वतन से अच्छा कोई नहीं क्या लिखा रागनी के मादम से हैर कितने वीर चल आए गए सजना मेरी भारत मां पे मर के हुआ है रे आजाती की लिखी कहाड़े कला लहों में परे के कला लहों में परे के तर कितने मीर चलेगा सजना मारत मां पे मर के आजाती की लिखी कहाड़े कला लहों में मर के कला लहों में मर के और हमारे अंकल जी ने दो सर्पेगा प्रुशकार इस देश भक्ति रागनी पे खुशो कर दियाता है दिल से दनीवाद करती हूं आये कहा कि कितने वीर चलेगा सजना मेरी भारत मां पे मर के और आजादी की लिखी कहाणी कलम लहों में बर के कहा कि इस देश के वीरों ने ये तो कह दिया कि आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे और सहीतों की कुर्बानी बद नाम नहीं होने देंगे अरे जब तक बची है एक भी बोन गरम लहू की हमारे सिने में जब तक भारत मा की आचल को नीलाम नहीं होने देंगे नीलाम नहीं होने देंगे ये तो कह दिया लेकिन कदम पीछे नहीं ये टाया पहली लाइनों में क्या लिखा है रा महराणा परताप सिवाची महराणा परताप सिवाची बन में धग के खाए है रे खोए वीर हगी कतर जमे धर्म पे तनक तहर ना पाए है रे चलिया वाल राम बाद के यंदर कितने वीर खापाए है चोरागर और फते सिंगों दीवारों में चापाए है रे वीबारों मेचन बाए है रे उदम सिंगने जाके गोली उदम सिंगने जाके गोली पारी उस्तायर के आजादी की लिती पाणे कलमल हो में भर के कलमल हो में भर के मेरे देश की धर्ती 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 इस देश में ऐसी यसी वी रागना हुई ऐसे वीर हुए जिनोंने हस्ते हस्ते देश के लिए प्राण नोच्चावर कर दिए किसी शैर कि क्या यह देश उन्हीं का है जो युद्व में मर जाते हैं अपना लहू बहाकरटी का सरहद पर कर जाते हैं अरे ऐसा यूत वतन की खत्र सबको लड़ना पड़ता है और संकट की गड़ियों में सबको सेनी को बनना पड़ता है कि घास भूस की रोटी खाकर राना नहीं लड़े थे क्या कि घास भूस की रोटी खाकर राना नहीं लड़े थे क्या बंदा बेरागी केतन पर वो हाथ ही नहीं चड़ेते क्या अरे जासी की राणी लरकर रजधानी तुडवा देती है जहां पन्ना धाय वफादारी में बेटा कटवा देती है ये सारी घटना सुरज की लाली में रख देती है अरे ये भारत देश वो महन देश है जहां हाडी राणी सीज काट कर ठाली में रख दे करती है ऐसे से वीर हुए ऐसे गिरांगना हुए और इस रागनी पे खुश्यों कर ओम परकाश शहरावद जी पांसर रुपी का प्रुश्कार देते हैं अंकल जी का तेह दिल से दिनियवाद करती हूं जाड़ी लक्षमी पाई अंकल तो जब लड़ी लक्षमी बाई चंदर शेखर ने देश के अंदर बाड़ी दो मचाई हर बदद सिंग नेरा हस्ते हस्ते गुल में फाद सिखाई हर भाई हो रहे थे बलीदान देश पे माद पिता और भाई हर भाई हर फेर हिंद में चाल पड़े रहे थे बलीदान दोपन बाद लियां सरके ओ आजा तिरे किलिपी पहाड़ी कैला मला हो मभरे तेर चाला मला हो मभरे बताये प्रमीस रोदाओ कुछ महीने पहले की गटना पुलवामा में हमला हुआ हमारे चवाली सेनी के अपनी सहादत दे कर गए और ये कह दिया हर इंदुस्तानी के खोड़ खोल उठा हर इंदुस्तानी ने ये कह दिया कि एपाक तेरा सपना कभी पुरा नहीं होने देंगे कि एपाक तेरा खोब एक नजारा ही रहेगा तो किसमत का मारा था और मारा ही रहेगा तेरे हर सवाल का जवाब करारा था करारा ही रहेगा और काट खोल के सुन ले पाकिस्तान कास्मीर हमारा था और हमारा ही रहेगा कास्मीर से दारा 370 रपैतिसे को हटाया उसका खात्मा किया कास्मीर को अपना बना लिया अब ये कह दिया कि ये बाग कास्वीर तो हमारा थार हमारा है हमने बना लिया अपना लेकिन अब तेरे लाहोर की बारी है लेकिन जो कत्तारी तुने हमारे साथ किये है उसको हम भूल नहीं सकते कि ना भूलेंगे ना माफ करेंगे कि ना भूलेंगे ना माफ करेंगे ये अब के हमेरे ठानी है और भारत मा के लालों की कुरबानी विर्थ ना जानी है अरे हमें कसम है भारत मा की क्योंकि हम मा भारती के लाल हैं हम सभी भारत वासी है कि हमें कसम है भारत मागी, हम घर में गुथ के मारेंगे और कास्मिर की तो बात छोड़ पाकिसतान, अब लाहूर में तिरंगा गारेंगे तीसरी डाइनो में 西 तरह से कभी ने क्या बताया है रा लाला जी न लाला जी ने खली सजनों लाल खून की होली लेता जी ने हरा दिये गुरेज बढा के जोली है रा इंकलाब कारा नाम लेडिया मार रहे थे बोली लाज गुरु सुख देव ने आके देश की निंदरा खोली है रा फासी में गए लतकवीर रहे जान लगा लिया हर के आजाती की लिखी वाली तरी पलाबला हो में बरे पलाबला हो में बरे है है रा फासी में आके देश के जाती आके टाट जाई पलाबला हो यह रहे रहे भीडिया जाती की लिखी वाली तरी आके आके अज़ुक अ हमान ले भीड़़ी बरे यह तान पलाबला कहा कि लगा दो आग पानी में सरारत हो तो यसी हो और तोड़ दो जुलम के हत्ते बगावत हो तो यसी हो के दिया कि उनकी कबर पर नहीं एक भी दिया जिनके लहु से जलता था ये चिरागे वतन और जगमगा रही है उनकी हवेलिया जो बेच करके खा गए सहीदो का कफन प्रेमीस रोताओ ऐसे ऐसे जमान हुए जिनोंने ना तो अपने बारे में सोचा ना परिवार के बारे में सो अंतिम लाइनों में क्या तोड़ किया कभी ने हेर याने से याने से बच्चे ने खोए सिरी अपने पे कोड़े हेरा गोड़े पुछले थे मासुम वीर ने अंगर जोगे खोड़े तेरी अंगर जोगे भोड़े हेर जमर फोज धीरा अंगर जोगी हिंडुस्तानी थोड़े अरे थोड़े गांधी जीने बिन हतियारो मा के बचन तोड़े हेरे रड़ी चन से तरस अंगर बोरे बागे तरके आजादी की जी पहाणी कलमलो मा बरे के सजनों जब राणी ने राजा को इतना समझाया तो कहा जाता है कि ये होनी होती है न ये कभी तलती नहीं है होनहार बलवान बताई है मंत्री ने ये कहा कि रे राजा अभी तो तेरी बहुत उमर बाकी है सारी जिंदगी कैसे कातेगा राणी के मिना क्यों न दूसरी शादी कर लो राणी तो मर गई लेकिन मंत्री के कहने से राजा की बुद्धी पे पत्थर पड़ गए राजा ने दूसरी शादी कर ली और दूसरी शादी तो कर ली घर का कैसा नाश हो गया प्रेमी सजनों किस पिरकार से कभी ने बताया कि जो नई राणी वो लेके आया था वो बाहर से तो बड़ी सुंदर थी लेकिन अंदर से कैसी थी क्या वर्णन किया है सुनिएगा इस रागनी के मातन से किये होनहार बलवान बखत ने पाई सब की बुद्धी हरनी कि ये होनी कभी नहीं दलती ये जब होती है तो अच्छे अच्छे इंसान की बुद्धी को हर लेती है और राजा की बुद्धी ऐसे हरी कि मंत्री के कहणे से भुपटे है तो जी साथी करे ली मंत्री के कहणे से भुपटे है तो जी साथी करे ली मंत्री के कहणे से भुपटे है तो जी साथी करे ली मंत्री के कहणे से भुपटे है तो जी साथी करे ली अर ग्रस्त आस्रम मर्द की गेल्या अर ग्रस्त आस्रम मर्द की गेल्या एक नार चाहिए जो नई प्रेरिणा दे इस्त्री का इसा प्यार चाहिए तन्मन की कहणने सचा एक यार चाहिए जो जती पृष्ष संग सचा तावे नार चाहिए से तावे नार चाहिए से और रोज मंतरी के तू कहने से रोज मंतरी के तू कहने से भूपी मुद्धी फिरली मंतरी के तू कहने से भूपने तू जी साथी करे ली मंतरी के तू कहने से भूपने तू कह साथी करे ली हाँ हाँ हुई हुई प्यार प्यार हधियान की रागनियों को सुनने वाले श्रोता यहां उपस्तित है प्रेमी सजनों दूसरी कली में बताया कि राणी मरते वक्त राजा को कौन कौन सी बाते समझा के गई थे सब्दों पे जरा गोर रखना और क्या वताया ऐसे आरा मरती बरियां कह गी थी रे महरानी बात डेटिकी होण हार में तुद्धी बिगडे राजा रंग से पिटी हो हाँ पौप करस्ता खोल दिया लगी ताड़ी दरह देटिकी पिया गोध का देर भूपने करके आज बेटिकी हरे बरे गुल सन की पूपने हरे बरे गुल सन की पूपने तु बढ़ना भी कर दी मत्ती के चैने तैपो तु ती साथी करे लिए मत्ती के चैने तो तु ती साथी करे लिए प्रेमी सजनों जो रानी नई घर में आई थी ती सरी कली में बता दिया है कैसी थी वो और साथ के साथ ये भी बताया कि भाई दुनिया में कभी भी एक बुजर्ग पुद्ध है आदमी को जवान लड़की से भूल के भी शादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि उट और बकरी का कोई मेल नहीं होता हंस और काग की कभी जोड़ी नहीं मिला करती और क्यों नहीं करनी चाहिए बुड़ापे में शादी वो उसका कारण भी इस रागनी में बताया है कभी ने सुनीगा तीसरी कली में ज्यावत अर्य नहीं पहुका चाद समुखड़ा सूरत भोली पारी अर्य छितनी तन की उजड़ी थीवा उतनी मन की गाड़ी वहाँ साथ वरस का साथ वरस का पूदह राजा रानी उमर की ही गाड़ी अर्य धिन असवार सजैना गोड़ी जू धरती मेंने हाली आरे पिछली बात भूल क्या राजा पिछली बात भूल क्या राजा था खिना सिकी हर्ली मंत्री के कहरे से भुप दें तोजी साथी करे दी मंत्री गे कहने से भुप दें तोजी साथी करे दी कर दो कर दो कर दो प्रेमिश रोताओ लाश्ट कली बची है और इसी कली के अंदर बताया कि क्यों नहीं करनी चाहिए शादी और हाँ उसके साथ एक और बहुत इंपर्टेंट बात बताई है कि दुनिया के अंदर वो कौन से लोग हुआ करते हैं जिनके जुबान से जिनके मुह से निकली हुई की बाते सच्ची हो जाया करती हैं सुनिएगा लाश्ट कली में क्या वताया कैसे और बहुत ये रागनियों के सौकीन अच्छी रागनियों के श्रोता आदनिया मनोच जी उजुआ को से वो दो सो एक रुपे से हमारी अच्छा ग्यारे सो ग्यारा एक का जरूर देते हैं मैं आनोच वो पहले भी कई सो रुपे से सम्मान कर चुके हैं कलाकारों का और फिर से करते हैं बहुत बहुत धने बाद सुनिए क्या वताया शिरी राम रतन कहे हान बुढ़ापा राम रतन के हान बुढ़ापा राब जवानी हो से और पैज परण के पैज परण के नर्य बंदों की सची वानी हो से हो पुढ़े का प्यहा इस दोनिया में और पुढ़े का प्यहा इस दोनिया में कहें नर्य निशानी हो से, अरे जो बुद्धे समों मेल मिला ले, वो कोई जनानी हो से, कोई जनानी हो से, अरे नाते कितने खताग भारों ने, नाते कितने खताग भारों ने, भर्य भूक मन्यादी कर ले, अरे मंत्री में कहने से, भूपने, तूची सा भी कर ले, मंत्री के कहने से, भूपने, तूची सा भी कर ले, कि जिस समय नर्सी जी सोला साधूं के साथ, अपनी बेटी का भाद भरने के लिए सिरसागड में पहुँच जाते हैं, अब कहते हैं कि जैसे ही सिरसागड में एंटर किया नर्सी जी ने, तो कुछ पणियारी पाणी भरने के लिए जा रही थी और पाणी भरने के लिए जब गई तो देखती हैं कि 16 साधों के साथ में नर्सी जी आये हैं पहले एक रीते रिवाज होती थी कि जब भी माताईं गर से निकलते थे तो घूंगट डाल के निकलते थे परदा करके निकलते थे परदा उठा उठा के माताईं देख रही हैं कि कैसे भाती भात भरने के लिए आये हैं आए यहा का हवाला बाके हवाला सुनी गर अपन के दौरा क्या बता दियो इरकी सामान अरथ में लियाए आपस में बाती कर रही है कि ऐसे भाती पहले कभी नहीं देखे और पला ठाके वाते दिखण लगी और पला ठाके वाते खण लगी एक आई मोटे दिये दिखाई और के सामान अरत में लाए देखण चली लुगाई और के सामान अरत में लाए देखण लगी और के सामान अरत में लाए देखण चली लुगाई और के सामान अरत में लाए देखण चली लुगाई पहली बात के अंदर बता दियां सिरसांगड के जितने भी बच्चे थे बुटे बुजुर्ग थे सभी ये देख रहे ये भाती आगे भात भरने के लिए पहली बात में सुनेगा क्या अधा दियां तेर बाणक पुठे और गावरू चोगर दे कह फीरेगे बाणक पुठे और गावरू चोगर दे कभीरेगे केल गेल नूरू के मारे आए माह मारेगे कान पाड ले मन में दर गेख अन पाड ले मन में दर गेख ये चड़के ताप निवाई केसा ने अर्थ मेल आया ते खड़ चली लुगाई शोताओं कहते हैं कि बणी के चहरे पर लाखों निशार होते हैं और जब बनके विगड जाती है तो दुश्मन हजार होते हैं जब समय था तो नरसी जी की पूछ की जाती थी लेकिन आज उसी नरसी सेट को लोग कहते हैं ये तो बापा जी हैं भात में क्या भरेंगे सुबे को खाले तो शाम का बरोसा नहीं तो भात में क्या देंगे दूसरी बात में सुणेगा क्या बताजिया देर दिखे हैं गोरी गोरी काबडी साराने मूड मुडाए तुम्बे और एक तारे वे नई चीज भात में लियाए तुम्बे और एक तारे वे नई चीज भात में लियाए किसे भाती ना किसे के आए किसे भाती ना किसे के आए और ए आपस में बत राई किसे भात में ले ते कने चली लगाई किसे भात में ले ते कने चली लगाई किसे भात किसे भात तो खो गाया किसे भात किसे भात तीसरी बात के अंदर बता दिया शोता हूं, मंसा सेट के विश्य में वो पणिहारी कहती है, कि मंसा सेट को भी अकल नहीं है, ना जाने कैसे रिलेटिव्स के या रिष्टा कर दिया, उसको भी अकल नहीं आई, कि साथ साल दे लिए डाट में तने अकलना आई, और लाज सरम के लिए ग्या करी मोट नहीं है, आए इस रागनी पर खुश हो करके, आदेनिये ओम प्रकाष रुडाजी जो पहले भी कही सो रुपे का प्रिश्कार दे चुकी है, ग्यारे सुर रुपे इस रागनी पर दे रहे हैं, ओम प्रकाष रुडाजी फ्रों गुडगाउं, उनक किसी बात में सुड़ेगा? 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 अंतिम बात में बता दिया कि कुछ मातों की आदत होती है कि वो चुगली करे विना मान नहीं सकती तीन चार चुगली करती है और दोड़के हर नंदी के पास जाती है और कहती है हर नंदी कि हर नंदी हर नंदी तेरे बाप ने कर दिये मोटे चाड़े और मूड मुडा के आन पड़े वे तो लाल लगो ते, बोले तेरे बाप के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है, अन्तिम कली में सुझीएगा क्या भता रहा है। पर खास गरुण की चमक रही थी, फर के अरत पे जन्डी, भाव गरुण के धरक रही थी, अरत पे जन्डी तीन चारवे मुस्टन्डी, भर नंदी थोर आई। के सामा है अरत मैं लाया, देखने चली लुगाई। के सामा है अरत मैं, देखने चली लुगाई। के अरत मैं लाया, देखने लुगाई। के सामा है अरत मैं, देखने चली लुगाई। कि जब वो चंद्रगुप्त उस धरमालती के साथ मिशादी कर लेता है, और टापू में सोता हुआ धरमालती को छोड़ाता है। किस प्रकार से धरमालती उस चंद्रगुप्त को ढूणती हुए दिल्ली के अंतर आ जाती है। और कैसे अवाज लगाती है, क्या किने लगी सुनेगा रागनी के बादम से। फिर जाहाज के मबैंध से ठाणी वाते आई दिल्ली में। फिर उंटो पिती शले अलगे का रागनी का पाई दिल्ली में। जाहाज के मबैंध से ठाणी वाते आई दिल्ली में fils weight दीवे लेड़े का आई दिल्ली में, जहज के मापैट से ठाणी आई दिल्ली में, और फिरू तोबती मिले लनद का भाई दिल्ली में, मन में आशा थी, कि सायद दिल्ली के अंदर मुझे मेरा पती वापस मिल जाए, किस तरकार से रोती भी लगती, वो धरम बालती क्या केने लगे सुनेगा, एर सो में तीन छोड़ दिगर क्या, सो में तीन छोड़ दिगर क्या, यो दुख दूर न से, जितना प्यार मने तेरे ते, पिया तन में क्यों न से, एक तन में क्यों आख रे, तेरे तेरी शान का मेरे काल जे, लिख्या न मून से, चकत बसाया बसे राम का, तेरे बिन सुनना से, तेरे बिन सुनना से, एक तेरे बिन के यारी है, एक तेरे बिन के यारी है, असनाई दिल्ली में, सब अप यपने मत लवें के लो, तेलो बाई दिल्ली में, जा देके माँ मैं से जठानी, आई दिल्ली में, तेरे बिन के यारी है, जा देके माँ मैं से जठानी, आई जिसने वी इस रागनी पर पुरुषकार दिया, तहे दिल से बार-बार धनेवाद करती हो, और हमारे अंकल जीवी, जो अपना अश्रवाद और प्यार देते हैं, और सौरपी का पुरुषकार दे रहे हैं, बहुत-बहुत तहे दिल से बार-बार धनेवाद, आए दूसरी कली के माध्यम सिन्यों कहने लगी कि आखिर मुझसे कोई गलती हो गई थी तो मुझे बताना चीए था ऐसे मुझे अखेला छोड़ करके नहीं जाना था दूसरी कली में क्या कहने लगी सुनिये का कितने लुक रहोते आचा ये होली जो हांसी तेरी थी जुक जुक के न करूंगी आरता क्योंकी दासी तेरी थी सब तूम ठेकरी धनमाया सब दासी तेरी थी सन दिली में तो हूंगी क्योंकी दलासी तेरी थी मन फेर दुवारा धरसन दे अन्या आई दिल्ली में मैं तणब तणब कह मरूंगी क्योंक आई दिल्ली में हो जाजे के ममें जज़ित भारी थी आई दिल्ली में तिरणोंकी मिले थी आई दिल्ली में आई दिल्ली में और सो सो रुपे से और मान समान किया और नाम लिख रहे हैं तह दिल से बारबार धन्यवाद करते हैं तीसरी कली के माध्यम से न्यू आसा करने लगी वो धरम्मालती की शायद दिल्ली के अंदर मुझे मेरा पती मिल जाए इसलिए दिल्ली के अंदर आ जाती है और तोने लगी क्या केने लगी तीसरी कली में जाती है तोने लगी वो धरम्मालती की शायद दिल्ली के अंदर मुझे में फेरो गाचर मेरा फेरो गाचर मेरा फेरो गाचर मेरा फेरा लागी आँठ लखावन ने दुख पागया त्यार मेरा गापण तक्टो हल्यूंगी हक से इतना ओर मेरा रहे इतना ओर मेरा कोई सुनती होते मत आई हो तिरिया तेरे जाई दिल्ली में तेरे कारण आपे ठोपर आई दिल्ली में रहे आई दिल्ली में तेरे कारण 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 आई दि कर दोग्सादी का जार्भाग्ण की लुग्सादी जयां जार्भाग्टिया कि एपने मेरे संदिमे शादी करते हैं साथी की थी जनम-जनम साथ निभाने का वादा किया था लेकिन आपने कोई भी वादा पूरा नहीं किया और आपकी खात्र मैंने कैसा वेश धारण कर लिया आए अंतिम कली के माध्यम से क्या किरने लगी मेरा लख्यमी चंदने भेजी थी मैं जिब भरते चाली लंकर काट जा हजिके इतने मैं भर वाली तुँ हाँ पुड़ याला के दरग्या ओ दिली के दिल वाली साच माच मोपाया चीक ना तेरा पेट पढ़्या खानी मन मांग सिंदूर हचा करा तेरा मांग सिंदूर बता करा तेरा माई दिल्ली में तेरे राज गाट पे आचे हैं धूनी माई दिल्ली में लाझे के मापैं किसे ठानी दियाने के बड़े बिद्वान कभी की कलम से लिखियोड ये बात आपके बीछ में रख रहा हूं अभी तक आपने सुन्या अक माने जोर जुलम करते हुए जो एक राजा था बहुत बड़ा राजा था कहते हैं न तिरिया हट बाल हट भोडा हट बस एक ही बात दिलो दिमाग में घाव कर गई गोपी गोपी चन की जो मा थी मेना वंती भूप भरत्री की बहान थी और भरत्र से एक औरत को समझाने के लिए बात निकल गई कि मैं जोग लेके अमर हो गया बस यही बात लिखके रख ली और प्रैमी सजुनों फिर आगे नहीं शुन्या अपने बेटे को अमर करान के चक्कर में एक राजा को जोगी बनाना कहीं तक भी ठीक नहीं था उचित नहीं था मेरे महरवानों जब मां के सामने अपना तर्क रख्या और मां नहीं मानी तो बस रागनी में सुनिया गोपी चंद न्यूं के लगयरी मां मैं तरह आग्याकारी बेटा हूं और मने करूं कोई नहीं राजशी बस्त्रों को तार के गेरवे बस्त्र धारण कर लिए वैसे भी चौथी अवस्था में व्यक्ति को सन्यास ले लेना चाहिए लेकिन प्रेमियों दादा लख्यमी ने तो न्यूं लिख रख्या है आके एक राजा अगर अपनी परजा को सुक्षानती में रखे उसे भगवान का भजन करन की भी जरूरत कोई ना वहा तो न्यूंए पार त को समझाते हुए गोपी चंद के बोला सुनियागा ओ, मेरी मात रहान दे, मत ना जोगे दिवावे, मेरी मात रहाने मेरी मात रहाने दे, मेरी मत ना जोगे दिवावे, मेरी मात रहाने दे मेरी मात रहान दोगे दे, मेरी मात रहाने जो मैं सादू बढ़ जांग आते, निट जागी त्यरी आगतबे, सादू आले तुख माता मैं, क्यूं कर यू गया पैंधेले साथु आले दुख्रमाता ने क्यों कर दूख्रया मैं धेल मने क्यों हे रहाने दे मत मांगे तू के खुबावे दे मेरी बाते रहाने दे मत मत मांगे तू के खुबावे मेरी बाते रहाने दे पंडि जीयों ने जो दूसरी बात पताई है सजनों वर न्यू कया है बाहिरे लोगो अगर करम अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है आदमी की पंडित मांगे राम ने जू लिखर क्या है अक गुण का प्यारा हो से मानस चाम का कोई ना चाम अच्छा हो इससे कोई मतलब नहीं गुण होना चाहिए करम अच्छा होना चाहिए दूसरी कली मन्यू कहें लिए वड़ा कैसे करम अच्छा होना चाहिए एक करम बिना ना राज राज के दूसरी की एक धरम की ताने ना राज बिना नहीं सजे कचेरी राज बिना को अच्छा रे ना बिना राज नहीं इजत जग में बिना राज कोई माने ना बिना राज नहीं इजत देखे में बिना राज पे जा रे ना ही मेरी ओड़े ध्यानी ते मत रिशता तो देपनावे तेरी बाते रहने दे तेरी मत नाचो के दिमावे मेरी बाते रहने दे तेरी मेरी ओसा अक जो पाले किमावे जाना पड़े अमर कोई निहीं हुया कौन-कौन किस-किस का जिकरपंड जीन न किया कैसे कुम्ब करन ना कुम्ब करन चरासंद और सिसुपार फीम युदिष्टिर अर्जुन थे एरिफीम युदिष्टिर तुरिय धल थे उनको भी माँ खागा प्राल जिमत ऐसे ऐसे भीर चलेगे तक्युम्ब बच जादेरा लाल जब ऐसे ऐसे भीर चलेगे तुब बच जा तेरा लाल ओ, मते तूरे जाने दे ओ, मते तूरे जाने दे तुट्ते बच जाने दे तुट्ते बच जाने दे तुट्ते बच जाने दे अरी वत्पे नाचों जाते बॉरे तेरी माती रहाईनी ते तेरी माती रहाईनी ते शेएन जै और मेरे परवणों अंतिम कड्यियो ने लिखा देखिए रहे लोगों गूँ सला में दान करना गरीब की बेटी के भ्या में दान करना पंडी जी ओने सबसे स्रिष्ट तमदान बताया है पर सरोथा एक बात जोड़ते हुए अपनी रागणी को पूरा करता हूँ मैं बता रहा तब पैशे तो दुनिया के लोगों पर बहुत है लेकिन दिल नहीं है भाई साब आज पहली मर्तवा मैं भी कम से कम दसों बार हर्याना दिवस पे आपके बीच माया हूँ इतना बढ़िया मंच इतना बढ़िया टेंट इतनी बढ़िया ब्यवस्था मौर म्यूजिक कमपनी ने सबसे बड़ी बात यह है बुझर को बात अच्छी लगे तो ताली फिर बजाना एक पैशे का चंदा नहीं करिया है सारा का सारा खर्चा हर्याना दिवस और आपके लिए बाई राजेस मौर जी ने अपने दंपे ये पैसा खर्च करकर आपका मन अज उस पिता को अपने पुत्र पर कितना घर्ब होगा जिसने ऐसा धार्मिक मार्मिक प्रोग्राम कर एक भी असलील सब्द नहीं होगे दादा जी अभी तक है योई कल्चर है अपने हर्याने का एक और और मौर म्यूजिक कमपनी के लिए तालिया और अंतिम कड़ी शुन अरे पेस चालती कोणा माता है पेस चालती कोणा माता सम छोड तक धा जाराने सम सीर तोप बंदूक सभी छोड तीर तले माराने मंदिर के ले कोट गढ़ मस्चित है छोडे महल तुमाराने मंदिर के ले कोट गढ़ मस्चित है छोडे महल तुमाराने वो मने नुहे काने ते वो मने तुहे जाने ते मने तुहे काने ते तन चकल ना थे सम जावे तेरी माते रहाने ते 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 नंन मत में ना चोड़े ते ते जब नेता जी सुभाश शंद्र बोस विदेश जा रहे थे तो रास्ता रोकर वापी खड़ी हो गई और नियो केने लगी देवर जी कहां जा रहे हो नेता जी सुभाश शंद्र बोस बोले कि बाबी विदेश जा रहा हूं नियो केने लगी देवर जी वहां से मेरे लिए एक समान ले कराना कि क्या समान बाबी कि मेरे लिए सुन्दर सी अच्छी सी रंग की साड़ी ले कराना नेता जी नियुकरन लगे बापी, अमारे देश में भे बहुत सुन्धर साड़ी मिल सकती है, तो नियुकरने लगी देवर जी, जैसी साड़ी मैं बताओंगी, जैसी साड़ी मैं मंगाना चाहती हूँ ऐसी साड़ी तुम लेकर आना किस किस के फोटो उस साड़ी पे होने चाहिए कैसा नक्सा उस साड़ी पे होना चाहिए क्या लिखा सुनते हैं रागनी है और न्यों के ने लगी बाबी बोस इसी साड़ी लिया दे हो जिसकी चमा के निरारी बोसी सीसाडी ल्या दे़ो जिसकी चमा के निरारी बोसी सीसाडी ला ये हो जिसकी चामा के निराणी फिर साड़ी उम्पर फोतों में बारत के सभी आरिये हो रुशीद आयानन्द तिलक गोखले स्वामी संक्राच आरिये हो गवर्मेंट हा उस दिल्ली में राजगोपलाचारिये हो ये रक्षमंतरी बारत कारे मलु देव सिंग सरदार भी हो राजे नर परशाद पटेल गधी वीर जवार भी हो हस्ते हस्ते दिके हस्ते हस्ते जेलो यंदर खड़ने को तयार भी हो असे असे ये से वह वह गड़ने को तयार भी हो पाणी पहँचाए हो पाणी पहुचाए हो पाणी पहुचाए प्रणों जाए हो जिसकी चमा के निरारी है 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 जिसकी चमा क बदाया प्रेमिस्त्रोदाओं कि इस भारत की अंदर दो शेर ऐसे हुए जिनोंने विदेश में जाके डंका बजाया पहला सेर तो वह हुआ बीर हनुमान जी जिनोंने सिंटा माता के कारल लंका में जाके डंका बजाया था और दूसरा वीर वो उधम सिंग हुआ जिसने दूसरे पल्ले पर किस-किस के फोटू ओने चाहिए क्या बदाया थेर चंदर शेखर चंदर शेखर आजाद बगत सिंग रास भी और भोस भी लाला राजपत राए लाहोर में पिठते हुए निर्दोस भी हो राजगुरु सुख देवे विसमिल मरते हुए मा जोस भी हो ये जलिया वाले बाग का जलसा जलिया वाले बाग का जलसा दायर फायर करता हो बारत का बदला लेने को लंदन में सेर पिचरता हो उदम सिंग की उदम सिंग की गोली ते लंदन में डायर मरता हो उदम सिंग की गोली ते लंदन में डायर मरता हो नार्या आग मर्या वो नायर मार्या आग मर्या वाली ते लंदन में डायर फाया नावार करती जारी वोस यसी जारी ले ते लंदन में डायर मर्या वोस यसी जारी ले ते लंदन में डायर कहां कि इस चमन सी अच्छा कोई नहीं और इस गगन सी अच्छा कोई नहीं सच बुझो तो मेरे दोस्तों मेरे वतन सी अच्छा कोई नहीं कहां कि देवर जी इस भारत देश में ऐसे ऐसा दान किया है ना तो शायद किसी ने किया और ना ही शायद कोई आगे ऐसा दान कर सकता उनकी फोटा भी साड़ी के तीसरे पल्ले पर ओनी चाहिए क्या कहन लागी बड़ा घर राम और लक्ष्मन राज छोड़ के बन मैंद के ठाते हो हरी शंद्र भी सत के कारण कासी में बिंग जाते हो जग देव पवार काट के गरगन दान में सुष्ण आते हो घर राजा मोर धज चीर के लड़का राजा मोर धजी चीर के लड़का किरसन का से रजी माते हो हिरना कुस पहलात बगत को लाल खंब पकडाते हो राजा बोजी और विक्रमादीत्य पर जागा तस्टो मिटाते हो राजा के दिन आजादी का हो अखो चैमी लें के दिवारी को सारी नादे हो जिसकी चमा के दिन आजादी को सारी लादे हो जिसकी चमा के दिन आजादी और इस देश बक्ती राजनी पे खुशों का रादरनी मनोज कुमार जी उजवासे दोसो एक रुपे का मान सम्मान करते हैं आशिरवाद देते हैं एक बर जोड़ दर तालिया प्रेमी सुरताओं अंतिम लाइनो मेन्यों के अनलागी देवर जो मेरी सारी का चोथा पल्ला होगा जिसका मैं घूंगट करके चालूंगी उस पल्ले पर तेरी भी फोटो होनी चाहिए लेकिन तेरी फोटो कौन सी किस जंगा की होनी चाहिए कौन सी पोजिशन की होनी चाहिए के कैन लागी बाबी हेरे रामायन रह रामायन महाभारत गिता दार में को इतिहासी हो आजादी दिखे आजादी आती दिखे और घुला में चाहिए लाल किले पे अगली लाइन अच्छी लगे तो सभी की तालिय चाहूंगी हेरे लाल किले पे लाल किले पे तरंगा जंडा और समी खड़ा सुभास आहिए सरदार सिंग के ठान के है गुरू प्रत्विया बच्चा फिरा आजाती के रंग मैं हो तेरे साख रोद के रंग से गरी साख रोद के रंग से मैं सब तिखे हाड़ी बाड़ी बोस यसी शाड़ी जाड़ी हो पांच पोस्ट मिली है बै फोजी में इर्शिंग कहलो जाट में इर्शिंग कहलो कवी में इर्शिंग कहलो सहीद में और चोद्री में इर्शिंग कहलो पांच तक में जिनको मिले है ऐसी दिवंगत आत्मा ऐसे करांतिकारी कवी जाट में इर्शिंग के लिए एक बर जोरदार ताड़ी जरूर मढ़ती है जोरदा ताड़ी उन्ही की कलम से लिखी हुई एक रागने आपके बीच में और जब वो चित्र सली का समय आया तो अंजना अपनी सारी सखी सहीलियों के बीच में पवन भूप को लेकर गई ऐसा हमने सुन्या है कि पवन भूप जो महराज पवन थे वो रंग के थोड़े सामड़े थे काले थे अब वह जो अंजना की सखी सहीलिया है बैर रागनी की तरफ गोर करना ये को है अंजना की जो सखी सहिलिया है वो ताना मारने लग जाती है अंजना ठोड़ी बहुत सरम आई तने अरे इसे उंडे के गैल साथी कर ली इसे काड़े के साथ मसाथी कर ली तेरी रिष्की क्यों कर पार पड़ेगी तू एक राजा की लड़की है और तेरा परियों जैसा सरीर है परियों जैसी तेरी शकल है, सूरत है और इस काड़े के साथ मतन साथी कर ली क्यों कर पार पड़ेगी अब जब वो सखी सहीलिया ताना मार री थी तो नू समझ लो पवन भूप का गोड़ी इसी लागे थी ले बैट डोड़ा लेकर चल दिये जब डोड़ा रास्ते में पहुच्चा माराज पवन डोड़े को रुखा लेते हैं बैट डोड़ा रोग लो अब अंजना को बुलाये जाता है अंजना आकर पुछने लगी कि माराज रास्ते में डोड़ा रुखाने का क्या कारण है क्या काम है माराज पवन नोबला रांजना इब तो कती बोड़ी शी बन रही है बड़ी असे थी जब तेरी सखी सहलिया मेरे ताना मार रही थी तेरे मूँ ते एक बेभी आवाज नहीं निकली अग बेबे चुपो जाओ इसके साथ में मेरी साती हुई है कोई छोटा मोटा नहीं एक राजा है लेकिन जब वो ताना मार रही थी तो तू भी बड़े मजे ले रही थी और इब तिरे साथ में के बनेगा किस प्रकार से ताना मारता हुआ अपना सारा तरद बयां करता है सुनिए दादा मेहर सिंग ने किस प्रकार से लिखा है क्या बता है नूब ल्यार कुता मारे अरव पने जारा रोया अर आजव एर कहाणी एर पने गी नुबलन कुतना मार बने जारा रोया वाय कहाणी बने गी अर मन नूब बताते अर मैं काडा तू रबूरी थी भिर रचुकर राणी बने गी रे रतुस्ता मारे बने जारा रोया वाय कहाणी बने गी रे मैं काडा तू रूरी थी अर योकर राणी बने गी रे योकर राणी बने अर मैं काडा तू बूरी थी भिर क्योकर राणी बने गी मन में नू बता देख मैं तो काडा था मैं तो बूंडा था पर तेर rhetoric Agail तो साथी करी तेराथो कमड तो ड्या अर आज तेरे साथ मैं क्ये बनेगी पहले नंबर में महराज पवन क्योंकि वो तन एक राज़ा था एक राज़ा क्योंकि दादा स्वी चंद ने लिख YEARS। एर सारे खोट सारे खोट मेरे मैं कटे फिर भी को न्या सर्यातने एर सुथ्रे खैल अमीर छोड के यो कोवन भूप क्यूं पर्यातने एर सुथ्रे खैल अमीर खोड के अमीर छोड के यो कोवन भूप क्यूं पर्यातने अरे मेरे नाम की बनी रमारी कती समझ लिया मर्यातने एरे जिन्द की भर्वी बुलो ना इसा छाती में घा कर्यातने अरे जिन्द की भर्वी बुलो ना इसा छाती में घा कर्यातने आज तेरी बुली के गारण तेरे तेरी बुली के पारण तेरे मारी खेचा तानी उपनेगी पैकाला तो नोरी थियां पया योकर राणी बन की योकर राणी बने की योकर राणी बने की आगने श्ता दो लेकिन जो सुनने वाले होते हैं बाई उनमें भी फरक वे अगर ग्यान और बे ग्यान का दूसरे नमबर पुशनना फोजी मेहर शिंग ने कितनी सुन्दर बात लिए और वो महाराज पवन राणी अंजना तक्के कैन लगया क्या लिख दिया प्रम आदनी खजान प्रधान जी बारा के प्रधान आदनी खजान जी हमारे बीच हम पहुचे हैं मंच पर उनका स्वागत है और मैं चाहूंग एक बार जोरदार तालियों किसान यूनियन मौर्चा की अध्यक्स प्रमादनी बिरेंद्र डागर जी हमारे बीच में पहुचे हैं हम डागर शाब का इस मंच के माधयम से बहुत-पहुत अभार वैक्द करते हैं धनेवाद करते हैं और हमारे परधान जी तोनका भी हम्शनि दिल्ली के उप्महापू प्रमादणिये श्री संपाल मलिक जी हमारे बीचे में पहुचे हैं उनका भी हम यहां इस मल्च के माध्यम से स्वागत करते हैं भी नंधन करते हैं धन्यवाद करते हैं दूसरे नमबर पर सुरना भाई वह महराज पवन राणी अंजनात भला के कहने लगया क्या वता है एर मन की सची मन की सची मन में रहेगी या तेरी बात अदू हुडी तू प्यहां की टाले कर देती जर पैज परन की मूरी तन रूप उसन का कमन कर्या तेरी अकल की कम सूरी एर तेर लेखे तुनिया काडी रतू आपे मूरी तन तेरी जोट का पती मिल्याना तेरी जोट का पती मिल्याना रतू इशीष ठाणी बन गी इर बैकारा तो मूरी थी राज्रै तो कर लाणी बन गी रै तु परवानी बने तु परवानी बने तु परवानी बने तु परवानी बने महराज परवन कहने लगया रंजना तन थोड़ी बहुत तो स्रमानी चहिए तन नू सोचना चहिए कि तेरी साथी एक राजा के साथ में हुई है तन एक राजा का बिल्कुल भी खोप नहीं तु जे यह नहीं पता कि मेरा कितना बड़ा सामराज्य है मैं कितने बड़े राज्य का एक राजा हूं और तने बिल्कुल भी खोप नहीं और जो तने मेरे साथ में करीवा करी लेकिन इव तेरे साथ में के बनेगी के कहने लगया महराज परवन का लिख रिया तेरे प्राण का धिलू खालाई सारे उठे से मेरे थन के मा प्रद्री बोली का तीर लिखड़ जया आर्लवार मेरे साथ के मा उस द्रोपत नेपी तनी मारी राजा दुरियो दन केमा जोदा साल पांड़ को कुणबा रभिरे बटकते मन केमा एर जोदा साल पांड़ को कुणबा रभिरे बटकते मन केमा एर एक बुल्ली के कारण पैरे एक बुल्ली के कारण पैरे बटकते मन केमा जोदा साल पांड़ को कुणबा रभिरे बुल्ली के उप महापोर एडवोकेट सत्पाल मलिक जी पांचोर पैसे आशिरवाद देतें केमलिक साव का बहुत बहुत दन्यवाद है दन्यवाद है वो राणी अंजना हाथ जोड का कहने लगी के महराज जो बाते बीत गई जो बाते होचुके हूं मेnd में गया मेरा कोई कशुर नहीं है मेरी शखी सहिल्यों ने जो तन्य मारया उसमें मेरा तो दोस्ट नहीं है लेकिन वो महराज van उसके तो छो उठीना था नुबला राजना तन्य मेरे साथ मैं करी उसका बदला लिया कि तहें बदला तो लूंगा और तेरे साथ मैं के बनेगी क्या कहते हैं आखरी नंबर पे चोथी बात मैं के दर्शाया एरब पवन पूप का पवन पूप का उपका मैशा तने मिल ज्या में हल दूआ कड़े रदोड़ा पाना पास हाथ मैं उटा का गुरे का गने इबतीर मर्द का मेल खतम हुया कित की रई सुआ कने एर बिनापती नूहे जांगे तेरे सुखे समने भाकड़े एर बिनापती नूहे जांगे ते समन भाकड़े एर मिहर सिंग का तोस नहीं रहे मिहर सिंग का तोस नहीं तेरी पुसमन भाली मणगी रहे मैं का लाओ तूरी थी आदे तुकर लानी मणगी रहे अर पुत्ता मार बने ज्यारार रोया महित हानी मणगी रहे मैं का लाओ तूरी थी आदे तुकर लानी मणगी रहे तुकर लानी मणगी मंच से हम सभी टीम मेंबर को हमारे नीलम कृष्ण पहलवान जी ने इतने सारे मैसेज हमारे इस ग्रूप को दिये हैं तो एक बार उनके अभीन अंदर में जोर दार तालिया होनी चीए जो हम छोड़े जोड़े बच्चों का होसला अफ़साई कर रहे हैं और आईएगा एक रागनी शोता हूँ उस समय की गोपी चन के किसे से यह रागनी होगी जिस समय गोपी चन अपनी मा मैनावंती के कहने से जोगी वेश धारण कर लेते हैं क्योंकि मा मेरा वंती चाती थी वेटा कहीं ऐसा नहों तेरी मिटी की काया मिटी में मिल जाए मैं तेरी काया को अमर होते हुए देखना चाती हूँ गोपीचन ने जोग तो ले लिया और अपनी बेहन चंद्रावल के यहां जाकर के अलग जगा दिया अलग जगाया तो चंद्रावल अपनी बांदी के बताने पर की कोई द्वार पर बापा जी आये हुए हैं आपको अपना भाई के बता रही है दोड़े दोड़े गई चंद्रावल और जैसे ही चंद्रावल को गोपी चंद्र ने देखा तो कहा बहन मैं तेरा भाई हूँ और मैंने मा के कहने पर जोकी बान धारन कर लिया जैसे ही चंद्रावल ने सुना तो कहने लगी अरे बापाजी कैसे बाते कर रहे हो तुम मेरे भाई नहीं हो सकते क्योंकि मेरा भाई तो बड़ा सुन्दर और बड़ा सुत्रा है अरे मेरा भाई तो राजपाट सभाड़ता है तुम क्या जाड़ो कि राजपाट क्या होता है और एक भाई और बहन का प्यार क्या होता है क्या बापाजी को कहती है बाकिया वाला सुनी गारागणी कि दरा क्या विद्धम मांग मांग के पेट भरो थारा ठीक गुजारा हो से अरे आप एक दूसरे के दर्वाजी पे जाके विख्षा मांग ते आपको क्या बतां इधम मांग मांग के पेट भरो थारा ठीक गुजारा हो से अरे के बेरा तुम में महण बाई कितना प्यार हो से के मेरा तुम मांग मांग के पेट भरो थारा ठीक गुजारा हो से के बेरा तुम मांग माई कितना प्यार हो से के बेरा तुम मांग माई कितना प्यार हो से यो कहने लगी चंडरावल मैं नहीं मानती कि तुम मेरा भाई है अरे मेरा भाई तो न्यारा ही रुत्वा है मेरे भाई का पहली बात में एक बाण और भाई का रिष्टा कैसा होता है क्या बजा दिया सुई जा एरे पाँच साथ दिन भेची जा जब व्यहां मुक्लावा उसे कम बोले और शर्मावे क्योंकि सुक्षम बोजन खा से कम बोले और शर्मावे सुक्षम बोलन खा से पिर सताव है याद पी हर की पिर सताव है याद पी हर की और लगे कुटुम के रास से सुक्षे धान हर हर हो जा जब पाईले वन जा से परी सुक्षे धान हर पुरे प्याद जब पाईले वन जा से घर पिटा घाल बैठ जा जब मैं पिटा घाल बैठ जा जब मैं पत लाडा क्या रहो से के मेरा भाद बाई कितना प्या रहो से के मेरा भाद बाई कितना प्या रहे से ला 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 आईएगा इस रागने पर खुश होकर के आधनिये ओम प्रकाश हुड़ा जी जिन्होंने पहले भी कई सो रुपे का प्रिश्कार दिया ओम प्रकाश हुड़ा जी इस पेशली प्रियंगा के नाम ग्यारे सो रुपे दे रहे हैं ओम प्रकाश हुड़ा जी का बहुत बधने बाद दूसरी बात में बता दिया कि जिन बहनों के भाई नहीं होते उन बहनों का ना तो कोई पीहर में सगा होता है ना कोई सासरे में सगा होता है दूसरी बात मैं सुनेगा क्या कैने लगी चंदरावल के मान बढ़ाई को क्या है तान दिये की साथ सुर के मान बढ़ाई को क्या एर अकड़ पड़ो सण कठी हो जा और टड़े लुगाई को न्या तन दिया दे के हो गया इस पहु के भाई को ना दे का इस पहु के भाई के हो जा एर पेना बोल चीर दे गात मैं पिसा ते में तुदाराओं से एक ये मेरा खन भाण न भाई कितना प्या रहे शेरी ये मेरा खन भाण न भाई कितना प्या रहे शे हनी तन भाण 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 आ आ आ आ आ आ आ आ आ इस सभा में जितने भी शोता गण बैठे हैं सभा के अंदर एक से एक विद्वान शोता यहां बैठे हुए है और शोताओं बताया जाता है कि एक बहन के जीवन में सबसे इंपोर्टेंट दो वक्त आते हैं एक तो रक्षम बंदन का दिन और दूसरा जब भी किसी बहन के बच्चे विहां शादी योग्य होते हैं तो हर बहन की ख्वाईश होती है कि उसका भाई पटड़े पे आकर के टाइम से खड़ा हो जाए चाहे एक रुपया बात में लाए या लाखों करोड़ों का भाद भरे ये बात मैंटर नहीं करती लिकिन टाइम का पावंध हो टाइम से आ जाए तीसरी बात मैं चंदरावल अपने भाई गोपी चंद के विशे में जिक्र करती है और क्या बदा दिया दिसरी बात में के रभाई केसी चीज जगत में और और चीज ना चाहे रहर सोसो मेर कर्या करती जब वेटा दिया वे है सोसो मेर कर्या करती जब वेटा दिया वे मेरे माट दिखाके मत ना आये हेर माट दिखाके ये मत ना आये और न्यारी बेट बत आवे और जब तक भाती ना आवे ना राकुण वेन पावे जब लगवाती में राकुण पेट पावे उड़े बता में तें बात लिकड जाओ गता में बात लिकड जाओ चुड़या भाई चाराओ से अरके देरा भाण लबाई जो कितना प्यारा हो सेरी के देरा भाण लबाई कितना प्यारा हो कितना प्याराह ईता प्यारा टूपको में खता उन्हाद बाई ड़ए कितना बाई उन्हारा básicamente theahoay झाथान वह थान प्यश्वरँ सिरी आए हमारे मध्य में जो डैली से चलके आये हैं बहुत अच्छे रागणियों के शोकीन हैं भजनों के भी और जहां भी कथा होती है वहां कथा भी शुवन करने के लिए जाते हैं बहुत दूर से रागणियों के लिए चंदीगड से आये हैं डैली में रहते हैं पांसो एक रुपे से आश्रिवाद दे रहे हैं बहुत बधनेवार अंतिम कली में सुनेगा चंद्रावल भाई गौपेचन के विशे में तारिफ है कर रही हैं अंतिम लाइन में क्या बता दि इर भाई बिनाना सरे जगत में और और चीज बिन सरे जगत में घर घर कहती फिर्या करें भाई पर दे सट गर जारी और थोड़े दिन में चिठी आवें तोड़े दिन में रचिठी आवें और पढ़के पिटा मरे जा और वाहे राट कवाया करे जि कमा का जाया मरे जा वाहे राहन कमाया घरत का माता जाया मरे जा सिरी मेवी ततियों प्यार बाणका तेरा सब तैं प्यारा उसे ते पेरा थम्य वाण ना बाई कितना प्यारा उसे ते पेरा थम्य वाण ना बाई कितना प्यारा उसे ते पेरा थम्य वाण ना बाई कितना प्यारा उसे एक रागनी गाने का आदेश और दिया गया मंच के माध्यम से आईए ये रागनी मैं आप से भीकी बीच में पिंगला और भरत्री के खिस्से से सुनाऊंगी और मौका होगा कि जब एक साधू ने खुशो करके भूब भरत्री को एक अमर फल दिया था और भूब भरत्री अपने से ज़्यादा अपनी राणी पिंगला को प्रेम करते थे भूप भरदनी ने उस फल को नहीं खाया अपनी पत्मी पिंगला गोजा करके वो अमर फल दे दिया शुताओ ये सच्चाई है कि वो प्राणी पिंगला एक सहीस कोदवाल से प्रेम करती थी पिंगला ने भी वो फल नहीं खाया और वो सही स्कोतवाल को उस फल को दे दिया आईए किस प्रकार से उस कोतवाल वो कोतवाल पिंगला से ज़्यादा एक वैश्या से प्रेम करता था उस वैश्या को वो फल दे दिया उस वैश्या ने ये सोचा कि तुने इस जनम में कितने बुरे कर्म किये हैं meant आगे जीना नहीं चाहती वापस से ले जा करके भू भरतरी के पास में उस अमर्फल को देदेती है किस प्रकार से राजा जब राणी पिंग्ला को वो अमर्फल दिखाते तो राणी पिंगला सर्मिंद की महसूस करती है और फ्रकार से पती के पैरों में लेर जादी है और न्यूं कहने लगी महराज मेरी बास जर अध्यान सवनिए किस परकार से राणी अ भूब ध्हरतत्री से क्या कहती है इसे रगनी के बोलू भर ये तार तर के तेव बदलावन जोगी को ना और कहने लगी क्या फेर सब तरी आते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना सब तरी आते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना इरके बलू भरतार तरी आते बलू भरतार तरी आते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना सब रहयाँ थे जूटी आँख मिलावन जोगी को ना चुप्धिया तुम्लावन जोगी कोई आ कह दिया कि मैं के बोलू भरतार तिरे ते पतलावन जोगी कोणिया अरे सब राहियां ते जुट दी आख मिलावन जोगी कोणिया पहली कली के माध्यों से कैसी सर्मिंद की महसूस करती है रानी पिखला और क्या कैने लगी सुनेगा ये रे कोत मालने फल मांग्या रे कोत बोलने खले मालक्या मेहिते नरम की मारी मारेगी मन्ने सोची इभ के नाटेगी धरम की मारी मारेगी मन्ने सोची इभ के नाटेगी धरम की मारी मारेगी मन्ने मुपरत पला मत ठवावे मैं सरम की मारी मारेगी मन धर्थी के मां पड़ी रहन दे धर्थी के मां पड़ी रहन दे में धर्थावन जोगी कोणा सवराया थे जूटी आखे पिलावन जोगी कोणा के दिया कि माराज मुझसे बहुत बड़ी गल्ती हो गई गल्ती ऐसी हो गई गल्ती क्या गुना हो गया जिसकी मैं माफी भी आपसे नहीं मांग सकती आये दूसरी कली के माध्यम से क्या करने लगी अज बालम रंग राग मेरे दर बारा मैं हुए उजा करे पिछले जनम के राग मेरे मेरे कुछ करनी कुछ करम गती कुछ पूर्व जनम के भाग मेरे में तेरे काम की में तेरे काम की कोन्या रहरी हसके कालम त्याग मेरे मेरे काम की मेरे görüş पूर्व जनम करने रहरी हसके कि अज बा tämä लगिस्व करनी करदव जनम पूर्व जनम की करनी करतं की अज माद़ जनम की करनी कविए नम करतं रहतं जनम करनी किनलर जनम गता सएक пर भाग मेरे जोग कै च्वक आपकिनो करतं हे... हे... हा... न्यूक कहने लगी कि महराज मुझसे ऐसी बड़ी गल्पी हो चुकी है कि आज ना तो मैं आपसे माफी मांग सकती और नहीं आपसे नजरों को मिला सकती किस प्रकार से रानी पिगला क्या कहने लगी मेरे पेसर मीका तीर पियारा पेसर मीका तीर पियारा मेरे परले परली कडे गया बोल्या भी ना जाता इसा सो नत के पाड़े गया बुल्या भी ना जाता इसा नत के पाड़े गया भरी सब हमें आज पियारे मेरा सारा पाप भड़े गया तेरे आगे सजन मेरे मेरा सारा मेपसा जड़े थेरे आगे सजन मेरा सारा परले गया थेरा पतना मी दई पाड़े मेरे बदना मी दई पाड़ा मेरे मतला पर जोगी कोणा सबराया थे जूटी आगे कि लावण जोगी तेरा समझाया से जुटी आगे मिला मेरे जोगी तेरा ला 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 तेर के ते मरूंगी कुए मैं डूब के ना चहर के कल से पी जिनकी अगत तेल भिगड़ जा के जीने न जी ये मेरा आज तेया के भूब भरतरी आज तेया के भूब भतरी मेरा ना भी मत न ली ये मैं तेरे ओड़ ते दो धेले की लाख उल्हाने दी ये मेरा तेरे ओड़ तो देखेगी मा दो या न दी मेरा माँ गया रामने हात का पाणी मेत पलावन जोगी कोणा तेरे समझ आया के जुठी आख मिलावन जोगी कोणा जूटी आँख मिलावण जोगी को ना सबराया थै जूटी आँख मिलावण जोगी को जा अर्मोर मुजिक कमपनी के द्वारा सब तरसक माला मालों के अगर सुना यहां बैठ आगे की लाइन अच्छी है तो फिर आपकी तालियां मिल जाएं आगे की लाइन कर लाइन में द्या तरसक माला मालों के अर्याना निर्मान हुए अर्याना निर्मान हुए अज सही तरे पन साल होगे अर्याना निर्मान हुए अज सही तरे पन साल होगे अर्याना निर्मान हुए अज सही तरे पन साल होगे अर्याना निर्मान हुए अज सही तरे पन साल होगे केताए अलमान हुए अर्यान निर्मान हुए और एक वार्याना चौस्छ अच्छ तरे यान हर की भूमी से हर याना हर जाने हैं दुनिया सारी कुरू छेत्र में किरसन जी ने कुरू छेत्र में किरसन जी ने अरे कीता ग्यान दिया भारी कुरू छेत्र में किरसन जी ने गीता ग्यान दिया भारी गीता के उपदेशों से अर्जुन के उचे ख्याल होगे हर्याना निर्मान हुए आज सही तरबन साल होगे हर्याना निर्मान हुए आज सही तरबन साल होगे और दूसरी बात अपने हर्याने की जो खासियत वैशे तो एक रागनी में हर्याने कबर्न नहीं हो सकता पर मोटी मोटी दो तीन बात लिखी बुजर्गों सुनिए क्या बताया साथा बली साथा पाना और दूद परी का धाना है अरचोरा भी मेडल जीते इस भी आज छोरी सोच रही हूँ मन थारा नाम तो अच्छे तरीके से लिया है हर्याने की बेटी और हर्याने का बेटा जब कभी देश मेडल के लिए जूजा चाहे वो साक्षी मलिक हो चाहे वो दूसरे खिलाणी हो सबसे पहले हर्याना का बेटार हर्याना की बेटी आ गया है और देश की इजद बचाने में इसलिए मनने लिख्या अरच छोरा भी मेडल जीते जोरियां के घने कमान होगे हर्याना किर्मान हुए आज सही तरे पनुसाल होगे हर्याना दिर्मान हुए, आज सही तरे पनसार होगे इव राजनीती की बात करें, हम किसे तपाच्छे कोई ना मेरे महरवानों मैं विष्टरित चर्चा कर सकता था, लेकिन करना नहीं चाहता आगे की दो बातों पर ज़्यादा जोड दिया, कुण सी एक गाने की लाइन का, एर एक राजनीती का केल क्या? ऐसे? ये रे लखमी मांगे महर सिंग ने लखमी मांगे महर सिंग ने सबसे अच्छा गाया है राजनीती में हरियाना ने एक नया इतिहास बनाया है और जो लोग निउक बाई हरियाना बने पंजाब टूटर नहीं इस कसरे में किशे देता हूँ हर राजनीती के चतुर खिलाडी राजनीती के चतुर खिलाडी बात अच्छी लगे तो आपकी तालिया उठ जाएं रोकना मत अगर हरियाना दिवस मनाने आये हो राजनीती के चतुर खिलाडी वता उते भी नाल होगे हरियाना मिर्मान हुए आज सही तर बन साल होगे हरमोर कमपनी के डारेक्टर हरियान भी संस्कृती का इन दुनिया में मचवादी असो सारा है खर्चा आज सारा है खर्चा सारा एक खर्चा अज पी आजेव से करतर सक भी पामाल होगे हर्याना निर्मान हुए अज सही तर बन साल होगे हर्याना निर्मान हुए अज सही तर बन साल होगे और जहां तक बेटियों की चर्चा की, शब की चर्चा की, मैरी जो माता बेहने, जिसा गीतार, याने की लुगाई गाह देगी परधान जी, दुनिया में कितनी मिल सके, आइए क्या लिखा, और मास्टर मंजीत जी, बाई साब का एक बेश्वागत करिएगा, मंजीत जी का बहुत बहुत धनिवाद करता हूँ, 500 रुपे से मान सम्मान किया धनिवाद, और बाई मुझे नाम तो याद नहीं ला, जिन साथ युन भी नाम दिया सब का धनिवाद, जीस जगे पर यो पर करोग्रामी इसका भी मन्हान ध्यान रख्या, और इसे जोड ह omin? सही कहूं तो बता ना, हर्यान भी गीतों में लुकाई, मोति से पिरोती है, सब से ज़्यादा, सबसे जादा गऊ की सेवा अपने हरियाने में होती है हरियाना दिबस पे कायक हे रहे हरे हरे हरियाना दिबस पे कायक जो नर्द्रव में निबाल होगे हरियाना दिबस के आज सही तरे बन दाल होगे हर और म्यूजिक कंपनी के द्वरा तरसत मान लाल होगे हरियाना दिर्मान हुए अज सही तरे बन दाल होगे क्योंकि रागनी जगत के अंदर ये सच्चाईय की बहुत अच्छे कवी हुए हैं लेकिन कवियों में कवी बाजे भगजी भी है और मेरी इच्छा है कि आदनिया बाजे भगजी द्वारा लिखी थी रागनी में आपके भी इसमें सुनाओं और ये रागनी रूप बसंत के किस्से की मात के भी इसमें सुनाओंगी और उस समय की बात होगी कि जब राणी रूप मती बीमार होती है अपने महलों में लेट रही थी प्रैमी सजनों महलों के अंदर एक पेड़ पर एक चिड़िया और चिड़ा रहा करते थे राणी देखती थी रोजाना उन्हें और एक रोज क्या देखा कि जो चिड़िया गहुसले में रहती थी वो एक रोज बीमार होके अपकानी किस कारण से मर गई और जो चिड़ा था वो दूसरी चिड़िया अपने गहुसले में ले आया प्रैमी सजनों कहते हैं कि शौक पे ना तो शौक परदाश होती और ना ही शौक के बच्चे जब दूसरी चिड़िया आई तो पहली चिड़िया के दोनों बच्चों को उसने आते ही मार डाला ये नजारा राणी ने अपनी आँखों से देख लिया और ये सोचने लगी कि कहीं ऐसा नहो मैं मर जाओं मेरे मरने के बाद महराज भी दूसरी शादी कर ले और जब दूसरी महराणी हमारे घर में आए वो आते के साथ मेरे दोनों बच्चों रूप और बसंत को माल डाले राजा को महलों में अपने पास बुलवाया और राणी रूप मती न्यू समझाती है यहां के बोलने जरा सुने का रागनी के बाद क्या रता है हुआ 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 है हुआ हुआ हाथ जोड के रिसु मेरा इतना केहन पो गई है और महराज कहना ये है हो में मर जाते सजन मेरे मत तू जा गया कर वही ए मेरा हाथ जोड़ के कहरे सू मेरा इतना कहरे को रही में मर जाते सजन मेरे मत आए तू जा ब्या करे वही हाथ जोड़ के कहरे सू आरे बड़े बड़े रे कहा करे से जिसकी धुरतै छुती ब्या मानस कर ले लाख जतन पर कोन्या लागै पूटी ब्या पात दरम के कहरे सूना मेरी वानी जोटी ब्या पर मैसर ने बर रखी से तेरी दौवं कूटी ब्या तो बेटे तीरे दिये रामने तो बेटे तेरे दिये रामने और ये और इतने के चाहिए ओ मैं मर जाते सजन मेरे मते तो जा प्या कर विये बात जोने के के है रिसू केहने लगी कि महराज आप कोई यूही आम आदमी नहीं हो अरे राजा हो और वेद शास्त्रों का धोड़ा बहुत ज्यान दी है आपको इस उमर में अगर बुड़ापे में दूसरी शादी कर ली तो आने वाले समय में ये जमाने वाले आपके बेटों को चैन से जीने नहीं देंगे कि भाई हद हो गई तुम्हारे बापने बुड़ापे में दूसरी शादी कर ली लोग तरह तरह की बाते बनेंगे कैसे बताया अरे सारे साथ के खलिये करके कोई मा की भोग नहीं से रेद शास्तर जो ननिया तू मूर खलग नहीं से अरे दो बेटे जैनाब्या है उनका भी शोग नहीं से तू बहड़े बाल हुए सिरके तू प्यहा के योग नहीं से चोथा पन आ रहे आपियादी चोथा पन आ रहे आपियादी पीसर के घंड़ी वो में मर जाते सर जर पापे तू जा प्याद कर वैए हाथ जिरके तू प्यरी चूँ अगर रागनी के शब्द आपकी समझ में आ रहे हो तो एक बार तालियां वाजाके बतातको थो आ रहे हैं थे ठीक है क्योंकि रागनी में शब्द की ही प्रदहंता होती है शब्ध समझना जाए तो ठीक है वरना कैसा गाना किस बात का गाना तीसरी कली के दोरा और क्या-क्या बातें समझाती है आरे याते मैं भी जानू भीर मिन किलकुल धर खाली होजा जीरानी ल्यावेगा तेरे बेट्याने कावी होजा लड़क्या ओड़का खाल रहेना हवा निराली होजा फूद है आदमीने जान इस्तरी विसकी प्याली होजा प्या हसादी का मेरे प्यादी प्यासादी का मेरे प्यादी तो बहर सुसे का खाली होजा मेरे जोते सचन मेरे बच्टाए तो जाब आक तर विरे आप जोड़के के रिसो क्याने लगी रे माराज तु राजा है चाहे दो हजारों शादिया कर सकता है लेकिन मेरा समझाने का फर्ज है करोगे तो आप अपने मन की ही अगर बुड़ापी में बगवान का भजन करोगे तो फायदे में रह जाओगे और लाश्ट कली में न्यू वोली कैसे और करवावेते प्याहा हो जा तेरे कमी नहीं से नदेटी पर तु जीराणी ल्यावेगा भोवेगा बेल विखन की मेरा ते कहना ये से तू करेगा अपने मन की बाजे भगते सुमर सत गुरिटे तु तक भूर खेलिये कमी मा मर्चा पहे सजगर मचे तूचा कहा कर दिये हाथ जड़े कहरी जो तेरे इतना कैने बुगई मा मा मुचा पहे सजगर मचे तूचा कहा कर दिये हाथ जड़े कहरी जो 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 प्रांगन में बैटे हुए सभी शोताओं को आवास को सुनते हुए गंगा के समान मात्र शक्ति वे मंच पर बैटे हुए सभी विसिष्ट अतितिगंड यहां से बाहर जितने भी शोतागन मेरी आवास सुन रहे हैं सभी को मोर म्यूजिक कंपनी की दरफ से वे आपकी बेटी प्रियांका चौधरी के दरफ से हाँ जोड करके प्यार भरांजे श्री कृष्णा आएगा जय गौमाता की आएगा मुझे भी आप सभी के सामने आज क्यूंकि फर्स्क नॉवेंबर है और हम सभी यहां हरियाना दिवस सेलिब्रेट करने के लिए पस्तित हुए हैं उसी उ और म्यूजिक कंपनी के ड्रेक्टर आदरनी राजिश मोरजी के द्वारा हम सभी छोड़े-छोड़े कलाकारों को आप सभी का दर्शन करने का सभागे प्रदान किया गया आएगा आप सभी के सामने एक रागणी और बता दिया शूताओ कि संसार के अंदर जो भी मनुष् सुनीगा रागणी के द्वारा कभी नहीं क्या लिख दिया एरे बिन अकल बूत ही बिन मान से एरे पशू बराबर हो से अगर इंसान ने ये मनुष्च की देह दिये और अगर बुद्धी भी दिये तो फिर इस बुद्धी को वज़िन में क्यों नहीं लगाया जाता ऐसे ऐसे नास्तिक लोगों को मैंने अपनी लाइफ में देखा है जो कहते है इश्वर है ही नहीं अगर इश्वर नहीं है तो फिर सांस कैसे लेते हैं इसी लिए कहा एरे बिन अकल बुद्धी बिन माणसे एरे पशुव बरापर हो से और शेर सांप के दर ते जाता अपूरत का डर हो से शेर सांप के दर से जाता अपूरत का डर है तेरा बिन अकल बुद्धी बिन माणसे पशुव बरापर हो से शेर सांप के दर से जाता अपूरत का डर हो से पूर्टर से जागा मूरग का डरे हो जेड़ कि बिन अकल गुद्धी बिन मानगा पशु बरापर हो से और शेर साप के डरते जादा मूरग का डर हो से इतना शेर को जहरीला बताया जाता है और साप को भी जहरीला बताया जाता है इंसान बहुत डरता है लेकिन इतना जहर आज साप के अंदर नहीं मिलेगा जितना मनुष्य के अंदर मिलता है पहली बात के द इर कागा चाले चाल हंसकी और अपनी चाल विसारी ये लुगधा भी करना चावे कोयल पे सरदारी जधाल द्या करे लठ खाता कोयल की बोली प्यारी ये रूप होशन और है जो वारसीली याद मिलती नहीं उधारी रूप होशन और है जो वारसीली नहीं उधारी ये सोगड आदमी चाल पर नारी सिखर आदमी चादर नाई वो गभागमार घर हो से ये सेर सोब से दर से जाता पूरत का डर हो से जे सोब से दर से दर से दर से दर पूरत का डर हो से आएगा वैसे तो कई शोदाओं ने अपना अश्रिवाद पहुचाया जिनका नाम मेरे को नहीं मालूम उनका वी तहदे से धन्यवाद अधनियों ओम प्रकास उटाजी जो गुडगाओं से हैं वो भी 500 रुपे अपने बच्छों को आश्रिवाद दे रहे हैं उटा अंकल जी का बहुत बढ़निवाद दूसरी बात के द्वारब बता दिया शोताओं कि इस भारत देश के अंदर जिसको रिशी मुनियों की भूमी कहा जाता है इस भारत देश के अंदर एक से एक ज्यानी हुए एक से एक पलिशाली हुए एक से एक टेलेंटर बंदा इस हिंदुस्तान में भरा हुआ है लेकिन पहले एक कहावत कहके चले गए कि राम चंद्र कह गए सिया से ऐसा कल्योग आएगा और हंस चुगेंगे दाना पाने कोवा मोती आएगा ये ताइम धीरे धीरे आता जा रहा है जो talented लोगें उनकी कदर नहीं है और जिनकों पताई नहीं है कि क्या होता है परिसने चाथा लभूरक काटरे हो सेरी जेशे समरे परिसने चाथा लभूरक काटरे हो सेरी इर मूरक मानस लाल लाल ली और एके लड मैं पोदे ओच्छी संगत देख लड़ी की लाल विचारा रोदे ज्यानी से ती ज्यानी भिड़ जा तैं बात ज्यान की तोह दे और तू रख से ती पला पड़ जा ते रही सही भी खोड़े मूरक से ती पला पड़ जाओ नहीं सही भी खोड़े तेरे नीच पुरुस की संदत में रहे तेरे नीच पुरुस की संदत में ना सुखरत भी भर हो से एसे साब के तरत जाता तू रख का डर हो से साब से तरत से जाता तू रख का डर हो से पुर्ख इंसान अपनी हैबिट्स से गपड़ जाता जाता तू रख के द्वारा बता दिया कि मूर्ख इंसान अपनी हैबिट्स से कभी बाज नहीं आता तीसरी वात मैं कभी ने सुनीगा क्या बदाने की गोशिश की तेर मूरख मानस की बोलण में हरतम टोटा भावे निंदा चुगली करें बुराई वत मानस खोटा भावे अपनी आप सरहना करते वो मानस खोटा भावे तेर कम खाणा दिक कम खाणा पर कम खाणा वत मानस मुटा भावे तेर कम खाणा पर दोटा भावे परे धर्म पर चार जगत में एरा युस्का अथरों से एसेर साब के तरसे जगा पूरत का तर है जोसे एसेर साब के एसे जगा पूरत का तर है इसलिए अंतिम कली के द्वारा दादा लखमी चंजी ने बता दिया कि आत्मा का बंदे ये जतन कर ले और रोज थोड़ा थोड़ा हरी का अगर जीवन में अच्छा कारे किया होगा तो भलाई कर भला होगा बुराई कर बुरा होगा लेकिन जानते सबें बट उन चीजों को मानता कोई नहीं है अगर अच्छे कारे जीवन में किये होंगे तो पीछे वाले जो कहते जाते ना राम नाम सत्य है वो ही कहते जाएंगे भया बहुत अच्छा आदमी था बड़ा बुरा हुआ जो चला गया और अगर बेकार कारे जीवन में किये होंगे कभी दान नहीं किया होगा दिन पीछे तो क्यों ना ऐसा काम करके जाया जाए कि लाइफ में जाने के बाद भी लोग आपके नाम से आपके काम से आपको जाने सुड़ेंगा अंतिमकली के द्वारा क्या होता दिया है तेरे भले पुरस की भली कमाई और भले काम में लागे तान करते धन घटता ना ध्यान राम में लागे जिस पेरा जी परमेसर हो अच्छा जामने लागे लखमी चद्वी दो नो बक्ता अरे राधेशाम में लागे लखमी चद्वी दो नो बक्ता अरे शाम में लागे तेरे भुस का बिडा पारित रे रे तेरे भुस का बिडा पारित रे अरे जिस पेरा जी यारो रोस रे शेर साब के तर से जाता पूरत का दर है सरी शेर साब के हो डर से तागा पूरत का तर हो से तो इक पेड़ पे देखते हैं एक चकवा और चकवी अलग हो जाते हैं एक दिन के लिए लेकिन जैसे ही चकवा चकवी आपस में मिलेol Чकवे एक एक रात नहीं मिले तो इतना पुरा हाल एकि मैं बता नहीं सकती है दो चकवभी इसी बात को चकवी से कहता कि चकवी मेरा भी यह हल है तो पवण भूब सोचने लग जाते हैं अगर एक रात बिछडने से चकवा चकवी का यह हाल है तो मेरी अंजना का क्या हाल होगा बारा साल हो गए है जब से शाती हुए जब से ही मैं इस बोडर पे हूँ देश की रक्षा कर रहा हूं एक दिन से बिछडने के इन किसी को पता नहीं होता है कि पवन अंजना से मिलने के लिए आया बगवान कैसे करने होते है कि अंजना उसी दिन से गरव वती हो जाती प्रेमिश रताओ और जैसे ही अंजना की सास को पता चलता कि अंजना गरव वती है तो ताने सुनाने लग जाती है और बात के मादम से क्या गहती है आए नूबली है आगा पाच्छा देख्छा कोन्या ये तलूटे से रंग ठाट तने अरी डूब गई बेहुती अंज ना कर दिये वारा बात के बेहुती है बेहुती है बेहुती है अरी आगा पाच्छा देख्छा कोन्या ये तलूटे से रंग ठाट तने अरी डूब गई बेहुती अंज ना कर दिये वारा बात के बेहुती है बेहुती है बेहुती है बेहुती है बेहुती है बेहुती है जो तुने करा है ये तेरी अच्छी बात नहीं है लेकिन जैसे तुने करा वैसा ही तु भोगेगी और पहली बात मैं के कहलागी अरी लाजसर में सबतार बगादी अंजनाख परवरनी कर में छोड के अधर में करनी कोन्या पार्यों करनी अरी करमा का फड़ पड़ भोगना आगया वैकरनी हर यह डंडी की तरी या तु भून बिराणी चरणी खुली बछेरी चरे मोज मैं अरी खुली बछेरी चरे मोज मैं अगली कोन्या गाटकने डूब गईंके में हूदी अन्ड मातरी है मारा माधेते हुती है में हुती है में हुती है अरी संद का संद की ती कहसे तेरे खोट ने कड़े लगोल्यूं ओँच पवडा कर बैठी तने कड़े कड़े ते रोलूं हेना दुनिया मैं चकन इसायो तेरे पापनलको लिऊं एक ये सारा सै घणी कैन न मैं आमें बुटी हो लिऊं अरी खून बिराना तेरे पेट मैं अरे खून बिराना चरे बेट मेलू क्यूं कर घर में डाटतने तूब बैई बेहूती अन्द कातर दिया बारा बाद में नम्दी हे अरे बशी हे बेड़ किया हे बेड़ किया fifteen कर दो कि बारा कि अरिनो मा भिन्ना पूरा हो जा कती उघाड उघड जाए दुनिया हमें तेरी चर्चा चले सारी बोरली कड़े जाए मुखाला कर बैठी हिन तेरे ना गड़ कड़ी लड़ जाए ना चाहती तेरी शकले देखनी तु घर ते बारली कड़े जाए बेशक कुवा जोड़े टोलिये बेशक कुवा जोड़े टोलिये मैं कदी रही ना ना ड़कने रतूप कई पे खुदी एंना गरती बारा बात से रहती है बाता हम पाच्छा ते क्या पोण्या रतूप कई पे खुदी एंना कर्या बारा बात कहोती है, कहोती है कर लेकिन जब तेरा खशमगर में आ जाएगा, जब तेरी सारी बात बताओंगी तो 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 यू नहीं बेरा की तेरी गेल के बन जाएगी जब लुगाई मरत की बात नहीं मानने करें, अपनी चलावत तनू कह दिया करें किसकी नडमलक्ष फसादे हो, जब मानने की या तो यू कहने लग जाती है, जब तेरा खशम आ जाएगा, अगर मेरी बात नहीं माननेगा, तो नहीं बांडे टिकवा दियूंगी जब कर लिए जो तनू करना है और अमती बात मैं केक है लागी, हाँ, देवार आरी आलने दे, तेरे खसमे डेटने, नडमे हलठ ठकवा दियोंगी सब रंध ठाट भूल जागी, दिन मैं तारे दिखवा दियूंगी अरी जह पहले वो तेरी आड मैं न्यारे बांड़ दिकवा दियूंगी अरे मेरे मसकी नई, सांडे निनुचि ठी मैं लिखवा दियूंगी केरी बहु घरा और तू बोडर पे के रोलू मेरे शिज चाट दने रहे कुप देई के उन्ती अंगरा करने बारा मात पनेंदी हे लेहुती हे केरी बहुती हे लेहुती हे लेह इन्ती हे रहे मेरे श्युका फिर्णा करने बारा मात पनेंदी हे लेह बहुती हे सर छोटु राम की रागणी ये रागणी मंच के माध्यम से हो ली चाहिए तो एकी रागणी के अंदर सर छोटु राम जी शहीदे आजम भगस सी वे जितने भी इस देश के अंदर बेटे हुए और राजश मोर नजम गड़ जी जिन्होंने आज ये इवेंट रखा है उनकी इस्पेशली डिमांड थी इस रागणी की जो कि मैं कई बार गात चुकी हूँ लेकिन इस मंच से गाने का आदेश है कि आज यहां पे दूर दूर से जाट समाज एकत्रित हुआ है और यहां भाई चारे को बढ़ाने के लिए एक छोटी सी पहल करी जा रही है एक कदम उड़ाया जा रहा है इस गाने के अंदर शहीद आजम भगस सींग के विशय में और से छोटू राम के विशय में भी बताया जाएगा जो की फर्माइस की गई आईएगा रागणी के दौरा बता दिया कि इस देश के अंदर शहीद आजम वीर भगस सींग सर छोटू राम लाला लाज पत्राय कितने सारे वीर योदा जिनके सेक्रिफाइस के द्वारा फ्रिडम मिला आजाद ही मिली आईएगा सुनिएगा रागण के द्वारा और अगर आप भी शहीदों के नाम की और इस देश के उपर जिनों ने अपने प्राणों की आउती दी देश के लिए अगर बास सुनना चाते तो एक बार भारत माता की जह जरूर बोलिएगा बोलिए भारत माता की अभी जितने हाथ उठें उतनी आवाज में दम नहीं आ रहा बोलो भारत माता की आईए गुरुजी क्या बता की और हम सब का और यार मान वतन है और प्राणों से भी प्यारा ये हिंदुस तान हमारा ओ हिंदुस तान हमारा इस देश के अंदर हिंदु मुस्लिम से किसाई सब आपस में भाई भाई ये है इस देश का एजेंडा सुनेगा और हम सब का यार मान वतन है हम सब का और प्राणों से भी प्यारा हिंदुस तान हमारा हिंदुस तान हमारा है हिंदुस तान हमारा हम सबी का अर्मान वतन है हम सबुआ हिपराणों से भी प्यान है हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हो गुजी पहली लाइन के द्वार बता दिया सर छोटू राम दिवाने जिनका बहता खून वतन है और सच पूछो तो प्यारो भारा इश्क जुनून वतन है ये सच पूछो तो प्यारो भारे इश्क जुनून वतन है भारे दिल में नित बहती है दाय अपना की बारा हिंदूस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा शोताओं दूसरी बात के द्वारा बता दिया अगर खेत में किसान कमाना बंद कर दे और सीमा पी जवान प्रोटेक्ट करना हम लोगों को बंद कर दे तो आज यहां रागणी सुन रहे हैं I think रागणी नहीं सुन पाएंगे इसलिए कहा ऐसे ऐसे बेटे जिन्होंने यह कहा अकर जीएंगे और मरेंगे तो वतन के लिए जिनमे सबसे पहला नाम आता है शहीद या जमभगत सिंखा जिन्होंने कहा कि सर फरोशी की कमनना अब हमारे दिल में है और देखना है जोर कितना पाज विए कातल में है और वक्त आने पर बता देंगे आस्मा तुझ को कि क्या तो हमने सोचा है और क्या हमारे इस दिल में हैं और क्या हमारे इस दिल में सुनीगा दुसरी बाद में क्या बता हैं हम पजी वीर दिवाने हैं सम्मा के परवाने दुश्मन के जानी दुश्मन ये सारी दुनिया जाने और भारत मा के शी चरणों में जीवन अरपन सहरा हिंदुस्तान हमारा हम जाने । शोताओ, आज बोह सारे नहीं नेताओं की बात होती है, नेता तो एक ही थे, और नाम था नेताजी सुभास चंद्रबोस, अगर आपको मेरी लाइन जरा से भी अच्छी लगे, तो सुनने के बाद जादा कुछ नहीं, मिठा मिठा, अपने दोनों हाथों का आश्रवाद अपने बच्चों तक जरूर पहु सम्ते वीर बगस्तीं के जैसा, कोई सरदार नहीं देखा, आज एरे गयरे नत्थू, एरे तंत्री बनकर बैठे हैं, और जिन कोच येलों में होडा चाहिए, वो मंत्री बनकर करके बैठे हैं, वो मंत्री बन के बैठे हैं, और बनाता कौन है? हम और आप, लेकिन जब तक काम बनेगा तब तक वो आपके चरंस पर्श करेंगे दैन अपना काम बनता फिर भाड में जाओ यह सिदा सिदा फंडा है लेकिन कैसा भी हो अपना भारत देश नंबर वन था नंबर वन है और नंबर वन रहेगा इसलिए गाया अरे धरतिसु नहरी अंबर नीला हर वो समरकी रा ऐसा देश है मेरा अर बोले पपिहा को या लगाए ऐसा देश है मेरा हैसा देश है मेरा आईएगा पहले कई सो रुपे I think एक क्यामन सो रुपे से जादा उनके आथ चुके हैं और फिर से आदनिया ओम प्रकास हुड़ा जी जो गुड़गाओं से चलके आए हैं और ग्यारे सो रुपे इस स्रागनी पर खुश शूकर के दे रहे हैं ओम प्रकास हुड़ा जी फ्रों गुड़गाओं उनका तहद से धनिवाद आएए सुनी गांति मिलाएं नों में क्या बगा दिया अपनी भारत माता के हम पहरेदार निराले अपनी भारत माता के पहरेदार निराले ओ सब धरे धराए रहजा दुश्मन के वर चीवादे और विरवाल ना कर भारत का विरवाल ना गर भारत में और चमकी भुलद से नारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हम सब का अर्मान वदन हैं हम सब का अर्मान वदन हैं प्राडों से भी प्रारा हिंद इस्तान हमारा हिंद छिन न हरह करते हैं प्रेमिसरोंत आओ कि जोध्पूर में राजा बिर्म दी राज किया करते थे उनका एक पुत्र था जिसका नाम था जैमल कुछ बिमारी के कारण कुछ दिनों के बाद उनकी मृत्तु हो गई और जब उनकी मृत्तु हुई तो उनका छोटा बाई माल देव उनसे वो क्या कर गए थे कि मेरी पत्री और मेरे बेटे की जुम्मेदारी तेरे उ उपर हैं तो उनकी देखवाल करेगा राजा के मरने के कुछ दिन बाद प्रेमिस रोताओ अपने रंग दिखाने लगा माल देव और न्यूख करने लगा कि बाबी तू मेरी बाबी नहीं है और ना तुझे कोई हिस्सा मिलेगा न्यूख करने लगी देवर अरे मैं कहां को और को सुनते हैं हो त्यरी बीर की जाततने इना बाता का पेरा कोन्या और तुझे की बात करती है हरे चार चीज का बुलते आई के हक तेरा कोन्या हो चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या हरे तेरी बीर की जाततने तेरी बीर की जाततने पाता का पेरा कोन्या चार चीज पाँ बुलते आई के हक मेरा पोन्या अरे तु हिस्से की बात करती है महा भारत में दुर्योदान ने हिस्से के उपर महा भारत का यूद्ध कर दिया लेकिन हिस्सा नहीं दिया क्या कहलागी बुलाओ है रे बेर विरोद आपस के जगडे जुटे रासे नासे चोरी ठगी बनमासी के हम भुके प्यासे नासे है रे इन बाता में नास हुया करे खेल तमासे नासे कोई बीठा के धरले घर में खील पता से नासे है रे ब्याह शाती में पट्या करे से ब्याह साती में इसा लग तेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या है रे जली अर घोड़ा है जली अर घोड़ा भूरा हती हांगे ते घेरांगे अधुआ था फैसला कर दे ना उल्टा गे रांगे है रे दोन्नु घरा बड़े दीव हम राम राम टे रांगे बीस बरस रहा थारे धोरे इब हम काठी गे रांगे है रे सारी उमर बंध्या थारे रे सारी उमर बंध्या थारे यह इसा बच्छेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या बहुत बदनेवाद लो क्यान लागया बापी अरे कहा की बापी तेरी ओरत की जाथ है इसलिए तुझे पकस रहा हूं अगर कोई इम्रद होता ना तरण में ले जाता युद्ध करके जब उसको राज देता किस तरा से क्या के लागया माल देव है रे तेरे तो तो कहना क्या तेरी तेरे ते तो कहना क्या तेरी जात लुगाई करके जान गया तू मानेगी इब लोग हसाई करेगे है रे गणे दिना ते ओट्या करता बड़ा भाई करके इस जे मलने क्यों कर ओटू यो चले हताई करेगे इस जे मलने क्यों करना तू करे हसाई जे तेरा जे मलियो सबने डस ले तेरा जे मलियो यो सबने डस ले सरक गवेरा पड़ के चार चीजत काबल तै आई के हक मेरा पड़ा है चार चीजत काबल तै आई के हक मेरा पड़ा और आदर्निय चिलर पूर्व परधाम हर्याना जन्विकास मंच की तरफ से सो रुपी का प्रिश्कार दिया जाता है राजिंदर चिलर जी का तेह दिल से दनेवाद करती हूँ कि अगर अराम से रहेगी तो फाइदे में रहेगी अन्य था एक भी चीज में तुझे देने बाला नहीं हूँ क्या समझान ला गया हेर श्याना मानस चत्र लुगाई श्याना मानस चत्र लुगाई गर की चापी होसे अपना लेले गैर का दे दे ठीक हिसापी होसे बटा भाई बाप बरोबर मा कैसी बाप भी होसे सोचे समझे बिन कुन बे में खून खराप भी होसे सिरी मांगे राम ग्यान का दिवा मांगे राम ग्यान का दिवा पिर रहे अधेरा कोण्या चार चीज़ का बुलते आई के हक मेरा कोण्या पिर तरी वीर की जात तने पाटा का बेरा कोण्या चार चीज़ का बुलते आई के हक मेरा कोण्या पेरी होरी सुबे मार सकीरी ना करती असरे दवाई है पेरा ना करती असरे दवाई है पेरा ना करती असरे दवाई है आता था जमाई है पेरे होरी सुबे मार सकीर आरी जोपन में भर पूरी न्यूर मेरा बिन साचन के डढ़या होया रात दिना बेहचन रहू मेरे नाग प्रेम का लड़या होया मेरा बल मा आयायो नाग प्रेम का लड़या होया अरी मेसु सुने का गुलत सिता असल माल का घड़या होया मैं सु सोने का मुल गस्ता असला मारा हुआ हुआ अरी देखल्यू मुख बल न मैं काया अरी देखल्यू मुख बल न मैं काया खोग जाकला सावाई है पेरा दापने लीमनियावे मां का ख़ज जमाई है औरी देखल्यू मुख बल गस्ती कि बेबे जो मेरा पती है वो थोड़ा छोला जादा है उसने छोगो जादा आजाये करे मन यूँ लागे है कि शेनन देजे ठाणी न फोन करके लागे मेरी चुगली करती थोड़ी वहती स्लिए मन वो लेने नहीं आया है और दूसरी बात मैं के के लागी अरी जिन के बल में धोरे ना उसकी मुस्किल से गती हो बैर भीर के अपरे में मैं फसके आया ना बेदर दी हो सासूनन देज ठाणी ने कदे चुगली ना करती हो किशे शोकराण में मेरी हे कदे जुठी गवाई भरती हो सुभा का तेज घणा करी सुभा का तेज घणा वो ता मेरी नण देका भाई है पे राचा कते ले वडियावे पेडि काता धास जबाई है औरी सुभे अगार सक्थी अरी ठीक नहीं पिहर में रणा खोन देका भाई है दान की छोरी ने पद चम केगा चांद मेरा वो हर दम्यास चरकोरी ने खावडिया कद खावेगा इसे औरी खाड की बारी ने अरी फोडणिया कद भोड़ेगा इसे माटी खाड की गोरी ने अटी की हनी पोरी मैं कबिने बाल में की सोरी मैं यहां पण जावरी तबाई है तेरा तमदे लेवणी आवे माता खाजा आई है कर भी सुखता है तेरा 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 तोंदे लेवाई की और ये आदर्णी बिजेंदर जी बिजेंदर सोलंकी पूटकला से और ये शिवरातरी पर भी प्रोग्राम कराते हैं और दो तीन बार मैं इनके वहाँ पर जा चुकी हूँ 500 रुपे से मान समान करते बहुत बहुत देनवाद और अंतिम कली में के लिख दिया अरी मुश्किल हो जा रात काटनी बिन बन रहके सुनी सूँ सेज का सोणिया आज यान चमिकू दूणी दूणी सूँ चिकणा चिकणा गात मेरा मैं असली की पूणी सूँ अरी आमस रोल पकी डाल की मिठी नाय लूडी सूँ अरी आमस लोल पकी डाल की लोली सूँ अरी मेरे सिंग वो रया चला मेरा चौपल जाज हवाई है मेरा नगद लेवण आवे मेरी माता था जवाई है मेरी सुबे मार सकीना करती अस्रे दवाई है मेरा नगद लेवण आवे माता था जवाई है मेरी सुबे मार सकीना निकाने का देश और दिया गया और यह रागनी किस प्रकार से चाप सिंग और सौनबती के किसे से होगी और मौका होगा कि जब वो सेर खान अपनी योजना को सफल बनाने के लिए एक दूती के पास में चला जाता है और नीचे से अवाज लगाता है उस दूती को किस प्रकार से क्या कहने लगा सुनेगा रागनी के मातां से और मन ने किन के दे लिए खौल दीन साओ हेरे साथ जबारे आली और कहने लगा क्या तो न खोले नहीं की बार देख जा बार जबारे आली खोले नहीं एक बार देख जा बार जबारे आली और मन ने क्या दे लिए बार जबार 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 जबा तेरे तेमने काम जरूरी, तेरे तेमने काम जरूरी तु कति मोलती कोला में खड़ा गॉल में रुखे मारूं तु गेट खोलती कोला मेरे कत्ती बोलती जोना परगी कत्ती बोलती जोना मेरे लान्चो वारे आई पोल्ले नहीं को आणदेखडा बांचो वारे आई पोल्ले नहीं को आणदेखडा बांचो वारे आई जब उस दूती को आगा सुनाई पड़ती है तो किस प्रकार से आती है और क्या किल लगी सुनेगा है रचा क्या मिची इसी होरी ना जा क्या मिची इसी होरी मेरी तूट थी अंगडाई कोन काल में रुके मारे देग्या बोल सुणाई मेरे ओल काल में रुके मारे देग्या पेल सुनाई मेरे तहलिया दोरे आये छोड़के तहलिया दोरे आये छोड़के थाट जबारे आली कोले नहीं क्यो वारे देग्या पाट जबारे आली कोले नहीं क्यो वारे देग्या पाट जबारे आली क्यों प्रुष्कार पहले दिया और दोस्तों एक रुपे फिर से देते हैं आदेनिया मनोज उजवांस याए हैं दोस्तों एक रुपे का बुष्कार देते हैं तहरे देन से बार बार धनिवाद 11,000 रुपे का दान बाके पहलवां जी को उस्ताला में दे रहे हैं 11,000 का दान बाके पहलवां जी को उस्ताला में दे रहे हैं और दोस्तों पे पार्टी को दे रहे हैं दोस्सो एकिस सोपे ले दिये गउसाला में पार्टी में ठीक धन्यवाद करते हैं और पांचोर पे इस्वर मान जी इस्वर मान जी पांचोर पार्टी कोते रहें इस्वर मान जी का बार बार धन्यवाद करते हैं धन्यवाद हेरे तेरे हाथ में तीर निसाना तेरे हाथ में तीर निसाना अज इसने चलवा दे कहते उसने अडे बुला कोई खास निसानी लिया दे कर दियो खास भी सानी लिया दे कर दियो तेरे ठाट चुबारे आरी खोले नहीं इक नवार देखना खाट चुबारे आरी तेरे खोले नहीं क्यों आर देखना आरे आरी गैदिया कि दूती तरवारों के अंदर मरने और जीने की सर्थ लगी हुई है अगर तू सोंपती की कोई विसानी मुझे लाकर के देदेगी तो मेरी जान पज़ सकती है अब मेरी जान तेरे हातों में है अंतिम कली के द्वारा क्या लिखा हेरे परजीन की सर्थ लाकरी परजीन की सर्थ लाकरी नासर इसमें छोट कती उसका पती गया फोज में वा घर्या एक ली सोंपती तेरे उसके पती का नाम में हरसिंग वस जाट चुबारे आई तेरे बिल नहीं कमार देखना बाट कमार आई आई तेरे बिल नहीं कमार देखना बाट कमार आई आई प्रान पखिर उड़ जाने के बाद ऐसा बताते हैं पोरानिक लोग अक जब यम के दूद सत्वान के प्रान लेने के लिए आए तो शाबतरी का जो चरत्र का तेज था उसके सामने प्रान नहीं ले जा सके मेरे महरवानों आखिरकार यमराज को आना पड़या यमराज जैसे ही प्रान लेके चलता बढ़या शाबतरी पाँचे पाँचे चल देती है सत्वान के प्रान जा रहे हैं सावत्री पाच्छे चल रही है मेरे महरवानों इस रागनी को भी पहली बार आपके बीच में कह रहा है और ये भी दादा लख्मी के बोल है आखकार सावत्री को देख करके यमराज रुक्या और कहा रहे बेटी मांग ले जो कुछ मांगना है तीन बचन मांगे थे और तीन बचन में एक बचन में न्यू कहा था अक मैं पतवरता आउरत हूँ मेरे एक लाल होना चाहिए न्यू बोल लिया जब न्यू बोल दिया अक तथास्तू बस सावत्री ने यहीं फसा लिया और जब तथास तू कहकर के यमराज चलने लगया सावत्री ने पकड़ लिया हर नियू बोले यमराज मेरे बचना न तो पूरे कर जा अर के दादा न लिखा बस पांच मिनट की रागनिये एक बताली ओर दे दीजिये स्वाध सा जागा शुनियेगा बेटी सावत्री जो भी तन्य मांगया है जा यमराज का वचन है वो जाते ही घर पूरा हो जागा तेरे तीनों बचन पूर्ण होंगे जा बेटी तथास तू चली जाओ चली जाती अ होने अगर आप पूरा आपने पहले बचन में मांगया अक मेरे साथ सासुर नेत्र हीन है उनको ठीक कर दे मैंने वचल दिया दूसरे वचल में कहा अक जो छल से मारा राज पाट लिया गया है वह भी वापिस होना चाहिए जा आज से तेरे ढोलक वाजेवारों को ढोल बज है खाली नहीं जा सकता तेरे एक पुत्र की प्राप्ति होगी यो भी वाइदा रहा है अच्छा माराज चली जाओंगी लेकिन जाने से पहले दुनिया के प्राणों को हरने वाले यम्राज जी मैं आप से कुछ कहना चाहती हूँ चल कहले कि मेरी बात को ज़रा गौर से सु सबके घर में भारी तयाते अरे दिया हुआ दहनमाल होगा अरे जाती मरद बिन सती बीर के कहो पुत्र किसे दहाल होगा अरे सबके घर में भारी तया हुआ दिया हुआ दनमाल होगा जाती मरद बिन सती बीर के कहो पुत्र किसे दहाल होगा अर जती मरद बिने शती बीर के, कहो पुत्र किस ड्हाल होगा तेरा दिल किस तरिया नहाल या और तेरा दिल किस तरिया नहाल या मनने सास सबर का भाल या मेरे मेरे पती ने लेके चला मेरे सती बीर के, कहो पुत्र किस ड्हाल होगा एर जती मरद बिने सती बीर के, कहो पुत्र किस ड्हाल होगा पहले भी हमारी टीम को कई हजार रुपयों से सम्मानित किया है चौदरी बलजीत डागर जो हमारी गवशाला के परदान है हम दोनों के लिए पान सो रुपे इस रागनी पे भी देते हैं और सो रुपे राजिंदर छिलर जी पूर परदान हरियाना जनविकास मंच भाई असोक मलिक जी फिर से सो रुपे अर भाई दूसर उरुपे बढ़े भाई साब देके गए नाम तो नहीं बताया बार बार धनिवाद करता हूँ एरी सावत्री कहीए यम्राजी न्यूं बता जब मनने तेरे को न्यूं कह दिया कि जाते ही जाते ही तेरा छोड़ा होगा जाते ही जाते ही मतल 스타 बगैर मरद के बच्चे नहीं हो सकते क्याrin है परदान जी बगैर मरद के बच्चे हो सकते हैं नहीं गरु जी आप पता है सतीज तरीग नहीं हो वैसे जो सतीन हो उसके तो हो सके है अच्छ यू मनने ज्क्ञान की बात यो है आज की लुगाई तो ज्यादातर बाबा जीयों के दोर चोरा मांगे हैं। मन ने सोच एसे हिसके हो जाएगा। तन ने तो फसा के खड़ा कर दिया मैं। इब अगर तेरे पती ने लोटा। तो मेरी इसी-ठी-ठी हो जागी। तो होगी और अगर ना लोटाओं तब भी मेरी इसी दिसी वो तो हो नहीं है वो तो बड़ी चतुर चाला मेरे वचनों को पूरा कर दो बस मुझे नहीं पता कुछ भी एक काम कर चोरा की जरूरत नहीं इस तरुन बोसने ले जा तू न्यूए ले जा फिर मैं क्यों ले जाओ मैं नहीं ले जाओंगी मुझे तो मेरा ही छोरा चाहिए है फसा के खड़ा गर दिया यो यम्राज सुन मेरी बात ही है अला मेरा खोटा मतारी नहीं था मेरा घोटा मतारे नहीं था तेरी में तलने रहा सतारी नहीं था अरे पहलम ते मन पता नहीं था तेरा धरम कपटका जाल हो गया सती मरद दिने ये सती बीर के पहुप प्रके से डाल होगा सती मरद दिने सती बीर के पहुप प्रके से डाल होगा जो मैं चाहती हूँ मेरी बात को जरा गोर से ध्यान से सुनो यम्राज जी अगर पहले बता देती तो आप मेरे पती को जिंदा कैसे करते आदमी को रंडवा रहना चाहिए वाई साब यासादी नहीं करना चाहिए कभी पचल कहले कोई वात ना सुनी मेरी वात थोड़ा सा मने ग्यान बखस थे थोड़ा सा मने ग्यान बखस थे हो मेरे रहली ये वरे दान बखस थे मेरे पती की चान बखस थे मेरे पती की जान बकस दे, पुरा मेरा सवान होगा हर जती मरद बिन सती बीर के, कहो पुत्र किसे धार होगा स्री राजिंदर छिलर जी पूर परधान हरियाना जनविकास मंच और भाई अशोक मलिक जी कई शो रुपे पहले और फिर से शो रुपे दिये धनिवाद फसा के तो खटा कर दिया पर अब तू न्यूं बता जब तन्य फसाया तो तू यह लिकाड भी मुझे बाहर मैं करूं तो करूं के अच्छा धरन संकट से आपको बाहर निकलना है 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 यम्राज यह बात मैं भी जानती हूं कि जो दुनिया में आया है वो आगे पीछे एक ना एक दिन जरूर जाएगा फिर और मुझे यह भी पता था कि मेरे पती की आयू सिर्फ एक ही साल है लेकिन ह है यम्राज आप सिर्फ अपनी इस बेटी को यह बता दीजिए कि मेरी आयू अभी कितनी बाकी है यह बता दू परदान जी एक बार रेजिस्टर निकाड़ो इसकी आयू बताओ कितनी बचली है देखो तेरी आयू 80 बरस 9 महीने 8 दिन 7 घंटे 6 मिनट 5 सेकंड और कुछ पल अच्छा है यम्राज 80 साल 81 साल के करीब जी अगर मेरी 80 इतनी लंबी उमर पर यह बबलू साउंड वाले यह 82 साल जीव हैगा अच्छा है और किसी कि अगर मेरी इतनी लंबी आयू अभी बाकी है तो उसमें से आधी आयू मेरे पती को दे दीजिए मेरा पती जीवित हो जा और इस दुनिया में सत्यवान साबतरी जीएंगे तो सासाथ और दुनिया को छोड़ेंगे अलविदा करेंगे तो भी सासाथ मराज तो भी सासाथ तुझे यम्राज जैसा दिल फर्याद यक्ति नहीं में लगा अच्छा सुन मेरी बाद करें कामे सरामे का जाले जा पती में सुन ही आरे नरामे का अरे मेरे बचन और तेरे धर्म का सब दुनिया के ख्याल होगा जाती मरद बिने सती बीर के पहुपत किसी ढाल होगा ये सब के घर में आरी दयाते वह सब के घर में तिया हुआ धने माल होगा जाती मरद बिने ये सती बीर के पहुपत किसी ढाल होगा सत्यवान सावत्री के किसे से और उस समय से कि जिस समय सत्यवान का विभाज शावत्री के साथ में हो जाता है तो सत्यवान कहता है सावत्री इस दुनिया में मेरे से अच्छे इंसान तेरे को मिल सकते थे और क्या सत्यवान समझाने की कोशिश करते हैं बाकी हमाने सुनिएगा रागने के द्वारा क्या बतारी और कहने लगा सुनिएगा इरे घना रंजमन न्यूआवे उतन विर्था जिन्दगी खोली एरे सावत रीतने के सोची तू कंगले गेला हो एरे सावत रीतने के सोची तू कंगले के लो एरे घना रंजमन न्यूआवे उतन विर्था जिन्दगी खोली एरे सावत रीतने के सोची तू कंगले के लो एरे सावत रीतने के सोची तू कंगले के लो ये रखेले की बन खंड में मेरी देल लाकडी डोक है बोलने शेर बखेरे तूते मर जागी रोरोक है गेरे बोलने शेर बखेरे तूते मर जागी रोरोक है गेरे और किसे है का दोस नहीं तू आप काट ले वो राजी होके कहर आशू कोड़ा कहर आचो होके गेरे राजी होके कहर आशू का पहर आचो होके गेरे सकी सहली कटी होके सकी सहली कटी होके गेरे बारे की तेरा बोली सहावत रीकने पेशोची कु अमले बेले हो यू कहने लगे दूसरी बात के द्वारा मेरे मा बाबुजी आखों से अंधे हैं उन्हें दिखाई नहीं वेता इर मात मेरी अंधियारी से और मात मेरी अंधियारी से पिता मेरा अंधियार वो मानसना किसे काम का जिन कोना वक्त विजारा तू राज घरा के रहने आडी करें जान कहां का जारा और वेख पात की लगो करिणा मतलव खुल्या सारा वेख पात की लगो करिणा मतलव खोल्या सारा यर लकडी प्याचू करूं गुजारा लकडी प्याचू करूं गुजारा पद्रा सेर भी न तो लिये यरे साहत परी पने के सुची तूं अंगले गे रहो यरे साहत परी पने के सुची तूं अंगले गे रहो तीसरी बात में जाट महर सिंग जी ने बताया साबत्री को समझाने की कोशिश की थी सत्यावान ने तीसरी बात में जुड़ेगा क्या बता दिया यरे केले की करीब की गल्या केले की करीब की गल्या कोई राज कुवर ने टो हो ले जिसते तेरी मुक्ती हो जा बेल अगत की वो ले जिसते तेरी मुक्ती हो जा बेल अगत की वो ले यरे धर्व करम में ध्यान राख के दे यूए पढ़ के जो ले तेरी सारी जिदगी पत जागी इसी जगानों फिटो हो ले तो तेरी सारी जिदगी पत जागी कोई जगानों फिटो हो ले तू महल हव्यली मां केगी तू महल हव्यली मां देगी मेरी छट्टी सी घर भोली मेरे शावकरी के मैं केशो चिनू कंग ले गह लो मेरे शावकरी के मैं केशो चिनू कंग ले गह लो और कहते हैं कि दू तही का खाणा और ऐसा है हरियाना तो हरियाना में ना तो आर्टिस्टों की कमी हैं ना राइटर्स की कमी है ना प्लेयर्स की कमी है और रैसलर्स की कमी है तो सुशील पहलवान जी के फादर साव उनके पिता जी 501 रुपे सुडागनी पर खुश हो के दे रहे हैं उनका बहुत बहुत भँत धने बाद आईएगा ओम प्रकास हुटा जी जिन्होंने कई सो रुपे का प्रुश्कार पहले दिया आदनिया ओम प्रकास हुटा जी फ्रों गुर्गाउं फ्रों गुरुगाउं गुरुग्राउं वह अगे 1100 रुपे दे रहे हैं उनका बहुत बहुत धनेवाद राजबान सिंग जी जो निठारी से चलकर आये हैं इस्पेशली प्रियंका चौधरी के लिए 1100 रुपे दे रहे हैं अलग से अलग से दे रहे हैं बहुत बहुत धनेवाद अंतिम लाइनों में जाट महर्सिंग जी ने फाइनली एंडिंग पईंट पे क्या लिखा है सुनिगा अंतिम लाइनों के दौरे बहुत बधनेवाद और दादा जी के 500 रुबे जो उन्हों सोस्व करके दिये हैं जो तूडा मंडी से हैं आदनिया जगवीर सिंग जगवीर सिंग जी तूडा मंडी से हैं जगवीर आधिती तूडा मंडी से वो 500 रुबे दे रहे हैं अर्कांजी का तहद उसे धनिवाल सुड़िया का क्या बता है यरी मेरी केल्या फिर यहां करेगी पाद भरोटा काथ यहां इबत लगतने देख्या को न्या जगवारबाद का यरी इवन अलग बन देख्या को न्या जगवारबाद मर यहां यरी जंगल के हमा छट जाना तेरा खाना पीना चाते का और धर्ती के मां धर्ती के मां पढ़ना होगा तोन्या का खाना तेरा यहां चंद महरसिंग जान का रे चड़ खुटी के मकारी तेरी सावत रीतन के सोची कू पंग लेकर लियो केरी खणा रचमन तो हां मेरी खणा रचमन तो जूँ आंपाच रेकि पो ने चंद मम अचा हो तरी तन पे के सोची कू पंग लेकर ले जो बेटी प्रियंका चोधरी ने सत्वान सावतरी की रागनी गाई थी, क्योंकि इस मंच की दो विसेशताएं हैं, एक तो आपको उपरा तडिकी बात सुनानी हैं, दूसरा मोर म्यूजिक कमपनी के डारेक्टर की ये आदेश मानिये, ये निर्देश मानिये, ये अनरोद मा मानिये, कि जो आपने आज तक नगाई हो, वो रागनी जरूर रखना, तो प्रेमियों ये जो दो, एक तो नंबर है, अगर अच्छी लागे तो दूसरी भी बता देना, दूसरी भी गा देंगे, ना तो अपना बेट जाएंगे, जो सत्वान सावतरी की रागनी हुई थी, अभी प्रियंका चोदरी ने आपके बीच में रखी थी, किस्चे में किस्चा आगे बढ़ता है, तो जी अच्छा लगता है पर्दान जी, थोड़ा सा दादा लखमी की बात है, दोनों मिलकर के बढ़ा दें, ताली बजा के एक बैसीर बात देती जी है, और मौका वो होग थोड़ा समझना, जितना भी हुनर अपने अंदर है, उस परकार से रखने का प्रियतन करेंगे, जो वाकई ओर्जिनल सत्वान शाबतरी का किस्चा है, प्रेमियों आखिरकार, साबतरी नहीं मानी और सत्वान के साथ मैं साधी कर ली, साधी के लिए जब नारत जी ने बता साधी कर ली, समझने की बात ये है, ग्यान की बात ये है, साथियों, जिस लड़की को ये बेरा हो, अग तेरा पती एक साल बाद मर जाएगा, आज के जमाने में ढूंडने से नहीं मिलेगी इसी छोरी, अर यू कह देगी, इवता पंडिजी भी जू कहा है, लेले लाडो फ दुनिया में सबसे बड़ा मंत्र है गायतरी मंत्र, लगातार सुबह साम एक साल तक गायतरी मंत्र का जब किया, और जब वो मन्होस दिन आ गया, जिस दिन सत्वान की जीवन का आखरी दिन था, अपने पती के साथ लकडी काटने के लिए जब गई, तो दादा लखमी की र अचाएगा नहीं, लेकिन जब सत्वान की शिर्में दर्द होने लगया, और ये महसूस होने लगया कि लगडी कोई नी काटी जब भई, दिल उड़ने लगया, आज अटेक कहते हैं उस चीज को, जब जी घबराने लगया, किस परकार से दादा ने के लिख्या है, परदान आज वो तूटने वाला है, लेकिन आप ऐसा क्यों कह रहे हों, और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, सावत्री मेरे हाथ और पैर दोनों काम नहीं करते, यहां तक आखों के सामने कोई काली-काली भयंकर मूरती, दराओं ने सपने दिखा रही है, ऐसा लगता है, हे ब्याही, अग आज मेरे प्रान पखेर उड़ने वाले, तेरा ये पती बचने वाला नहीं है, अगर कोई यतन बना सके तो बना ले, हे सौमी, जब तक मैं जिन्दा हूँ, आपका बाल भीबा का नहीं हो सकता है, मुझे ऐसा प्रतीत होता है, कि आज आपने और दिन की अपेक्षा ल मेरा हाथ पकड़ा, क्या पाच्छे ने डाटे से, अरे मेरी काया में दरद धना मेरे हिरते में चाटे से तेरे साम तरी मेरा हाथ पकड़ को पाझे ने डाटे से अरे मेरी काया में दरद धना मेरे हिरते में चाटे से ये रे तरद का जाने तरद का जाले पुड्या मेरे तन में जो याद भी धी मां कड़के मां कड़के दुक का पता ना के कर दे इसी कसी मुष्क जा करके ये रह कई बार ठा लिया कुल हडा रह कई बार ठा लिया कुल हडा रह कई बार ठा नस फिदगी आग गड़के, खस बिदगी आखरेके येरे कई बेबो चलिया पकड़के अलसे दूना पाटे से मेरी पाया को तरद खना को सावत्री कहीं इस दिल की धड़कन को बहुत रोकिया लेकिन रुकती को ना जिस परकार से मकड़ी जाल बुन्या करती है उसी परकार से ये दर्द उपर से नीचे तक मेरी काया में फैल चुक्या है आज कहीं नारद वाली बात कहीं सत्य तो नहीं होने जा रही है महराज आप चिंता मत करो मैं आपको समझाते हूं मेरी बात को समझने की कोशिश करो और सुनिये मेरी बात और बड़े भाई राजिंदर छिलर जी पूर परदान हरियाना जनविकास मंच और भाई असोक मलिक जी का बार बार धनिवाद कई सो रुपे पहले दिये हैं और सो रुपे से फिर मान सम्मान करते हैं अधरनी बड़े भाई श्री परकास सोलंकी जी और उनकी पूरी टीम की तरफ शे भी सम्मान किया गया बहुत बहुत भाद धनिवाद हेर जान गई में गड़ी महुरता जान गई में गड़ी महुरता बिस दिन जगडे गंदे ने हे परमेश्वर सबर दिये मेरे सास ससुर अंधे ने मेरे पिना ग्यान कौने काट से कैसे जनम मरण के भने ने मेरे पती ने काम करया से वचना के बंधे ने वचना के बंधे ने हे र छोड़ पियाई से दंदे ने रे छोड़ पियाई से दंदे ने लगणी ने काट से ओ नरकाया में दरत घना मेरे हिर देने चाट से लेकिन तुम जो कहाई है साबतरी मेरे जाने के बाद मेरे मांत पिता का इस दुनिया में कोई सहारा नहीं है वो दोनों नेत्रहीन हैं उनको दिखाई नहीं देता हे ब्याही पतवर्था के बाने को लजित मत कर देना अपने धरम प्याडि रहना क्योंकि चरित्रवान व्यक्तियों की दुनिया में पूजा हुया करती है और जो चरित्रहीन हुया करते हैं सबसे पहले वो लकड़ी काटना बंद कर दीजिए मुझे लगता है आपके अंदर ठकान बहुत जादा हो गई है इसलिए आप घबराए हुए हो अच्छा? हाँ ये रसा बत्री पे तेरे कहता सा बत्री में तरे कहता अरब भरसा दूर धरूंगा सिर में कोई भाले से मारे चकर चड़ा गिरूंगा ये रख खोटा कर में बन्या मेरे तरे जीऊ नहीं मरूंगा मेरी काया मैं तरत घणा में उसका दद भरूंगा अरब लकड़ी काट नीरे बंद करूंगा अरब लकड़ी काट नीरे बंद करूंगा अरचो तू रोग नाटे से अरब लकड़ी काया में तरत घणा में गिर देने चाटने से गिर देने चाटने से करें ना सके हम प्यार का सोधा कीमत ही कुछ ऐसी थी कर ना सके हम प्यार का सोधा कीमत ही कुछ ऐसी थी बड़े भाई यादर निये श्री राजिंदर छिलर जी पूर परदान हरियाना जनविकास मंच और भाई असोक मलिक जी एक बार फिर से शो रुपी से मान सम्मान करते हैं धहनिवाद और बहुत यादर निये पितातुल चौदरी इस्वर सिंग मान साहब उनकी तरब से भी पहले भी मुझे पान सो रुपे दिये गए थे और फिर से पान सो रुपे दिये गए और जिन साथियों का नाम नहीं बोल पाया उनको हिर्देश बहुत बहुत धेनी बात आईए एर लखमी चंद सत्गुरु से वाकर ती मारा गट बहुजा बरत बहुजा सुद्धया तुमार है इसा को सुक्रम का खल बोजा सुक्रम का खल बोजा धेर एब शबाब घमंड मनुष्का हीना बने के खोजा धर खोजा गोड्या में अर्य गोड्या में सिरदरों पती में हवा करूं तु सोजा जै इसी सती हो पती जती के इसी सती हो पती जती के कती दुख बातने से मेरिकाया में दरत घणा मेरे हिर देने चाटे से मेरे सामतरी मेरा हाथ पकड़ ले सामतरी मेरा हाथ पकड़ ले कोई पाच्छे ने डाटे से मेरिकाया में दरत घणा मेरे हिर देने चाटे से मेरे हिर देने चाटे से पर दरत घणा मेरे मेरे बुजर्ग बेनो जुवन सा थी मंच मे पस्ति शभी कलाकार संगीत कार हमारे साण माश जी और यहां पे आयोज भी अथिति गन और मौर मुझ्जिक कंपणी के केमरा मेरे नादर्नी आरविंद जी और ससी जी यहां पे आयोज भी अथिति गन सभी को इस दीपा चोदर की तरब से और आप सभी को हर्याना दिवस की डेल सारी आर्दिक शुप कामनाई देते हैं और आइए धन्यवाद करती हूं आदरनिये राजेस मोर जी का मौर म्यूजिक कमपनी का कि जिनों ने हम नाचीस कलाकारों को आप सभी महांस रोता हो कि बीच में कुछ कहने वे कुछ सुनाने का मौका दिया आईए नंबर मंच के मादम से मेरा भी पड़ा दो रागनी आप सभी के बीच में रखूंगी पहली रागनी देश बक्ति और दूसरी रागनी हमारे मोर अंकल जी ने दे रखिया वो गानी है ता आईए पहली रागनी वहां से रखूंगी कि कुछ लोग कहते क कि इस देश में आजादी ऐसे ही आगई लेकिन प्रेमिस रोता हो इस देश में आजादी लाने के लिए किसी वरत का सुहाग नहीं रहा किसी मा का बेटा नहीं रहा किसी बहन का भाई नहीं रहा साथ लाग बतीस जार शैसी नोजवानों ने बलितान दिया जब जाके देश में आजादी आई ऐसे ही आजादी नहीं आई पूरा हंगा लगा के सुनाने की कोशिश करूंगी रागनी का कोई भी शब्द अच्छा लगे या कोई भी देश वक्ति शेरो शायरी अच्छी लगे तो तालिया जरूर बजा दिया करो क्योंकि कहते हैं कि हब सब्सक्राइब क से अच्छा कोई नहीं मेरे वतन सी अच्छा कोई नहीं क्या लिखा रागनी के मादम से है रहा कितने वीर चले गए सजना मेरी भारत मां पे मर के है रहे आजादी की लिखी कहाणे कला लहो मेरी भारत मां पे मर के है रहे कितने वीर चले गए सजना भारत मां पे मर के है रहे आजादी की लिखी कहाणी पला पला हो मैं मारे के अला मला हो मैं मारे के और हमारे अंकल जी ने दो सर्वेगा प्रुषकार इस देश भक्ती रागनी पे खुशो कर दियाता है दिल से धनियावाद करती हूं कहा कि कितने वीर चले गए सजनो मेरी भारत मां पे मर के और आजादी की लिखी कहाणी कलम लहू में बर के कहा कि इस देश के वीरों ने ये तो कह दिया कि आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे और सहीतों की कुर्बानी बद नाम नहीं होने देंगे अरे जब तक बची है एक भी बोन गरम लहू की हमारे सिने में जब तक भारत मा की आचल को नीलाम नहीं होने देंगे ये तो कह दिया लेकिन कदम पीछे नहीं है टाया पहली लाइनों में क्या लिखा हो हेर महराणा परताप सिवाची महराणा परताप सिवाची बन में धग के खाए हेर खाए वीर हगी कत जमे धर्म पे तनक तहलडा हेर चलिया लोले रांपाद के यंदर कितने वीर खापाए खापाए चोरागर और फते सिंग दीवारों में दीवारों में दीवारों में हेर उदम सिंगने चाके गोडी हो तम सिंगने चाके गोडी आरी उस्टाय रखे आजादी किलिकी पाणे कला मला हो में भर के मरते इसकी धर्ती मरते इसकी धर्ती मरते इसकी धर्ती इस देश में ऐसी ऐसी वी रांगना हुई ऐसे वीर हुए जिनोंने हस्ते हस्ते देश के लिए प्राण नो च्छावर कर दी किसी शैर ने लिखा कि क्या ये देश उनहीं का है जो युद्व में मर जाते हैं अपना लहू बहाकरटी का सरहद पर कर जाते हैं अरे ऐसा युद्वतन की खत्र सब को लड़ना पड़ता है और संकट की गड़ियों में सब को सेनी को बनना पड़ता है कि घाश फूस की रोटी खाकर राना नहीं लड़े थे क्या बंदा बेरागी केतन पर वो हाथ ही नहीं चड़ेते क्या अरे जहासी की राणी लड़कर रजधानी तुड़वा देती है चहां पना धाय वफादारी में बेटा कटवा देती है ये सारी घटना सूरज की लाली में रख देती है अरे ये भारत देश वो महन देश है जहां हाड़ी रानी सीज काटकर ठाली में रख देती है ऐसे वीर हुए ऐसे विरांगना हुई और इस रागनी पे खुश्यों कर अंपरकस शहरावच जी पांसर अपरिष्कार दैते हैं अंकल जी काते हैं द ल से दिन्हाद करती हुँ जे जे पी के पर देश अत्यक्श भी हैं अंपरकस शहरावच जी काते हैं देट तंवाद हेर पीठ से मांद लिया लड़का जब लड़ी लक्षुमी बाई चंदर शेखर ने देश के अंदर बाणी दो मचाई हर बदन सिंग नेरा हस्ते हस्ते गुल में फाच सिखाई हर भाई हो रहे थे बलीदान देश पे मात पिता और भाई पाद मिता और भाई फेर फेर हिंद में चाल पड़ेरे तोपन बाद लिया सर के ओ आजा तीर किलिपी पहाडी तैल बलो हो अबरे तैल बलो हो अबरे बलो हो अबरे थे पहाड़े बलो हो अबरे थे तैल प्रव वहाड़े महिने पहले की घटना पिलवामा में हमला हुआ हमारे 44 सेनी के अपने सहाधत दे कर गये और यह कह दिया हर इंदुस्थानी के खोड़ घौल उठा यह कह दिया कि ये रहेग़ तरह सपना कभी पुरह नहीं होने देंगे कि ये रहे तो किस्मत के मारा किस्तान कास्मीर हमारा था और हमारा ही रहेगा कास्मीर से दारा 375 पैटिसे को खटाया उसका खात्मा किया कास्मीर को अपना बना लिया अब ये कह दिया कि ये बाग कास्मीर तो हमारा थार हमारा है हमने बना लिया अपना लेकिन अब तेरे लाहोर की बारी है लेकिन जो कत्तारी तुने हमारे साथ किये है उसको हम भूल नहीं सकते कि ना भूलेंगे ना माफ करेंगे कि ना भोलेंगे ना माफ करेंगे ये अब के हमने ठानी है और भारत मा के लालों की कुरबानी विर्थ ना जानी है अरे हमें कसम है भारत मा की क्योंकि हम मा भारती के लाल है हम सभी भारत वासी है कि हमें कसम है भारत मा की हम घर में गुष्के मारेंगे और कास्मीर के तो बात छोड़ पाकिस्तान अब लाहोर में तिरंगा गाड़ेंगे लाहोर में तिरंगा गाड़ेंगे लाहोर में तिरंगा गाड़ेंगे तीसरी डाइनों में किस तरह से कभी ने क्या बताया है रा लाला जी ना लाला जी ने खली सजनों लाल खून की होली नेता जी ने हरा दिये अगरेज बढा के जोली है रा इंकलाब कारा नाम लेडिया मार रहे थे बोली नाज गुरु सुख देव ने आके देश की निंदरा खोली है रा फासी में गए ले तकवीर रहे जान लगा लिया हर के वाजा दी की निखी नहाली तरी बड़ाबला हों में बरे परे हैं तरी बड़ा बला हों में बरे हैं कहा कि लगा दो आग पानी में सरारत हो तो यसी हो और तोड़ दो जुलम के हत्ते बगावत हो तो यसी हो कह दिया कि उनकी कबर पर नहीं एक भी दिया जिनके लहु से जलता था ये चिरागे वतन और जगमगा रही है उनकी हवेलिया जो बेच करके खा गए सहीतो का कफन प्रेमीस रोताओ ऐसे ऐसे जमान हुए जिनों ने ना तो अपने बारे में सोचा ना परिवार के बारे में सोचा सोचा तो सिर्फ इस देश के बारे में सोचा अंतिम लाइनों में क्या तोड़ किया क हेर याने से याने से बच्चे ने खोए सिर्फ अपने पे कोड़े हेरा गोड़े कुछ ले थे मासुम वीरने अंगर जोके घोड़े हेरे जबर फोज थी रा अंगर चोड़ी हिंदुस्तान नी थोड़े घोड़े गांधी जीने बिन हत्यारो मा के बनन तोड़े हेरे रड़ी चंड से तर इस अंदर रड़ी चंड से तर इस अंदर बोरे बांके डरके आजादी की ठी कहारी कलमलो मा बरे के सजनों जब राणी ने राजा को इतना समझाया तो कहां जाता है कि यह होनी होता है कभी तल नहीं है हॉनहार बल्वान बताई है मंत्री ने यह कहा कि रे राजा अभी तो तेरी बहुत उमर बाकि है सारी जिंदगी कैसे कातेगा राणी के मिना क्यों ना दूसरी शादी कर लो राणी तो मर गई लेकिन मंत्री के कहने से राजा कि बुद्धी पे पथर पड़ गए राजा ने दूसरी शादी कर ली और दूसरी शादी तो कर ली घर का कैसा नाश हो गया प्रेमी सजनों किस पिरकार से कभी ने बताया कि जो नई राणी वो लेके आया था वो बाहर से तो बड़ी सुन्दर थी लेकिन अंदर से कैसी थी क्या वर्णन किया है किये होनहार बलवान बखत ने पाई सब की बुद्धी हरनी कि ये होनी कभी नहीं दलती ये जब होती है तो अच्छे अच्छे इंसान की बुद्धी को हर लेती है और राजा की बुद्धी ऐसे हरी कि मंतरी के कहें से बुद्धी को होती हैं दूजी साथ करेली होतहार बलवान बखत ने सब की बुद्धी हर ली अंत्री के पहने से मोगने, तोजी साथी करेली अरो ग्रस्त आस्रम मर्द की गेल्या, एक नार चाहिए, जो नई प्रेरिणा, दे इस्त्री का, इसा प्यार चाहिए तन मन की कहने सचा, एक यार चाहिए से ए जती पुरश संग सती इस्त्री, तावे नार चाहिए से अरे रोज मंत्री के यूँ कहने से रोज मंत्री के यूँ कहने से भूप भी मुद्धी फिरली मंत्री के देडे से भूपने तूची साथी करे ली मंत्री के देडे से भूपने तूची साथी करे ली कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क आर्य मरती बरियां कहगी थी ती महराणी बात डेटी की होण हार में तुद्धी बिगडे राजा रंग से पिती होँआ पौप करस्ता खोल दिया लगी ताली दरंगे पिती पिया गोध का देर भूपने करके आस में पिती ये हरे बरे गुल सन की पूपने हरे बरे गुल सन की पूपने तु बढ़ना भी कर दी मत्ती के चैन पैपो दे तुती साजी करे लिए मत्ती के चैन पूपने तुती साजी करे लिए प्रेमी सजनों जो रानी नई घर में आई थी तीसरी कली में बता दिया है कैसी थी वो और साथ के साथ ये भी बताया कि भाई दुनिया में कभी भी एक बुजर्ग पुद्ध है आदमी को जवान लड़की से भूल के भी शादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि उट और बकरी का कोई मेल नहीं होता हंस और काग की कभी जोड़ी नहीं मिला करती और क्यों नहीं करनी चाहिए बुड़ापे में शादी वो उसका कारण भी इस रागनी में बताया है कभी ने सुनीगा तीसरी कली में अर्य नई पहुका चाद समखड़ा सूरत भोली बाली अर्य छुतनी तन की उजड़ी थिवा उतनी मन की गाली हो हाँ साथ वरस का साथ वरस का उदह राजा रानी उमर की ही गाली अर्य धिन असवार सजैना गोरी जो धरती मेंने हाली अरे पिछली बात तो भोल क्या राजा पिछली बात भोल क्या राजा अर्य ना सिकी हैं मंत्री के कहने से वोप दे दोजी साथी करे ली मंत्री के कहने से वोप दे दोजी साथी करे ली प्रेमिश रोताव लाश्ट कली बच्ची है और इसी कली के अंदर बताया कि क्यों नहीं करनी चाहिए शादी और हाँ उसके साथ एक और बहुत इंपर्टेंट बात बताई है कि दुनिया के अंदर वो कौन से लोग हुआ करते हैं जिनके जुबान से जिनके मुहु से निकली हुई बाते सच्ची हो जाया करती है सुनिएगा लाश्ट कली में क्या बताया कैसे और बहुत ही रागनियों के सौकीन अच्छी रागनियों के शुरता आदनिया मनोच जी उजुआ गउँ से वो 201 रुपे से हमारी अच्छा 1111 एक का जरूर देते हैं मैं अनौर वो पहले भी कई 100 रुपे से सम्मान कर चुके हैं कलाकारों का और फिर से करते हैं बहुत बहुत धनेवाद सुनिए क्या बताया शिरी राम रतन के है हान बुढ़ा पा राम रतन के है हान बुढ़ा पा लाब जवानी हो से है पाद के दिगर के नर्यबंदों की सची हान ती खुत प्याह िस दुनिया ने अर्यचा ब्याह इस दुनिया में हो से अरे जो बुटे समों मेल मिला ले वो कोई जनानी हो से अरे नाते कितने खताग भारो थे भरे भूख मन्यादी कर ली पहले एक रिते रिवाज हुई थी होती थी कि जब भी माता अंगर से निकलते थे तो ढूंगत ब्रगृ दालकर निकलते थे पड़ा करके निकलते थे परता हों ठाओत आधे दे म yeah आए हैं आए यहां का वाला बाकिया वाला सुनी गारा आपने के द्वारा क्या बता दिए इरे की सामान अरथ में लियाए ओन्यू देखड़े चली लूगा आपस में बाती कर रही है कि ऐसे भाती पहले कभी नी देखे और पला ठाके वाते दिखड़ लगी और पला ठाके वाते खड़ लगी एक आई मोटे दिये दिखाई और के सामान अरथ में लाए देखड़ चली लूगा आई और के सामान अरथ में लाए देखड़ लूगा आई पहली बात के अंदर बता दिया सिरसागण के जितने भी बच्चे थे बुटे बुजूर्ग थे सभी ये देख रहें ये भाती आगे भात भरने के लिए पहली बात में सुनेगा क्या दा दिया तेरा बाड़क पुठे और गावरू चोगर देके फीरेगे कोलक पुठे और गावरू शो तिल ने कभी रोएगे कहले कैले चिरू रुकके मारे भई माह मरेगे गेल गेल नो रूप के मारें आमा हम मारेंगे केसान अर्थ मैं लाया ते खड़ चली लुगाई के लाया ते खड़ चली लुगाई शोतों कहते हैं कि पणी के चहरे पर लाखों निशार होते हैं और जब बनके विगड़ जाती है तो दुश्मन हजार होते हैं जब समय था तो नरसी जी की पूछ की जाती थी लेकिन आज उसी नरसी सेट को लोग कहते हैं ये तो बापा जी हैं भात में क्या भरेंगे सुबह को खाले तो शाम का बरोसा नहीं तो भात में क्या देंगे दूसरी भात में सुड़ेगा क्या बदा देंगे केरती खें गोरी गोरी काबडी सार्याने मूड मुडाए तुमबे और एक तारे वे नई चीज भात में लियाए किसे भाती ना किसे कराए किसे भाती ना किसे कराए और आपस में बतराई किसे भात में लियाए के खने चली मुगाई किसे भात में लियाए के कने चली मुगाई किसे भात में लियाए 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 मनसा सेट को भी अकल नहीं है ना जाने कैसे रिलेड़िफ की या रिष्टा कर दिया उसको भी अकल नहीं आई कि साथ साल दे लिए टाट में तने अकलना आई और लाज सरम ने के लिए गया करीम मोट यांते है असलाई आए इस रागणी पर खुश हो करके आदेनिये ओम प्रकाश उड़ाजी जो पहले भी कही सो रुपे कम रिश्कार दे चुके है ग्यारे सुर रुपे इस रागणी पर दे रहे हैं ओम प्रकाश उड़ाजी फ्रोम गुड़गाओं उनका भी तेह दे से धनिवाद आए तिसरी बात में सुनेगा प्रकाश उड़ाज पर दिवाडा इसका घर फूड़ के खालिया निकड़ा पर दिवाडा इसका लड़ के खालिया और पन सामल का भी ओड़ ओलिया अनसा मल का ओड़ आलिया तरिक्या दे अस्ल नाई के जामान अर्थ मैं लाए ते कड़ चली लुबाई अंतिम बात में बता दिया कि कुछ माताओं के आदत होती है कि वो चुगली करें बिना मान नहीं सकती तीन चार चुगली करती है और दोड के हरनंदी के पास जाती है और कहती है हरनंदी कि हरनंदी हरनंदी तेरे बाप ने कर दिये मोटे चारे और मूड मुडा के आन पड़े वे तो लाल लगो ते बोले तेरे बाप के पास देने के लिए कुछ भी नहीं है अन्तिम तली में सुझीएगा क्या बता रहा है और राम स्वरूप के समझें तेवे पाखंडी और खास करूण की चमक रही थी फर के अरत पे जणंडी भाव करूण के धर के रही थी फर के लाईंडी तिन चारवे मुस्टंडी भर नंदी थोर आई ये समारे अरत मैं लाया देखने चली लुगाई ये समारे अरत मैं देखने चली लुगाई ये समारे अरत मैं देखने चली लुगाई कि जब वो चंद्रगुप्त उस धरमालती के साथ में शादी कर लेता है और टापू में सोता हुआ धरमालती को छोड़ाता है किस प्रकार से धरमालती उस चंद्रगुप्त को ढूंड़ती हुए दिल्ली के अंदर आ जाती है और कैसे अवाज लगाती है क्या किने लगी सुनेगा रागनी के वाजम से हेर जाहाज के मबैंध से थानी वात आई दिल्ली में फिरू तो पितिसले रागनी का आई दिल्ली में जहाँ जेगे माँ मैं देशनाने आई दिल में फिरो तो ती जे लेड़े पाँ आई दिल लिने जहाँ जेगे माँ मैं देशनाने बता दिया कि जहाँ जुके माँ बैट से ठाणी आई दिली में और फिरो तोबती मिले लनत का भाई दिली में मन में आसा थी कि सायद दिली के अंदर मुझे मेरा पती वापस मिल जाए किस तरकार से रोती भी लगती वो ध्रम मालती क्या किने लगे सुनेगा एर सो में तीन छोड़ दिगर क्या सो में तीन छोड़ दिगर क्या यो दुख दूना से जितना प्यार मने तेरे ते पियातने क्यों आसे देतने क्यों आसे तेरे तेरी शान का मेरे काल जे लिख्या दमूना से चकत बसाया बसे राम का तेरे मिन सुना से तेरे विनके यारी है असनाई दिल्ली में सब अप अपने मात लवें के लोगाई दिल्ली में जा देके माँ मैं सब अपने माई दिल्ली में दिल्ली में जा देके माँ मैं सब अपने माई आज़े जिस्टुशने विर्श्रागनी पर पूरोश्कार दिया तहे बार-बार धनेवाद करती हमं और हमारे अंकल जीवी जो अपना अश्रवाद और प्यार देते हैं और सौर पीका प्रुषकार दे रहे हैं बहुत-बहुत तहे दिल से बार-बार धनेवाद आए दूसरी कली के माध्यम से नियों कहने लगी कि आखिर मुझसे कोई गलती हो गई थी तो मुझे बताना चीये ऐसे मुझे अखेला छोड़ करके नहीं जाना था दूसरी कली में क्या केने लगी सब्येगा कितने लुक्रिया होते आचा ये होली जो हांसी तेरी थी जुक जुक के न करूंगी आरता क्योंकी दासी तेरी थी सब तूम ठेकरी धन्माया सप्यनासी तेरी थी सन दिली में तो हूंगी क्योंकी दलासी तेरी थी मन फेर दुवारा दरसन दे अन्या आई दिल्ली में मैं तणब तणब कह मरूँ वो तणख लो आई दिल्ली में जाजे के मं फेर दुवारी आई दिल्ली में फिरन को होगी मिले रहा आई दिल्ली में आई दिल्ली में और सो सो रुपी से और मान समान किया और नाम लिख रहे हैं तह दिल से बार-बार धन्यवाद करते हैं तीसरी कली के माध्यम से न्यू आसा करने लगी वो धरम मालती की शायद दिल्ली के अंदर मुझे मेरा पती मिल जाए इसलिए दिल्ली के अंदर आ जाती है और तोने लग तीसरी कली में फेरो गाचर मेरा फेरो गाचर मेरा तेरा लागी आँठ लखावन में दुख पाग्या त्यार मेरा पने आपड तक्टो हो लिँगी हक से इतना और मेरा इतना और मेरा कोई सुनती होते आयोत्रिया सुनती होते मत आयोत्रिया तेरा जाई दिल्ली में तेरे कारण आपे ठोतरे आई दिल्ली में रहे जाजे के माँ बैंसे धनानी आई दिल्ली हे इतना जाई दिल्ली में जाजे के माँ बैंसे धनानी कर दो चुआ कर दो दूग्टे। कर दिया कि आपने मेरे साथ में शादी की थी जनम जनम साथ निभाने का वादा किया था लेकिन आपने कोई भी वादा पूरा नहीं किया और आपकी खातिर मैंने कैसा वेश धारण कर लिया आये अंतिम कली के माध्यम से क्या किरने लगे मेरा लख्मी चंगने में जी थी मैं जिब भरते चाली लंकर काट जा हजिके इतने मैं भर वाली तुहां पुड़िया लाते दर्ग्या ओ दिल्ली के दिल वाली साच माच मोपाया चीक ना तेरा पेट पढ़्या खानी मन मांग सिन्दूर हचा के रा मांग सिन्दूर बता के रा के रा माई दिल्ली में तेरे राज घाट पे आचे हैं धूनी का रा मां कि रा का पेट दिल्ली में तेरे रा ग्राओ हगी प्रियाने के बड़े बिद्वान कभी की कलम से लिखियोंड ये बात आपके बीच में रख रहा हूं अभी तक आपने सुन्या अक माने जोर जुलम करते हुए जो एक राजा था बहुत बड़ा राजा था केते न तिरिया हट बाल हट भोडा हट बस एक ही बात दिलो दिमाग में घाव कर गई गोपी गोपी चन की जो मा थी मेना वंती भूप भरत्री की बहांड थी और भरत्री को न्यूबूज लिया कि जोग क्यों लिया है और उसके मुह से एक औरत को समझाने के लिए बात निकल गई कि मैं जोग लेके अमर हो गया बस यही बात लिखके रख ली और प्रैमी सजनों फिर आगे नहीं शुन्या अपने बेटे को अमर करान के चक्कर में एक राजा को जोगी बनाना कहीं तक भी ठीक नहीं था उचित नहीं था भाई राम किशन जी का हिरदेश धनिवाद मेरे महरवानों जब मां के सामने अपना तरक रख्या और मां नहीं मानी तो बस रागनी में शुनिया गोपी चंद्यू के लगयरी मां मैं तरह आग्याकारी बेटा हू अगर एक राजा अगर अपनी परजा को सुक्षान्ती में रखे उसे भगवान का भजन करण की भी जरूरत कोई ना वहा तो न्यूए पार तर जाया करें आईए किस परकार से अपनी मा मेना वंती को समझाते हुए गोपी चंद्यू के बोल्या शुनिया गा हो मेरी मात रहान दे मत ना जो के दिवा वे मेरी बात रहानी हो मेरी मात रहाने दे मेरी मत पहना जो के दिवा वे मेरी मात रहाने दे हो मेरी मात रहाने दे हो मेरी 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 मात रहान दे जो मैं सादू बन जांगाते मिट जागी त्यरी आगत पे सादू आले दुखमाता में क्यों कर यूगाया पैधेले सादू आले दुखमाता में क्यों कर यूगाया पैधेले मनें जो हे रहाने थे मत मांगे तू के खुमा वे मेरी बाते रहाने थे मत मत मांगे तू के खुमा वे मेरी बाते रहाने थे पंडि जीयों ने जो दूसरी बात पताई है सजनों वर न्यू कया है भाहिरे लोगों अगर करम अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है आदमी की पंडित मांगे राम न्यू लिखर क्या है अक गुण का प्यारा हो से मानस चाम का कोईना साम अच्छा हो इससे कोई मतलब नहीं गुण होना चाइए करम अच्छा होना चाइए दूसरी कली में यू कहने लिए वाला कैसे आदम कीत्रानेना राज नहीं सजय का चेरी राज बीना कोई चारेना बिना राज नहीं इजत जग में, बिना राज कोई माने ना बिना राज नहीं इजत जग में, बिना राज कोई जाने ना हूँ मेरी ओड़े ध्यानी ते मत रिशता तो देपनावे तेरी बाते रहने दे तेरी मत नाचो गेत बावे तेरी बाते रहने दे तेरी बाते रहने दे तेरी बाते रहनी तेरी बाते देरी बाते रहने और यू कहने लगे आरी मा बड़े बड़े लोग इस धर्ती पे आए जाना पड़या अमर कोई नहीं हुया कौण कौण किस किस का जिकरपंडी जी नहीं किया कैसे कुम्ब करण हिरना कुसरावड चरासंद और सिसू अर्जुन थे एरी फीम युदिस्टिर अर्जुन थे एरी फीम युदिस्टिर थे अर्जुन धल थे उनको भी मा खागा पाले गेते पाए तेरी माती रहानी थे तेरी माती रहानी थे हुए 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 काली में पंडिजी ने लिखा देखेड road वो सला में दान करना घरीब की बेटी के भ्या में दान करना पंडिजी ने सब से स्रेष्ट तमदान बताया पर सरोथा एक बाक जोड़ते हुए अपनी रागणी को पूरा करता हूं लेकिन दिल नहीं है भाई सहब आज पहली मर्तवा मैं भी कम से कम दसों बार हर्याना दिवस पे आपके बीच माया हूँ इतना बड़िया मंच इतना बड़िया टेंट इतनी बड़िया ब्यवस्था मौर म्यूजिक कमपनी ने सबसे बड़ी बात यह है बुझ उनको बात अच्छी लगे तो ताली फिर बजाना एक पैसे का चंदा नहीं करिया है सारा का सारा खर्चा हर्याना दिवस और आपके लिए बाई राजेस मौर जी ने अपने दम पे ये पैसा खर्च करके आपका कर वाया है और यह जो प्रोग्राम है यह आज इसके बाद एक रागनी कांगा हर्याना दिवस की में इसलिए लेट आया था यहां बैठके बनाई प्रेमियों समसे बड़ी बात यह उनके पिता जी बैठे हैं आज उस पिता को अपने पुत्र पर कितना घर्ब होगा जिसने है ऐसा धर्मिक मार्मिक प्रोग्राम करो एक भी असलील सब्द नहीं होगे दादा जी अभी तक योई कल्चर है अपने हर्याने का एक और और मूर म्यूजिक कमपणी के लिए तालिया और अंतिम कड़ी शुनिए अरे पेश चालती कोना मता समचीर तोप बंदूक सभी छोड़े तीर तले मारा दे मंदर किले मंदर किले कोट कड़ मस्चित है तोप बंदर किले कोट कड़ मस्चित है तोप बंदर किले कोट कड़ मस्चित है मने तुहे जाने ते मने तुहे ताहने ते तन चकलना थे समझावे तेरी माते रहने ते कि जब नेताजी सुपाश्यंदर बोस विदेश जा रहें थे तो रास्ता रोकर बाबी खड़ी हो गई अर्ट कि कहा जा रहे हो नेटा जी सुभा श्रबोस बोले कि वाबी विदेश जा रहूं कि देवर जी वहां से मेरे लिए एक समान ले कराना कि क्या समान भाबी कि मेरे लिए सुन्दर सी अच्छी सी रंगी साड़ी ले कराना नेता जी नियू के अनलागे बाबी अमारे देश में भी बहुत सुन्दर साड़ी मिल सकती है तो नियू के ने लगी देवर जी जैसी साड़ी मैं बताऊंगी जैसी साड़ी मैं मंगाना चाहती हूँ ऐसी साड़ी तुम लेकर आना किस किस के फोटो उस साड़ी पे होने चाहिए कैसा नक्सा उस साड़ी पे होना चाहिए क्या लिखा सुनते हैं रागनी है और न्यों केने लगी बाबी बोस इसी साड़ी लिया दे हो जिसकी चमा के निराडी बोस इसी सारी लिया दे हो जिसकी चमा के निराडी बोस इसी सारी लिये हो जिसकी चमा के निराडी हो जिसकी चांगा के निरारी पोश यसी सारी लियाने हो जिसकी दामा के निरारी फिर सारी उम्पर फोटों में भारत के सभी आ रिये हो रिशी दयानन्द तिलक गोखले स्वामी संक्राचारी ये हो गवर्मेंट हा उस दिल्ली में राजगोपलाचारी ये हो गवर्मेंट हा उस दिल्ली में राजगोपलाचारी ये हो ये रक्षमंतरी बारत कारे रक्षमंतरी बारत कारे मलु देव सिंग सरदार भी हो राजेंदर परशाद पटेल गौन्धी वीर जवार भी हो हस्ते हस्ते दिक्के हस्ते हस्ते जेलो यंदर पड़ने कोड तयार भी हो हस्ते हस्ते ये से वेले पड़ने कोड तयार भी हो पाणी पहुच्छाए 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 हो जिसकी चमाते निराई हो जिसकी चमाते निराई हो जिसकी चमाते निराई हो प्रिमिस्त रोताओं कि इस भारत की अंदर दो शेर ऐसे हुए जिनोंने विदेश में जाके डंका बजाया पहला सेर तो वह हुआ बीर हरुमान जी जिनोंने सिंटा माता के कारल लंका में जाके डंका बजाया था और द्यूसरा वीर वो उधम सिंग हुआ जिसने लंदन में जाके अपने बाप का मोद का बदला लेने के लिए डायर को गोली से मार दिया ऐसे ऐसे वीर हुए देवर जी जो मेरी साड़ी का दूसरा पल्ला होगा उस दूसरे पल्ले पर किस-किस के फोटू होने चाहिए क्या है बता या खेर चंदर शेखर आजाद बगत सिंग रास भी और भॉस भी लाला राज पतर आये लाहोर में पिठते हुए निर्दोस भी राज गुरू सुख दे वैविस मिल मरते हुए मैं जोस भी हो ये जलिया वाले बाग का जलसा जलिया वाले बाग का जलसा दायर फायर करता हो बारत का बदला लेने को लंदन में सेर पिचरता हो उदम सिंग की उदम सिंग की गोली ते लंदन में डायर मरता हो उदम सिंग की गोली ते लंदन में डायर मरता हो विला दे ओ जिसकी चमार के दिवारी कहां कि समन से अच्छा कोई नहीं और इस गगन सी अच्छा कोई नहीं सच बुझो तो मेरे दोस्तो मेरे वतन सी अच्छा कोई नहीं अरे यह वह देस है जिनों में देस में हस्ते हस्ते वीरों ने अपने प्राण नोच्छावर कर दिये इस देस के लिए कहा कि देवर जी इस भारत देश में ऐसे ऐसे पुरुष भी हुए हैं जिनोंने ऐसे ऐसा दान किया है ना तो शायद किसी ने किया और ना ही शायद कोई आगे ऐसा दान कर सकता उनकी फोटना भी साड़ी के तीसरे पल्ले पर होनी चाहिए क्या कह लागी बला हर राम और लक्ष्मन राज छोड़ के बन में दके ठाते हो हरी शंद्र भी सत के कारण कासी में दिक जाते हो जद देव पवार काट के गरदन दान में सुष्ण आते हो राजा मोर धज चीर के लड़का राजा मोर धज चीर के लड़का किर सनका से रजी माते हो हिर ना कुस पहला तबक्त को लाल खंब पकडा आते हो राजा बोजी और विक्रमा दीत्य परोचागा तसको मेटाते दिन आजादी कहो अखोचा मी लेके तिवाई पेशिचे ये साडी नादे हो जिसकी चमक निलारी साडी नादे हो जिसकी चमक निलारी और इस देश बक्ती रागनी पेखुशों का राधर निया मनोज कुमार जी उजुवा से दोसो एक रूपे का मान सम्मान करते हैं आशिरवाद देते हैं एक बर जोड़दार तालिया प्रेमी सुरुताओं अंतिम राइनो मैंनियों के अनलागी देवर जो मेरी साड़ी का चोथा पल्ला होगा जिसका मैं घूंगट करके चालूंगी उस पल्ले पर तेरी भी फोटो होनी चाहिए लेकिन तेरी फोटो कौन सी किस जंगा की होनी चाहिए कौन सी पोजिशन की होनी चाहिए के कैनलागी बाभी हेरे रामायन राख रामायन महाभारत गिता दार में को इतिहासी हो आजादी दिखे आजादी आती दिखे और गुल्ला में को इतिए लाल किले पे अगली राइन अच्छी लगे तो सभी की तालिया चाहूंगी हेरे लाल किले पे लाल किले पे तरंगा जंडा और समी खड़ सुभास दिए लाल किले पे तरंगा जंडा सरदार सिंग तू धान के है गुरू प्रत्वी सिंग उमंग में हो मजदूर किसानों का सेवक सर छोटू राम भी संग में हो बारत का दिखे बारत का बच्चा बच्चा फिरा आजादी के रख में हो तेरे साख रोद के रख से मैं सबाँ जब तिखे हाड़ी पाड़ी बोसे असे शाड़ी राड़ी हो जाड़ी लादे हो जिस्की चला करने राएं जाड़ी लादे हो जिस्की चला करने राएं पांच पोस्ट मिली हैं भै फोजी में एर्शिंग कहलो जाट में एर्शिंग कहलो कवी में एर्शिंग कहलो सहीद में एर्शिंग कहलो और चोदरी में एर्शिंग कहलो पांच तक में जिनको मिले है ऐसी दिवंगत आत्मा ऐसे करांतिकारी कवी जांट महर सिंग के लिए एक बर जोरदार ताली जरूर मनती है जोरदार ताली उन्ही की कलम से लिखी हुई एक रागने आपके बीच में रखोँगा उनका सबसे सरुस्रेष्ट किष्या हुआ अंजना पवन मेहरब Whereas उस मौक्य की बात है जब महराज पवन की साथी अंजना के साथ में हो जाती है और जब वो चितरसली का समय आया तो अंजना अपनी सारी सखी सहिलियों के बीच में पवन भूप को लेकर गई ऐसा हमने सुनया है कि पवन भूप जो महराज पवन थे वो रंग के थोड़े सामड़े थे काड़े थे अब वो जो अंजना की सखी सहिलिया है अंजना की जो सखी सहिलिया है वो ताना मारने लग जाती है अंजना थोड़े बहुत सरम आई तन है अरे इसे उंडे के गैल साथी कर ली इसे काड़े के साथ में साथी कर ली तेरी रिष्की क्योंकर पार पड़ेगी तू एक राजा की लड़की है अर तेरा परियों जैसा सरीर है परियों जैसी तेरी शकल है शूरत है और इस काड़े के साथ मतना साथी कर ली क्योंकर पार पड़ेगी अब जब वो सखी सहिलिया ताना मार री थी तो नू समझ लेँ पवन भूप का गोड़ी इसी लाग गे थी ले बैट डोड़ा लेकर चल दिए जब डोड़ा रास्ते में पहुच्या माराज पवन डोड़े को रुखा लेते हैं बैट डोड़ा रोग लो अर उस अंजना नतार के मेरे दोरे लेकाओ अब अंजना को बुलाए जाता है अंजना आकर पुछने लगी कि लेकिन जम वो तान्ना मार रही थी तो तू भी बड़े मजे ले रही थी और इब तेरे साथ में क्ये बढ़ेगा किस प्रकार से तान्ना मारता हुआ महराजपवन अपना सारा दरत बया करता है सुदिए दादा महर सिंग ने किस प्रकार से लिखा है क्या बता है नूब बोल्यार कुता मारे अर वो पने जारा रोया अर आज वह एर कहाणी एर पने गी नुबलर कुता मार बढ़ जारा रोया वह कहाणी बढ़ गी अर मन नूब बताते अर मैं काला तू रबू युँआ तू बोल्यार कुता मारे अर वो पने जारा रोया वह कहाणी बढ़ गी नूब बताते अर वो पने जारा वह कहाणी बढ़ गी नूब बताते लिखा है नुबलर कुता मार बढ़ जारा रोया वह कहाणी बढ़ गी अर मैं काला तू बूरी थी फिर क्यों कराणी बढ़ गी मननू बता दे मैं तो काला था मैं तो मुंडा था पर तेरे कहल तो साथी करी तेरा तो कमेंट तोड़या और आज तेरे साथ मैं क्ये बढ़ गी पहले नंबर में माहराज पवन क्योंकि वो तो एक राजा था एक राजा क्योंकि दादा लख्मी चंद ने लिख्या है बई राजा पत्थर डाल परफ की कदे गड़या नहीं करते और खरे आदमी मूँ पर के दे टड़या नहीं करते पहले नंबर में महराज पवन उस्राणी अंजना को किस प्रकार से दमकाता है ये लिख दिया एर सारे खोट सारे खोट मेरे में कड़ने एर जिन्द की भरबी बुलनो नाईसा चात चाती में घा कर्यातने और जिद्धी भरबी दुल्वगा चाती में घा कर्यातने आज तेरी बुली के गारण तेरे तेरी बुली के पारण तेरे मारी खेच्चा तानी उपने की पापाला दोरी थियाद योकर राणी बने की योकर राणी बने की कि राणी बने की बने की योकर राणी बने की घात्त Catal sec पींधी इंच लेकिन जो सुनने वाड़े होते हैं बाई उनमें भी फरक वे अगर ग्यान और बे ग्यान का दूसरे नमबर पसुनना फोजी मेहर सिंग ने कितनी सुन्दर बात लिखी और वो माराज पवन रहनी अंदना दख्ये कहने लगया क्या लिख दिया प्रम आदनि खजान प्रधान जी कि बारा के प्रधान आदनि खजान झी की हमारे बीच ने कम पुच्चे हैं अब शॉखत्त है और मैं चाहँ मोड़ जोर दार तालियों आप उनका स्वागत करेंगे अया जोर दार तालिया किसान यूनियन मोर्चा के अध्यक्स प्रमाधनिय बिरेंद्र डागर जी हमारे बीच हम पोचे हैं हम डागर शाब का इस मंच के माध्यम से बहुत भूत अभार वैक्त करते हैं धनेवाद करते हैं और हमारे परधान जी उनका भी हम स्वागत करते हैं दक्षणी दिल्ली के उप महापोर प्रमाधनिय श्री संपाल मलिक जी हमारे बीच हम पोचे हैं उनका भी हम यहां इस मंच के माध्यम से स्वागत करते हैं धनेवाद करते हैं दूसरे नंबर पर सुरना भाई वह महराज पवन राणी अर्जनात भणा क्ये कहने लगया क्या वता है एर मन की सची मन की सची मन में रहेगी या तेरी बात अतु हुड़ी तूप्या की टाले घर देती जर पैज परन की पूरी तन रूप उसन का कमन कर्या तेरी अकल की कमसूरी एर तेर लेखे तुनिया काडी रदू आपे मबूरी तन तेरी जोट का पती मिल्याना तेरी जोट का पती मिल्याना रतू इशीश ठानी बन गी इर बैका रातू बूरी थी राध्र तो कररानी बन गी रै तुन कररानी बने बने वह महराज पवन कहने लगया राजना तने थोड़ी बहुत तो स्रमानी चाहिए तने नू सोचना चेहिए कि तेरी साथी एक राजा के साथ में होई है तने एक राजा का बिलकुल भी खोप नहीं तुझे यह नहीं पता कि कितना बड़ा साम्राज्य है मैं कितने बड़े वाकरी लेकिन इब तेरे साथ में के बनेगी के कहने लिए प्राण का धिलु तेरे प्राण का धिलु थालई सारे उठेसे मिरे तन के मां त्री पॉली का तीर लिकर गया आर पार मिरे तन के मां उस द्रोपत ने पही अली मारी राजा तुरियोदन के मां जोदाशाल पांड वोगा गुणबा रभिरे वटकते वनकेमा एर जोदाशाल वटकते वनकेमा उर एक बुल्ली के कारण तैरए एक बुल्ली के कारण तैरए वतपके खाणी पनकी एरंबार बारा जोडी भियांजा योगर रहाणी मनकी उखर रहाणी मनकी दक्षणी दिल्ली के उप महापोर एड़ोकेट सत्पाल मलिक जी पांसोर फैसे आसिरवाद देते हैं मलिक साव का बहुत बहुत धन्यवाद है वो राणी अंजना हाथ जोड़ का कहने लगी कि महाराज जो बाते बीट गई जो बाते हो चुकी हुए उनमें मेरा कोई कसूर नहीं है मेरी सखी सहीलियों ने जो तन्ना मार्या उसमें मेरा तो दोस्त नहीं है लेकिन वो महाराज पावन उसका तो छो उठ रहा था नुबला राणी ना तन्ने मेरे साथ में करी उसका बदला लिया कि तह बदला तो लिऊंगा और तेरे साथ में के बनेगी क्या कहते हैं आखरी नमबर पे चोथी बात में के दर साया एर पवन पूपका पवन पूपका हुपक मैशा तन्हें मिलज्या में हल दूआ कने रे दोड़ा पाणा पास हाथ में उड़ा का गरे का कने इबदीर मर्द का नेल खतम हुआ कितकी रई हिस्वा कने एर बिनापती नुहे जांगे तेरे सुखे समने भकने एर बिनापती नुहे जांगे तेरे समन भागे तेरे मिहर सिंग का तोस नहीं रहे मिहर सिंग का तोस नहीं तेरी पुसमन पानी वनगी रहे मैं कालाओ दूरी थी आद दुकर रानी वनगी रहे मैं कालाओ दूरी थी आद दुकर रानी वनगी रहे मंच से हम सभी टीम मेंबर को हमारे नीलम कृष्ण पहलवान जी ने इतने सारे मैसेज हमारे इस ग्रूप को दिये हैं तो एक बार उनके अभीन अंदर में जोर दार तालिया होनी चाहिए जो हम छोड़ी छोड़ी बच्चों का होसला उफजाई कर रहे हैं और आईएगा एक रागणी शोताओ उस समय की गोपी चंद के किसे से ये रागणी होगी कि जिस समय गोपी चंद अपनी मा मेरावन्ति के कहने से जोकी वेश्धारन कर लेते हैं क्यूकि मा मेरावन्ति चाहती थी वेटा कहीं ऐसा नहों तेरी मिटी की काया मिटी मैं मिल जाए मैं तेरी काया को अमर होते हुए देखना चाहती हूं गोपी चन ने जोग तो ले लिया और अपनी बेहन चंद्रावल के यहां जाकर के अलग जगा दिया अलग जगाया तो चंद्रावल अपनी बांडी के बताने पर की कोई द्वार पर बाबा जी आये हुए हैं आपको अपना भाई के बता रही है दोड़े दोड़े गई चंद्रावल और जैसे ही चंद्रावल को गोपी चन ने देखा तो कहा बहन मैं तेरा भाई हूँ और मैंने मां के कहने पर जोकी बाण धारन कर लिया जैसे ही चंद्रावल ने सुना तो कहने लगी अरे बापा जी कैसे बाते कर रहे हो तुम मेरे भाई नहीं हो सकते अरे मेरा बाई तो राजपार्ट समाड़ता है तुम क्या जाड़ो कि राजपार्ट क्या होता है और एक भाई और बहन का प्यार क्या होता है क्या बापाजी को कहती है बाकिया वाला सुनी है रागणी कि दरा क्या विद्धम मांग मांग के पेट भरो थारा ठीक गुजारा हो से अरे आप एक दूसरे के दर्वाजे पे जाके विख्षा मांग के आपको क्या बता इधम मांग मांग के पेट भरो वो थारा ठीक गुजारा हो से अरे के बेरा तुम में महण वाई कितना प्यार हो से अरे के बेरा तुम मांग मांग के पेट भरो वो थारा ठीक गुजारा हो से के बेरा तुम में महण वाई कितना प्यार हो से के बेरा तुम में महण वाई कितना प्यार हो यो कहने लगी चंद्रावल मैं नहीं मानती कि तुम मेरा भाई है अरे मेरा भाई तो न्यारा ही रुत्वा है मेरे भाई का पहली बात में एक बाण और भाई का रिष्टा कैसा होता है क्या वजा दिया स्वाई का एरे पाँच सात दिन भेची जा इरे माच सात दिन भेची जा जब भी हम खिलावा उसे कम बोले और शर्मावे क्योंकि सुक्षम बोजन खासे कम बोले और शर्मावे सुक्षम बोलन खासे पिर सताव है याद पी हर की पिर सताव है याद पी हर की और लगे कुटुम के रासे सुक्षे धान हरे हो जा जब भाईले वन जासे परी सुक्षे धान हरे याद पर भाईले वन जासे गर पिट्धा धाल बैठ जाचड में पिट्धा धाल बैठ जाचड में पतलारा क्या रहो से के मेरा खत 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 भाईले वाई कितना प्या रहो से ट्री मेरा खत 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 भाईले वाई कितना प्या रहो से ला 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 variability ला, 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 ला आईएगा इस रागनी पर खुश होकर के आधनिये ओम प्रकाश हुड़ा जी जिन्होंने पहले भी कई सो रुपे का पुरुषकार दिया ओम प्रकाश हुड़ा जी इस्पेशली प्रियंगा के नाम ग्यारे सो रुपे दे रहे हैं दूसरी बात में बता दिया कि जिन बहनों के भाई नहीं होते उन बहनों का ना तो कोई पिहर में सगा होता है ना कोई सासरे में सगा होता है दूसरी बात में सुड़ेगा क्या कहने लगी चंदरावर एर बिन भाईया की बहना के रे बिन भाईया की पहना के रे ओट सगाई को निया रे दान दिय की भिसास ससुरके मान बढाई के रे दान दिय की भिसास सुरके मान बढाई के रे एर अकड पड़ोसन कठी हो जा अकड पड़ोसन कठी हो जा और टड़े लुगाई को निया खन दिया दे के हो गया इस पहु के भाई को ना एक अकड दिया लेके इस पहु के भाई को ना ये रब में ना बोल चीर दे गात ने ये रब में ना बोल चीर दे गात ने पिसा देव दुदा रहों से एक ये बेरा खन भाण न भाई कितना प्या रहे छे ये बेरा खन भाण न भाई कितना प्या रहे छे ये बेरा खन कितना रहे जीराओ इस सभा में जितने भी शोता गण बैठे हैं, सभा के अंदर एक से एक विद्वान शोता यहां बैठे हुए है, और शोताओं बताया जाता है, कि एक बहन के जीवन में सबसे इंपोर्टेंट दो वक्त आते हैं, एक तो रक्षा बंधन का दिन, और दूसरा, जब भी किसी बहन के बच्चे व्याँ शादी योग्य होते हैं, तो हर बहन की ख्वाईश होती है, कि उसका भाई पटड़े पे आकर के टाइम से खड़ा हो जाए, चाहे एक रुपया बात में लाए या लाखों करोणों का भाद भरें, ये बात मैंटर नहीं करती, लिकिन टाइम का पावंध हो टाइम से आजाए, तीसरी बात मैं चंदरावल अपने भाई गोपी चंद के विश्य में जिक्र करती है, और क्या बदा दिया दिज्वाज में केर भाई केसी चीज जगत में, बाई केसी चीज जगत में, और और चीज ना चाहे, तीर सो सो मेर कर्या करती, जब बेटा बेटी व्यावें है, मेरे बाट दिखाके मत ना आये, हेर बाट दिखाके, और न्यारी बैठ बत आवे, और जब तक भाती ना आवे, ना राखुण वेन पावें, जब लग बाती में आवें, राखुण पेट पावें, उड़े बाता में ते, बात लिकड जा, जड़्या भाई चाराओ से, अरके मेरा मानना बाई, जो कितना प्यारा होेचे, पे तेरा मानना बाई, कितना प्यारा होेचे, अब जे मानना प्यारा 다음 बाई, होँ आपने प्यारा होेचे, आ होेचे तूट प्यारा ikke रखु, बाई। फे杜 जाहरा हो दे लाए। वेपने तूढ़ें, झाली कितना बाई। निजए उसा से, थाख हो यसे, बाली आवें, ते एया हमारे मध्य में जो डैली से चलके आये हैं बहुत छोगियों के शोकिन हैं भजनों के भी और जहां भी कथा होती है वहां श्रवण करने के लिए जाते हैं बाई बहुत दूर से रागनी सुनने के लिए चंदीगड से आये हैं डैली में रहते हैं पांसो इक रुपे से आश्रिभात दे रहे हैं बाई का बहुत बोधनेवाद अंतिम कली में सुनेगा चंद्रावल भाई गोपिचन के विश्य में अन्तिम लाइन में क्या बता दिया इर भाई बिनाना सरे जगत में भाई बिनाना सरे जगत में और और चीज बिनाना सरे जगत में घर घर कहती फिर्या करें भाई पर दे सड़िकर जारी और थोड़े दिन में चिठी आवे थोड़े दिन में रचिठी आवे और पड़के पेटा मरे जाओ और वाहे राण कवाया करें जिका माका जाया मरे जाओ सिरी नेवी ततियों प्यार बहने का शिरते पी ततियों प्यार बहने का यह बेरा थंबहन बाई कितना प्यार बहने का शिरते पेट भरो हम बाग माग देत वरो शारा ठीम घुट्यार होसे तेवेरा हम बाइन बाई कितना प्यारा होसे है कितना प्यारा होसे ऐ अपसे भीकी बीच में पिंगला और भॉत्री को एक अमर फल दिया था और भूप भॉत्री अपने से ज़्यादा अपनी राणी पिंगला को प्रेम करते थे भूप भरदनी ने उस फल को नहीं खाया अपनी पत्मी पिंगला को जाकर के वो अमर फल दे दिया शोताओ ये सच्चाई है कि वो प्राणी पिंगला एक सहीस कोदवाल से प्रेम करती थी पिंगला ने भी वो फल नहीं खाया और वो सही स्कोतवाल को उस फल को दे दिया आईए किस प्रकार से उस कोतवाल वो कोतवाल पिंगला से ज़ादा एक वैश्या से प्रेम करता था उस वैश्या को वो फल दे दिया उस वैश्या ने ये सोचा कि तुने इस जनम में कितने बुरे कर्म किये है मैं आगे जीना नहीं चाहती वापस से लेजा करके भूप भरत्री के पास में उस अमर्फल को दे देती है किस प्रकार से राजा जब राणी पिंगला को वो अमर्फल दिखाते है तो राणी पिंगला सरमिंद की महसूस करती है और किस प्रकार से अपने पती के पैरों में ले हेर के बोलू भरे तार तेरे तैर बदलावन जोगी को ना हेर सब तरिया ते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना सब तरिया ते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना हेर के बोलू भरे तार तेरे तार के बोलू भरे तार मिलावन जोगी को ना सब तरिया ते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना सब तरिया ते जूटी आँख मिलावन जोगी को ना कह दिया कि मैं के बोलू भरतार तिरे ते पतलावन जोगी कोणिया पहली कली के माध्यम से कैसी सर्मिंत की महसूस करती है रानी पिगला और क्या केने लगी सुनियेगा हेरे कोत बोलने खल मांग्या रे नरम की मारी मारेगी मन्न सोची इभ केनाटेगी धरम की मारी मारेगी मन सुधी ये नां पैगी शर्म की मारी महरेगी हेर चकर चड़ क्या आया पसीना चकर चड़ क्या आया पसीना सरम की मारी मारेगी तेरे मुपर तपला मत ठवावे मैं सरम की मारी महरेगी मन धरती के माँ पड़ी रहन दे जोगी कोणा सवर आया थे जूटिया के पिलावन जोगी कोणा के दिया कि माराज मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई गलती ऐसी हो गई गलती क्या गुना हो गया जिसकी मैं माफी भी आपसे नहीं मांग सकती आये दूसरी कली के माध्यम से क्या गेने लगी मेरे सब तरी आते फीके पढ़के अज बालम रंग राग मेरे बरबारा में हुए उजा करे पिछले जनम के लाग मेरे तरबारा में हुए उजा करे पिछले जनम के राग मेरे में तेरे काम की में तेरे काम की कोन्या रहरी हसके पालम त्याग मेरे मेरे हाथ पकड़के ताहंगे करता हाथ पकड़के पिछले गर्पे मिला बन जोगी कोना तेरा समराया पर जुटिया के मिला बन जोगी के राग मेरे मिला बन जोगी के राग मेरे मुझसे ऐसी बड़ी गल्पी हो चुकी है कि आज ना तो मैं आपसे माफी मांग सकती और नहीं आपसे नजरों को मिला सकती किस प्रकार से राणी पिगला क्या कहने लगी मेरे पेसर मी का तीर पियारा पेसर मी का तीर पियारा पेर परले पारली कडे गया बोल्या भी ना जाता इसा सो लट के पाणे गया बोल्या भी ना ता पेसर मी का तीर पियारा परले गया तेरे आगे सजन मेरे मेरा सारा नखसा जड़े काए सबचाया है तुट्टी आखे मिला मिने जोगी देरा ला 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 तेर के ते मरूंगी कुए मैं डूब के ना चहर के कल से पी जिनकी अगत तेल बिगड़ जा के जीने न जी ये मेरा आज तेया के भूप भरतरी आज तेया के भूप भतरी मेरा ना भी मत न ली ये मैं तेरे ओड़ते दो धेले की लाख उल्हाने दी ये मेरा तेरे ओड़ते तो धेले की लाख उल्हाने दी ये मां के रामने हाथ का पाणी मां के रामने हाथ का पाणी मत प्लावण जोगी मोणा मेरा समझ आया के जूठी आख मिलावण जोगी को मेरा समझ आया के जूठी आख मिलावण जोगी को मेरा समर आया के जूठी आख मिलावण जोगी को अरे मोर म्यूजिक कंपनी के द्वारा मोर म्यूजिक कंपनी के द्वारा सब तरसक माला माल होगे अगर सुना नहीं बैठे हो और आगे की लाइन अच्छी है तो फिर आपकी तालिया मिल जाएं आगे की लाइन पर मोर म्यूजिक कंपनी के द्वारा नजब गड में द्यतर सक माला माल होगे और हरियाना निर्मान हुए अज सही तरे पनसाल होगे अर बोर म्यूजिक कंपनी के द्वारा तर सक माला माल होगे अरियाना निर्मान हुए अज सही तरे पनसाल होगे और हरियाना निर्मान हुए अज सही तरे पनसाल होगे अरे हर की भूमी मैंने सोचा कहां से सुरू करूं हरियाना तो फिर थोड़ा से संदी भी छेद करके दिल में एक बात आई और क्या और उसका उधारन दिया हर की भूमी से हरियाना हर की भूमी से हरियाना अर जाने दुनिया सारी कुरू छेत्र में किरसन जीने कुरू छेत में किरसन जी ने अरे गीता ग्यान दिया भारी कुरू छेत में किरसन जी ने गीता ग्यान दिया भारी गीता के उपदेशों से अर्जुन के उचे ख्याल होगे हर्याना निर्मान हुए आज सही तरबन साल होगे हर्याना निर्मान हुए आज सही तरबन साल होगे और दूसरी बात अपने हर्याने की जो खासियत वैशे तो एक रागनी में हर्याने कबर्न नहीं हो सकता पर मोटी मोटी दो तीन बातें लिखी बुजर्गों अरे बहाई चारे मैंनामी सबसे जादा हर्याना है सादा बोली सादा बाना सादा बोली सादा पाना मरा दूद दही का ठाना है सादा बोली सादा पाना और दूद परी का ठाना है हर्याने की बेटी और हर्याने का बेटा जब कभी देश मैडल के लिए जूजा चाहे वो साक्षी मलिक हो चाहे वो दूसरे खिलाणी हो सबसे पहले हर्याना का बेटा और हर्याना की बेटी आ गया है और देश की इज़त बचाने में इसलिए मने लिख्या अरच छोरा भी मेडल जीते छोरियां के घने कमान होगे तर्याना निर्मान हुए आज सही तरे पनसाल होगे इब राजनीती की बात करें हम किसे तर पाच्छे कोई न है मेरे महरवानों मैं विश्तरित चर्चा कर सकता था लेकिन करना नहीं चाहता आगे की दो बातों पर ज़्यादा जोर दिया कुण सी एक गाने की लाइन का एर एक राजनीती का केल क्या ऐसे ये लखमी मांगे महर सिंग ने लखमी मांगे महर सिंग ने सबसे अच्छा गाया है राजनीती में हरियाना ने एक नया इतिहास बनाया है राजनीती में हरियाना ने एक नया इतिहास बनाया है अर जो लोग न्यू कैंक भाई हरियाना बने आप पंजाब टूटर नहीं इसका सरे में किशे देता हूँ हर राजनीती के चतर खिलाडी बात अच्छी लगे तो आपकी तालियां उठ जाएं रोकना मत अगर हरियाना दिवस मनाने आये हो राजनीती के चतर खिलाडी वताउते भी नाल होगे हरियाना निर्मान हुये है अज सही तर यपन साल होगे हरियाना निर्मान हुये अज सही तर यपन साल होगे हरमोर कंपनी के डारेक्टर हरियान भी संस्कृती का इन दुनिया में मचवादिया दो हरियान भी संस्कृती का इन दुनिया में मचवादिया दो सारा है खर्चा आज सारा है खर्चा अकिया जेव से सारा है खर्चा आज पिया जेव से कर अबर सिक भी पामाल होगे हरियाना निर्मान हुए अच अच सही तर बन साल हे खर्चा आज सही तर बन साल हे खर्चा और जहां तक बेटियों की चर्चा की शब की चर्चा की वहरी जो माता बहने जिसा की तर याने की लुगाई गादे की परधान जी दुनिया में कितनी मिल सके आई ये क्या लिखा और मास्टर मंजीत जी बाई साब का एक वेश्वागत करिएगा मंजीत जी का बहुत बहुत धनिवाद करता हूं 500 रुपे से मान सम्मान किया धनिवाद मुझे नाम तो याद नहीं रा जिन साथ उन्हें भी नाम दिया सब का धनिवाद इस जगे पर यो परोग्राम है इसका भी मनने ध्यान रख्या और इसे जोड्या कहां सही कहूं तो बताना हर यान भी गीतों में लुगाई हर यान भी गीतों में लुगाई मोती से पिरोती है सबसे जादा सबसे जादा को की सेबा अपने हरियाने में उती है सब से जाला को की से बार हर्याने में होती है हर्याना दिबस पे कायक हे रहे रहे हर्याना दिबस पे कायक जो नर्द्रव में निवाल होगे हर्याना दिबस के आज सही तर बन साल होगे हर्याना दिबस के आज सही तर बन साल होगे हर्याना दिबस के अंदर यह सचाहिय कि बहुत अच्छे कवी हुए है जिनोंने अपनी कविता से अपना नाम रोशन किया है दुनिया के अंदर हर्यान भी संस्क्रती को उन्होंने अपनी कलम से बचा पंडित लखमी चन जी को सूर्य कवी के उपाधी दी गई है उन्हीं के परम्षिशुए पंडित मागे राम जी बहुत कवी है लेकिन कवियों में कवी बाजे भगत जी भी है और मेरी इच्छा है कि आदन्य बाजे भगत जी द्वारा लिखिती रागनी में आपके बीश में सुनाओं और ये रागनी रूप बसंद के किस्से की बात के भी समय की बात होगी कि जब राणी रूप मती बीमार होती है अपने महलों में लेट रही थी प्रेमी सजनों महलों के अंदर एक पेड़ पर एक चिड़िया और चिड़ा रहा करते थे राणी देखती थी रोजा महले में ले आया प्रेमी सजनों कहते हैं कि शौक पैना तो शौक परदाश होती और नहीं शौक के बच्चे जब दूसरी चिड़िया आई तो पहली चिड़िया के दोनों बच्चों को उसने आते ही मार डाला ये नजारा रानी ने अपनी आँखों से देख ली और ये संद को माल डाले राजा को महलों में अपने पास बुलवाया और रानी रूप मती न्यू समझाती है यहां के बोलें जरा सुने का रागनी के वहां क्यारता है यह ही में हाथ जोड़के के हरी सुन हो मेरा इतना केहड़ पुगई कि मैं हाथ जोड़के कहरी सु मेरा इतना कहन को गई है और महराज कहना यह है हो में मरी जाँ तैसा जन्हों मेरे अपत तू जाग्या गल दिये मेरा हाथ जोड़के कहरी सु मेरा इतना कहन को गई है में मर जाते सजन मेरे मत आए तू जाग्या कर वही है हाथ जोड़के कहरी सु आरे बड़े बड़े रे कहा करे से जिसकी धुरतै छुती मेरा मानस कर ले लोग जतन पर कोन्या लागे पूर्टी मिया पात दरम की कहरी सुना मेरी वानी जुती मिया पर में सरने बर राखी से तेरी दोलो मूठी पिया तो बेटे तेरी दिये रामने तो बेटे तेरे दिये रामने और या और तने के चाहिए वो मेरा मर जाते सुझन मेरे मते तो जा प्याद करोई ये बात दोले के कहरी सुना ठाइ आइ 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 कहने लगी कि महराज आपको यूही आम आदमी नहीं हो अरे राजा हो और वेद शास्त्रों का थोड़ा बहुत ज्यान भी है आपको इस उमर में अगर बुड़ापी में दूसरी शादी कर ली तो आने वाले समय में ये जमाने वाले आपके बेटों को चैन से जीने नहीं देंगे कि भाई हद हो गई तुम्हारे बाप ने बुड़ापे में दूसरी शादी कर ली लोग तरह तरह की बाते बनेंगे कैसे बताया अरे सारे स्वाद देख लिये करके कोई मा की भोग नहीं से वेद शास्तर जोननिया तुमूर खलग नहीं से अरे दो बेटे जैना ब्याहे उनका भी शोग नहीं से अरे बहुडे माल हुए सिरके तू प्याह के योज नहीं से चोड़ा पन आ रहे आपियादी शोड़ा पन आ रहे आपियादी शोड़ के घुन गई वेद मर जाते सरवर जरवापे तूचा व्याद कर लिये हाथ देर के तूचा पन आ रहे आपियादी शोड़ा पन आ रहे हो क्योंकि रागनी में शब्द की ही प्रदहनता होती है शब्द समझना जाए तो ठीक है वरना कैसा गाना किस बात का गाना तीसरी कली के दौरा और क्या-क्या बाते समझाती है कैसे आरे याते मैं भी जानू भीर मिन पिलकुल भर खाली हो जाए तुझी राणी लावेगा तरे बेट्या ने कमी हो जाए लड़क्या ओड़का ख्याल रहे ना हवा निराली हो जाए फूद है आदमी ने जान इस तरी विसकी प्याली हो जाए प्या हसादी का मेरे प्यादी प्यासादी का मेरे प्यादी तो बहर सुसें का ख्याली हो मैं मर जोते सचन मेरे मचले तुझा प्या कर दिये आप जोड़के के रिसो क्याने लगी रे माराज तु राजा है चाहे दो हजारों शादिया कर सकता है लेकिन मेरा समझाने का फर्ज है करोगे तो आप अपने मन की ही अगर बुड़ापी में बगवान का भजन करोगे तो फायदे में रह जाओगे और लाश्ट कली में न्यू वहली कैसे और करवावेते जहां हो जा तेरे कमी नहीं से भजन की तर तु जीराणी ल्यावेगा भोवेगा बेल विखन की मेरा ते कहना ये से तू करेगा अपने मन की बाजे भगते सुमर सत गुरिटे तु तक भूर खेलिये कमी माम जब्यू जद दरगर मत्त दूझा कहा कर लिये। हाथ जेरे कैन कहरी जू तेलकर कमी ज़ू गई मशाला के प्रांगन में बैटे हुए सभी शोताओं को आवाज को सुनते हुए गंगा के समान मात्र शक्ति वे मंच पर बैठे हुए सभी विसिष्ट अतितिगंड यहां से बाहर जितने भी शोताओं मेरी आवाज सुन रहे हैं सभी को मोर म्यूजिक कंपनी की दरफ से वे आपकी बेटी प्रियांका चोधरी की दरफ से हाँ जोड करके प्यार भरांजे श्री कृष्णा आएगा जया गौमाता की आएगा मुझे भी आप सभी के सामने आज क्योंकि फर्स्क नॉवेंबर है और हम सभी यहां हरियाना दिवस सेलिब्रेट करने के लिए उपस्तित हुए हैं उसी उफलक्ष में ये रागणी प्रोग्राम और मोर म्यूजिक कंपनी के ड्रेक्टर रादर्नी राजेश मोर जी के द्वारा हम सभी छोड़े छोड़े कलाकारों को आप सभी का दर्शन करने का सवभा के प्रदान किया गया आएगा आप सभी के सामने एक रागणी और ब पताने की कोशिश की हैं बाकिया वाला सुनेगा रागणी के द्वारा कभी नहीं क्या लिख देएगा एरे बिन अकल बुद्धी बिन माण से अगर इंसान ने ये मनुष्य की देह दी है और अगर बुद्धी भी दी है तो फिर इस बुद्धी को बजन में क्यों नहीं लगाया जाता ऐसे ऐसे नास्तिक लोगों को मैंने अपनी लाइफ में देखा है जो कहते इश्वर है ही नहीं अगर इश्वर नहीं है तो फिर सांस कैसे लेते हैं इसी लिए कहा एरे बिन अकल बुद्धी बिन माण से और शेर सांप के दरते जादा अपूरत का डर हो से शेर सांप के दर से जादा अपूरत का डर हो से तेरा बिन अकल बुद्धी बिन माण से अशु बराबर हो से शेर सांप से तर से जादा अपूरत का डर हो से शेर सांप के दर से जादा अपूरत का डर हो से कि बिन अकल बुद्धी बिन मानस पशु बराबर हो से इतना शेर को जहरिला बताया जाता है और सांप को भी जहरिला इर कागा चाले चाल हंसकी और अपनी चाल विसारी लुगधा भी करना चावे कोयल पैसर दारी दढ़ा करें लठ्खाता कोयल की बोली प्यारी है लूप होशन और है जुवार सीली याद मिलती नहीं ओ धारी है रोपो सनवोर जोगार सिली तिकनी नहीं दारी तेर सुगड आदमी चातर नारी वो तो भागमार धर होसे तेर सेर सौम से दर से जाता पूरक का डर होसरी तेर सुम ले तर से दाता पूरत का डर है तेर से जाता पूरत का डर है आईएगा वैसे तो कई शोदाओं ने अबना अश्रिवाद पहुचाया जिनका नाम मेरे को नहीं मालूम उनका भी तहद इसे धनेवाद आदनियों ओम प्रकास हुटा जी जो गुडगाओं से हैं वो भी 500 रुपे अपने बच्छों को आश्रिवाद दे रहे हैं हुटा अंकल जी का बहुत बधनिवाद दूसरी बात के द्वारब बता दिया शोताओं कि इस भारत देश के अंदर जिसको रिशी मुनियों की भूमी कहा जाता है इस भारत देश के अंदर एक से एक ज्यानी हुए एक से एक पलिशाली हुए एक से एक टेलेंटर बंदा इस हिंदुस्तान में भरा हुआ है लेकिन पहले एक कहावत कहके चले गए कि राम चंद्र कह गए सिया से ऐसा कल्यूग आएगा और हंस चुगेंगे दाना पाने को आपोती आएगा ये ताइम धीरे-धीरे आता जा रहा है जो talented लोगें उनकी कदर नहीं है और जिनकों पताई नहीं है कि क्या होता है असली चुझे क्या होती है वो लोग बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो जाते हैं दूसरी वात मैं कभी ने समझाने की को इसकी कोनेगा इरे मूरक मानस लाल लाल लिरी मूरक मानस लाल लाल लिरी और के के लड मैं फोदे ओच्छी संगत देख लडी की लाल विचारा रोते ज्यानी सेती ज्यानी भिड़ जा तैं बात ज्यान की टोहते और कूरक सेती पला पड़ जा तेरही सही भी खोदे मूरक सेती पला पड़ जाओ नहीं सही भी खोदे तेरा नीच पुरुस की संगत मेरा सुखरत भर हो से एसे सामके तर से जाता तूरक का डर हो से तो इसाम से, तरशे क्यात्ना तूरा अड़ रहे से प्रवाद के द्वारां बता दिया कि मूर्ख इंसान अपनी हैबिट से कभी बाज नहीं आता तीसरी बात मैं कभी ने सुनीगा क्या बताने की गोशिश की तेरे मूरख मानस की बोलण में हरतम टोटा प्रावे निंदा चुगली करे बुराई वट मानस खोटा प्रावे अपनी आप सरहना करते वो मानस जोटा प्रावे तेरे कम खाणा दिख कम खाणा और कम खाणा वट मानस खोटा प्रावे तेरे परे धर्म पर चार जगत में परे धर्म पर चार जगत में फिर उसका आपर उसे ये शेव साबने तर्थे जगता पूरत का तर रहे वे तचार जगत में इसलिए अंतिम कली के द्वारा दादा लखमी चंजी ने बता दिया कि आत्मा का बंदे ये जतन कर ले और रोज थोड़ा-थोड़ा हरी का अगर जीवन में अच्छा कारे किया होगा तो भलाई कर भला होगा बुराई कर बुरा होगा लेकिन जानते सबें बट उन चीजों को मानता कोई नहीं है अगर अच्छे कारे जीवन में किये होगे तो पीछे वाले जो कहते जाते ना राम नाम सत्ते हैं वो ही कहते जाएंगे भया बहुत अच्छा आदमी था, बड़ा बुरा हुआ जो चला गया, और अगर बेकार कारे जीवन में कियो होंगे, कभी दान नहीं किया होगा, पुन्य नहीं किया होगा, जैलिसी में सारी लाइफ के मुमेंट्स खराब कर दिया होंगे, तो पिछे व आदमी लोग आपके नाम से, आपके काम से आपको जाने, सुड़ेंगा अंतिमकली के द्वारा क्या होगा दिया हैं, तेरे भले पुरस की भली कमाई, और भले काम में लागे, तान करते धन घटता ना, ध्यान राम में लागे, जिस पेरा जी परमेसर हो, अच्छा गाम ने लागे, दोन लखमी चन्दवी, ये दोनों वक्ता, अरे राधे शाम में लागे, तेरे पुस का बिरा पारित रहे, अरे जिस पेरा जी आरोश है, शेर साब के दर से जाता, दूरत का दर है सरी, शेर साब के दर से तका, दूरत का दर है सरी, मैं भी एक रागनी रखूंगी अंजना पहन के किसे से ही, जब पवन भूप पैरे पे होते हैं, तो एक पेड़ पे देखते कि एक चकवा और एक चकवी रहते हैं, एक दिन चकवा और चकवी अलग हो जाते हैं एक दिन के लिए, लेकिन जैसा ही चकवा चकवी आपस में मिलते हैं, तो चकवी कहते हैं कि चकवे एक रात नहीं मिले तो इतना पुरा हाल है कि मैं बता नहीं सकती तो चकवा भी इसी बात को चकवी से कहता है कि चकवी मेरा भी यही हाल है तो पवन भूप सोचने लग जाते हैं अगर एक रात बिछडने से चकवा चकवी का यह हाल है तो मेरी अंजना का क्या हाल होगा 12 साल हो गए है जब से शाति हुई है जब से ही मैं इस बोडर पे हूँ देश की रक्षा कर रहा हूँ एक दिन से बिछडने के तो मेरी अंजना से तो 12 साल मिले हुए हो गए है तो आईए रागने के मादम से पवन भूप जी जैसे ही एक रात के लिए आते हैं अंजना से मिलने के लिए लेकिन किसी को पता नहीं होता है कि पवन अंजना से मिलने के लिए आया बगवान कैसे करने होते हैं कि अंजना उसी दिन से गरव वती हो जाती प्रेमिश रताओ और जैसे ही अंजना की सास को पता चलता कि अंजना गरव वती है तो यू कहने लग जाती है कि अंजना तेन्शु सारी लाज सरमतार के बगादी इस देस में मारी बेजिती करवा दी क्योंकि मेरा बेटा तो उस फोज में इस देश की रक्षा कर रहा है गरव वती है तो ताने सुनाने लग जाती है और बात के मादम से क्या गहती है आईए नूबली है आगा पाच्छा देखा कोन्या ये तलूटे से रंग ठाट तने अरी डूब गई बेहूती अंज ना कर दिये वारा बात के बेहुती है अरी आगा पाच्छा देखा कोन्या लूटे से रंग ठाट तने अरी डूब गई बेहुती अंज ना कर दिये वारा बात के बेहुती है अरी डूब गई बेहुती है जो तुने करा है ये तरी अच्छी बात नहीं है लेकिन जैसे तुने करा वैसा ही तु भोगेगी और पहली बात मैं के कह लागी अरी लाजसर में सबतार बगादी अंजना खपर वरनी कर में छोड़ के अधर में करनी कोन्या पार्यों करनी अरी करमा का फळपने भोगना आकया वै करनी हरी आह डंडी की तरी या तु खून बिराणी चरनी खुली बच्छेरी चरे मोज मैं अरी खुली बच्छेरी चरे मोज मैं अगली कोन्या गाटतने दूब गई में हूती अधना करती है मारा वादे दूब गई है में हूती है में हूती है में हूती है अरी संद का संद की दीखे है से तेरे खोटन न कड़े लगो लिऊं ओट पवडा कर बैठी तन न कड़े कड़े ते रोल हेना दुनिया मैं चतन इसायो तरे पाप न लगो लिऊं एक ये सारा से घणी कैन कमें अम्पे बुण्टी हो लिऊं अरी खून बिराना तेरे पेट में अरी खून बिराना तेरे पेट मेलू क्यूं कर घर में डाठतने तु जो गई बेहूती अंज दातरती अवारा बाद तन न लिए पे बुण्टी अरूटी हे अरूटी हे अरूटी हे कर दो कर दो करिनो मा भिना पूरा हो जा कती उघाड उघड जाए तुनिया हो मैं तेरी चर्चा चले सारी बोरली कड़े जाए मुखाणा कर बैठी हिन तेरे ना गड़ कड़ी लड़ जाए ना चाहती तेरी शकले देखनी तु घर ते बारली कड़े जाए बेशक कुवा जोड़े टोलिये बेशक कुवा जोड़े टोलिये मैं कती रही ना ना डखने आध्या टोला गड़ी बेशक कुवा जोड़े टोलिये हे एए ए-ए-ए ए पहुटी हे ए-ए-ए-ए-ए कर लिया लेकिन जब तेरा खशमगर में आजाएगा जब तेरी सारी बात बताओंगी तो तो तेरी गेल के बन जाएगी जब लुगाई मरत की बात नहीं मानने करें अपनी चलावत नू कह दिया करें कि इसकी नडमलक्स फसाद्य हो जब मानने गिया तो यू कहने लग जाती है जब तेरा खशमा जाएगा अगर मेरी बात नहीं मानने गा तो नियारे बांडे टिकवादियोंगी जब कर लिए जो कारी आलन दे तेरे खसम डेट तैनल में हलठ ठकवादियोंगी सब रंद ठाट भूल जागी दिन में तारे दिखवादियोंगी अरी जह पोहल वो तेरी आड में त्यारे बांडडिकवादियोंगी अरे मेरे बसकी नई सांडडे नुच्छिठी मेलिकवादियोंगी हुटे से रंग ठाट चतने तूब गर्भे हुटी अंदर दिये मारों पाट तो हुटी है सर छोटू राम की रागणी ये रागणी मंच के माध्यम से होनी चाहिए तो एकी रागणी के अंदर सर छोटू राम जी शहीदे आजम भगसी वे जितने भी इस देश के अंदर बेटे हुए और राजश मोर नजबगड़ जी जिनोंने आज ये इवेंट रखा है उनकी especially demand थी इस रागणी की जो कि मैं कई बार गात चुकी हूँ लेकिन इस मंच से गाने का आदेश है कि आज यहां पे दूर दूर से जाट समाज एकत्रित हुआ है और यहां भाई चारे को बढ़ाने के लिए एक छोटी सी पहल करी जा रही है एक कदम उड़ाया जा रहा है इस गाने के अंदर शहीद आजम भगस सींग के विशय में और सर्चोटू राम के विशय में भी बताया जाएगा जो की फर्माइस की गई आईएगा रागणे के द्वारा बता दिया कि इस देश के अंदर शहीद आजम भीर बगस सींग, सर्चोटू राम, लाला लाज पतराय, कितने सारे वीर योधा जिनके सैक्रिफाइस के द्वारा फ्रिडम मिला, आजाद ही मिली आईएगा सुरिएगा रागणे के द्वारे और अगर आप भी शहीदों के नाम की और इस देश के उपर जिनों ने अपने प्राणों के आहुती दी, देश के लिए अगर बास सुनना चाते तो एक बार भारत माता की जए ज़रूर बोलिएगा बोलिए भारत माता की अभी जितने हाथ उठे उतनी आवाज में दम नहीं आ रहा बोलिए भारत माता की ज़रूर बोलिए गुरूर जी क्या बताएगा और हम सबी का और यार मान वतन है और प्राणों से भी प्यारा ये हिद्दुस तान हमारा ओ हिद्दुस तान हमारा इस देश के अंदर हिद्दु मुस्लिम से केसाई सब आपस में भाई भाई ये है इस देश का एजेंडा सुनेगा और हम सबी का यार मान वतन है हम सबी का और प्राणों से भी प्यारा हिंदुस्तान हमारा और हम सबी का यार मान वतन है हम सबी का और प्राणों से भी प्यारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा पहली लाइन के द्वारा बता दिया सर छोटू राम दिवाने जिनका बहता खून वतन है और सच पूछो तो प्यारो भार इश्क जनून वतन है सच पूछो तो प्यारो भार इश्क जनून वतन है भारे दिल में नित बहती है हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान दूसरी बात के द्वारा बता दिया अगर खेत में किसान कमाना बंद कर दें और सीमा पे जवान प्रोटेक्ट करना हम लोगों को बंद कर दें तो आज हम रागणी सुन रहे हैं आई थिंक रागणी नहीं सुन पाएंगे इसलिए कहा ऐसे ऐसे बेटे जिन्होंने ये कहा अगर जीएंगे और मरेंगे तो वतन के लिए जिनमें समसे पहला नाम आता है शहीद याजम भगत सीका जिन्होंने कहा कि सरफरोशी की कमना अब हमारे दिल में है और देखना है जोर कितना बाज हुए कातल में है और वक्त आने पर बता देंगे आसमा तुझको कि क्या तो हमने सोचा है और क्या हमारे इस दिल में है ऑर क्या हमारे संद्दीर दिवाने हैं संभा के परवाने दुश्मन के जानी दुश्मन ये सारी धुनिया जाने वे दुश्मन के जानी दुश्मन ये सारी दुपिया दाने और भारत मा के शीचरणों में जीवन अरपन सहरा वे हिंदुस्तान हमारा हिंदुस्तान हमारा आज बहुत सारे नेताओं की बात होती है नेता तो एक ही थे और नाम था नेता जी सुभाष रंद्रवोस अगर आपको मेरी लाइन जरा से भी अच्छी लगे तो सुनने के बाद जादा कुछ नहीं अपने दोनों हातों का आशरवाद अपने बच्छों तक जरूर पहँचाईएगा कहा गया कि राज नीती में नेताजी सुभाष चंद्रवोस जैसा कोई करदार नहीं देखा और साठेवीर बगसी के जैसा कोई सरदार नहीं देखा आज एरे गेरे नत्थु एरे तंतरी बन्कर बैठे हैं और जिन को जियलों में होना चाहिए वो मंत्री बन्कर करके बैठे हैं और बनाता कौन है? हम और आप लेकिन जब तक उनका काम बनेगा तब तक वो आपके चरंश पर्श करेंगे देन अपना काम बनता फिर भाड में जाओ जनता ये सीधा सीधा फंडा है लेकिन कैसा भी हो अपना भारत देश नंबर वन था नंबर वन है और नंबर वन रहेगा इसलिए गाया पर धर्ति सुनहरी अंबर नीला हर वो समरकी ला ऐसा देश है मेरा पर बोले पपी हाँ को या लगाए ऐसा देश है मेरा ऐसा देश है मेरा ऐसा देश है मेरा आईएगा पहले कई सो रुपे आई थिंक एक्क्यामन सो रुपे से जादा हमके आथ चुके हैं और फिर से आदनिया ओम प्रकास हुड़ा जी जो गुड़गाओं से चलके आए हैं और ग्यारे सो रुपे की स्रागनी पर खुश शूकर के दे रहे हैं ओम प्रकास हुड़ा जी फ्रों गुड़गाओं उनका तहदे से धनिवाद आईए सुनी गांति मिलाएं नों में क्या बगा दिया अपनी भारत माता के हम पहरेदार निराले ओ सब धर धराए रहजा दुश्मन के वरची वाले सब धरे धराए रहन्या तुश्मन के मर चीवाले पर विरवाल ना कर वारत ना विरवाल ना कर वारत पर चमके भुलद से नारा हिंदस्तान हमारा आहिंरस्तान हमारा हिंदस्तान हमारा हम सब का अर्मान बतन है रारों से भी प्रारा हिंदस्तान हमारा हमारा हर कि जोधपुर में राजा बीरंदु राज किया करते ने का एक था जिसका नाम था जैमल कुछ बिमारी के कारण कुछ दिनों के बाद उनकी मृत्तु हो गई और जब उनकी वृत्तु हुई तो उनका छोटा बाई माल देव उनसे वो कह कर गए थे कि मेरी पत्री और मेरे बेटे की जुम्मेदारी तेरे ऊपर हैं तो उनकी देखवाल राजा के मरने के कुछ दिन बाद प्रेमिस रोताओ अपने रंग दिखाने लगा माल देव और न्यूक केने लगा कि बाबी तू मेरी बाबी नहीं है और ना तुझे कोई हिस्सा मिलेगा न्यूक केने लगी देवर अरे मैं कहां जाओंगी तेरे बाई की बहु हो और बड़ी बाबी मा समानों दिये तुझे मेरा आदर करना चाहिए मेरा समान करना चाहिए और तू मुझे ऐसे दमकाता है तो माल देव किस तरह से धकारता हुआ धमकाता हुआ क्या कहता है अपनी बाबी रतनकौर को सुनते ह हो तेरी बीर की जात तने इना बाता का पेरा कोन्या और तु हिस्से की बात करती है हेरे चार चीज का पुलते आई के हक तेरा कोन्या हो चार चीज का पुलते आई के हक मेरा कोन्या हेरे तेरी बीर की जात तने तेरी बीर की जात तने पाता का पेरा कोन्या चार चीज पाप बुलते आई के हक मेरा पोन्या अरे तु हिस्से की बात करती है महा भारत में दुर्योधन ने हिस्से के उपर महा भारत का यूद्ध कर दिया लेकिन हिस्सा नहीं दिया क्या कहलागे बलाओ है रे पेर विरोध आपस के जगडें जुटे रासे नासे चोरी ठगी बनमासी के हम भूके प्यासे नासे है रे इन बाता में नास हुया करे खेल तमासे नासे कोई बीठा के धरले घर में खील पता से नासे है रे प्याह शाती में पट्या करे से प्याह साती में इसा लग तेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या है रे जली अर घोड़ा है धूरा हती हंगे ते घे रांगे अधू अधा फैसला कर दे ना उल्टा गे रांगे है रे दोन्नु घरा बड़े दीव हम राम राम टे रांगे बीस बरस रहा थारे धोरे इब हम काठी गे रांगे है रे सारी उमर बंध्या थारे रे सारी उमर बंध्या थारे यह इसा बच्छेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या बहुत बहुत बदनेवाद नो क्यान लागया बापी अरे कहा की बापी तेरी औरत की जाथ है इसलिए तुझे पकस रहा हूं अगर कोई इम्रद होता ना तरण में ले जाता युद्ध करके जब उसको राज देता किस तरह से क्या के लागया माल देव है रह तेरे तो तो कहना क्या तेरी तेरे ते तो कहना क्या तेरी जात लुगाई करके जान गया तू मानेगी इप लोग हसाई करेगे हेरे गणे दिनों ते ओट्या करता बड़ा भाई करके इस जे मलने क्यों कर ओटू यो चले हताई करेगे इस जे मलने क्यों करना तू करे हसाई जै ते राजे मलियो सबने डस ले ते राजे मलियो सबने डस ले सरप गवेरा पड़के चार चीज काबल ते आई के हक मेरा बड़ा रहे चार चीज काबल ते आई के हक मेरा बड़ा और आदर्निय चिलर पूर्व परधाम हर्याना जन्विकास मंच की तरफ से सवरुपी का प्रिश्कार दिया जाता है राजेंदर चिलर जी का तेह दिल से धन्यवाद करती हूँ अंति मलाईनों मैंने हो समझान लागया माल देव कि अगर अराम से रहेगी तो फाइदे में रहेगी अन्य था एक भी चीज में तुझे देने वाला नही हूँ क्या समझान लागया है रे श्याना मानस चत्र लुगाई श्याना मानस और चत्र लुगाई गर की चापी हो से अपना लेले गैर का दे दे ठीक हिसापी हो से बड़ा भाई बाप बरोबर मा कैसी बाप भी हो से सोचे समझे बिन कुनमे में खून खरापी हो से सिर मांगे राम ग्यान का दिवा मांगे राम है ग्यान का दिवा रहे अंधेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या हर तरी वीर की जात तने पाटा का बेरा कोन्या चार चीज का बुलते आई के हक मेरा कोन्या तेरी होरी सुबे मार सखीरी ना करती असरे दवाई हैं आरी पेरा नकद ले वर्यावे वो माता खास जमाई है होरी सुबे मार सखीरी ना करती असरे दवाई हैं तेरा नकद ले वर्यावे आता खास जमाई हैं तेरी होरी सुबे मार सखीरी आरी जोबन में भर पूरी न्यूर मेरा बिन सांचन के डळया होयां रात दिना बेहचन रहू मेरे नाग प्रेम का लड़यां अरी में सुसवने का गुल दसता असल माल का घड़या होयां आरी देखल्यू मुबल में काया अरी देखल्यू मुबल में कायां खोग जाकला सावाई हैं तेरा नकद ले वर्यावे माता खास जमाई हैं औरी देखल्यू मुबल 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 देखल्यू कि बेबे जो मेरा पती है वो थोड़ा छोला जादा है उसने छोग वो जादा आ जाये करें मन यूँ लागे हैं कि शेनन देजे ठाणी ना फोन करके लागे मेरी चुगली कर दी थोड़ी वहत इसलिए मन वो लेने नहीं आया हैं अर दूसरी बात मैं केक है लागी अरी जिन के बल में धो रहना उसकी मुश्किल से गती हो बैर बीर के अप्रे में मैं फसके आया ना बेदर दी हो सासुनन देजे ठाणी ने कते चुगली ना कर दी हो किशे शोकराणने मेरी है कते जुद्धी गवाई भर दी हो सासुनन दाणने मेरी है कते जुद्धी गवाई वर दी हो सुभा काते जगणा करी शुभा काते जगणा करी शुभा काते जगणा कर दाणने मेरी है कि अव ख shepherd मेरी हो कर दाणने मेरी हिलत करद दाणने मेरी हcorराणcribe ऑ देजे कर देजे दो अरी ठीक नहीं पिहर में रणा खान दान की छोरी ने कद चम केगा चांद मेरा वो हर दम्या से चरकोरी ने खावड़िया कद खावेगा इसे कोरी खाड की मोरी ने अरी फोड़िया कद फोड़ेगा इसे माटी खाड की कोरी ने अरे भोडड़िया कद भोड़े का आटी की हनी दोरी मैं कभिने बालमे की दोरी मैं यहने पण जावर्डी तबाई है पेरा तमदे लेवणियावे माता खाजा मारी है ए जोरी सुने में आरसकी के बाल और ये आदर्णिये बिजेंदर जी बिजेंदर सोलंगी पूट कला से और ये सिवरातरी पे भी प्रोग्राम कराते हैं और दो तीन बार मैं इनके वहाँ पे जा चुकी हूँ पांसर रुपे से मान समान करते हैं बहुत वो देनेवाद और अंतिम कली में के लिख दिया आरी मुश्किल हो जा रात काटणी पिन बन रहके सुनी सूँ सेज का सोणिया आज यान चमिकू दूणी दूणी सूँ चिकणा चिकणा गात मेरा मैं असली की पुणी सूँ आरी आमस रोली पकी डाल की मिठी नाय लूडी सूँ आरी मेरे सिंगे वो रया चला मेरा चौपन जाज हवाई है पेरा नगत लेवणी आवे मेरी माता था जवाई है ओरी सुबे मार सकीना करती असरे दवाई है पेरा नगत लेवणी आवे माता था जवाई है ओरी सुबे मार सकीना करती असरे दवाई है से रागनी कहने का अदिश और दिया गया और ये रागनी किस प्रकार से चाप सिंगवर सौनबती के किस्से से होगी और मौक्ण होगा कि जब वो सेरखान अपनी योजना को सफल बनाने के लिए एक दूती के पास में चला जाता है और नीचे से अवाज लगाता है उस दूती को, किस प्रकार से क्या कहने लगा, सुनेगा रागनी के मादव से हो मने किन कैदे लिए, खौले दीन साओ, हेरे साथ जवारे आली और कहने लगा क्या तत्र खोले नहीं की बार देख जा, खौले नहीं रच्च बार देख जा, बार देख जा, बार दक अली अन्ना चनन क्या देलियें, बोलतीन साँ, किन क्या दालियें, बोलतीन साँ, साथ चो बारे आलिये, बोल्ले नहीं, हिक्यो बारे देखना, बारे आलिये हिरे तेरे तमने काम जरूरी, तेरे तमने काम जरूरी, तुकती मोलती कोण्या, मैं खड़्या गाल में, रुखे में, मारूं, कूगेट खोलती कोणा, केरा गाल में, रुखे मार, रुखेत खड़ती कोणा, तेरे तमने क्ति मोलती, जो ना परदंधी, कत्दी मोलती कोणा,ए भड़्या देखना, बाचला आलिये, बोल्ले नहीं, ďक्यो बारे देखना, बाच्चो पारया बने फोले नहीं, बार देखना पार्चो कादे आले जब उस दूती को वाज सुनाई पड़ती है, तो किस परकार से आती है, और क्या कहले लगी सुनेगा? हेर जागा मिची सी होरी ने, जागा मिची सी होरी मेरी तुट थी अंगनाई कोन गाल में रुके मारे देख्या बोल सुनाई हेरे तहलिया दोरे आए छोड़के तहलिया दोरे आए छोड़के थाट जबारे आली कोजे नहीं क्या वाल देख्या आट जबारे आली कोजे खोले नहीं क्यों आए देख्या वाल देख्या वाल देख्या वाल आली आए और कई हजार रुपे का प्रुषकार फेहले दिया और दोस्तों एक रुपे फिर से देते हैं आदेनिया मनोज उजवास जयाए हैं क्यार हजार रुपे का दान बाके पहलवान जी को उस्हाला में दे रहे हैं और दोस्तों पर पार्टी को दे रहे हैं और पान्सोर पे इसवर मान जी इसवर मान जी पान्सोर पार्टी कोते रहे है इसवर मान जी का बार बार दनावाद करते हैं थेनावाद थेरे हाथ में चीर निसाना थेरे हाथ में चीर निसाना अज इसने चलवादे कहते उसने अडे बुला कोई खास निसानी लादे कर दियो खास भी सानी लादे कर दियो तेरे ठाट चुबारे आरी खोले नहीं विक्तवार देखना खाट चुबारे आरी तने खोले नहीं क्यों वार देखना आरी आरी गैदिया कि दूती तरवारों के अंदर मरने और जीने की सर्थ लगी हुई है अगर तू सोंपती की कोई विसानी मुझे लागर कर देदेगी तो मेरी जान पज़ सकती है अम मेरी जान तेरे हातों में है अंतिम कली के द्वारा क्या लिखा तेरे मरने जीन की सर्थ लागरी मरने जीन की सर्थ लागरी ना से इसमें छोट कती उसका पती गया फोज में वा घर्या एक ली सोंपती उसका पती गया फोज में तरा एक दूपती तेरे उसके पती का नाम मेहर सिंग वस चान चुपारे आई तेरे खोल नहीं कमार देखरा बाट कमार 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 आई प्रान पखिर उड़ जाने के बाद ऐसा बताते हैं पौरानिक लोग अग जब यम के दूद सत्वान के प्रान लेने के लिए आए तो शाबतरी का जो चरत्र का तेज था उसके सामने प्रान नहीं ले जा सके मेरे महरवानों आखिरकार यमराज को आना पड़ा यमराज जैसे ही प्रान लेके चलता बन्या साबतरी पाच्छे पाच्छे चल देती है सत्वान के प्रान जा रहे हैं साबतरी पाच्छे चल रही है मेरे महरवानों इस रागनी को भी पहली बार आपके बीच में कह रहा है और ये भी दादा लख्मी के बोल है आखकार साबतरी को देख करके यमराज रुक्या और कहा रही बेटी मांग ले जो कुछ मांगना है तीन बचन मांगे थे और तीन बचन में एक बचन में न्यू कहा था अक मैं पतवरता औरत हूँ मेरे एक लाल होना चाहिए न्यू बोल लिया जब न्यू बोल दिया अक तथास्तू बस साबतरी ने यहीं फसा लिया और जब तथास्तू कहकर के यमराज चलने लगया साबतरी ने पकड़ लिया हर न्यू बोले ने बोले यमराज मेरे बचना न तो पूरे कर जा और के दादा न लिखा बस पांच मिनट की रागणिये एक बेताली ओर दे दीजिये ज्वादसा जागा शुनियेगा बेटी साबतरी जो भी तन्य मांगा है जा यमराज का बचन है वो जाते ही घर पूरा हो जागा तेरे तीनों बचन पूर्ण होंगे जा बेटी तथास दू जली जाओं चली जानती अगर आ जो वचन मुझे आपने दिये हैं अगर आप पूरा कर दे पहले बचन में मांगा अक मेरे साथ सासुर नेत्र हीन है उनको ठीक कर दे मने वचन दिया दूसरे वचन में कहा अक जो छल से मारा राज पाठ लिया गया है वो वह भी वापिस हो जा आज से तेरे ढोलक वाजेवालों को ढोल बजाने की जरूरत नहीं पड़ेगी माला माल बना दूंगे इनको राज के खजाने भोगेंगे अच्छा और तीसरे नंबर की बात आपने कही थी अक मुझे मुझे पतवरता को एक पुत्र रतन की प्राप्ति होनी चाहिए तो जा यम्राज का बचन है खाली नहीं जा सकता तेरे एक पुत्र की प्राप्ति होगी यो भी वाइगा रहा है अच्छा माराज चली जाओंगी लेकिन जाने से पहले दुनिया के प्राणों को हरने वाले यम्राज जी मैं आप से कुछ कहना चाहती हूं चल कहले कि मेरी बात क भारी दयाते अरे दिया हुआ दहनमाल होगा लेकिन आरे जती मरद बिना सती भीर के कहो पुत्र किस जहाल होगा अरे सब के घर में भारी दयाते दिया हुआ दहनमाल होगा जती मरद बिना सती भीर के कहो पुत्र किस जहाल होगा तेरा दिल किस तरिया नहाल्या और तेरा दिल किस तरिया नहाल्या मन्ने सास सबर का घाल्या मेरे मेरे पती ने लेके चल्या तेरा दिल किस तरिया नहाल्या मेरे सती भीर के कहो पुत्र किस जहाल होगा पहले भी हमारी टीम को कई हजार रुपयों से सम्मानित किया है चौदरी बलजीत लागर जो हमारी गवशाला के परधान है हम दोनों के लिए पान शोर रुपय इस रागनी पे भी देते हैं और शोर रुपय राजिंदर छिलर जी पूर परधान हरियाना जनविकास मंच भाई असोक मलिक जी फिर शे शोर रुपय और भाई दूसर उरुपय बड़े भाई साब देके गए नाम तो नहीं बताया बार बार धनी बात करता हूँ एरिस शावत्री कहीए यम्राजी न्यू बता जब मनने तेरे को न्यू कह दिया कि जाते ही जाते ही तेरा छोरा होगा जाते ही जाते ही मतलब बगेर मरद के बच्चे नहीं हो सकते क्या परदान जी बगेर मरद के बच्चे हो सकते हैं नहीं गरुजी आप पता हो सती इस तरीक नहीं हो सकते हैं वैसी जो सती नहीं हो उसके तो हो सके हैं अच्छा यो मनने नहीं ज्यान की बात यो है आज की लुगाई तो जादातर बाबाजीयों के धर छोरा मांगे हैं मनने सौचा ऐसे इस के हो जाएगा तन ने तो फशा के खड़ा कर दिया मैं इब अगर तेरे पती ने लोटा हूँ तो मेरी एसी तिसी हो जागी और अगर ना लोटा हूँ आपको तो निए को पूरा कर दो बस मुझे नहीं पता कुछ भी एक काम कर चोरा की जरूरत नहीं इस तरोन बोसने ले जा तूं नुए ले जा फिर मैं कूँ ले जाओं जाओंगी मुझे तो मेरा इस फोरा चाहिए फसा कर दिया यो यम्राज सुन मेरी बार अरा मेरा खोटा मतारी नहीं था मेरा खोटा मतार नहीं था केरी में तलने रहा सतारी नहीं था अरा पहला मते मन पता नहीं था तेरा धरम कपट का जाल होगा ये सती बीर के रहो पत्र किसे धाल होगा सती मरद देने सती बीर के रहो पत्र किसे धाल होगा जो मैं चाहती हूँ मेरी बात को जरा गोर से ध्यान से सुनो यम्राज जी मैं क्या कहना चाहती हूँ आप अगर पत बगर पती के छोड़े नहीं होते अगर पहले बता देती तो आप मेरे पती को जिंदा कैसे करते आदमी को रंडवा रहना चाहिए वाई साब यासादी नहीं करना चाहिए करना चाहिए सुनी मेरी वादे थोड़ा सामने ग्यान पकस ते थोड़ा सामने क्या में पकस ते हो मेरे रैलिये वरे दान पकस ते हो मेरे पती की जान पकस ते हो मेरे पती की जान पकस ते पुरा मेरा समान होगा हर चती मरद बिन सती बीर के कहो पुत्र किसे धार होगा हर चती मरद बिन सती बीर के कहो पुत्र किसे धार होगा हर श्री राजिंदर छिलर जी पूर परधान हर्याना जनविकास मंच और भाई अशोप मलिक जी कई तो रुपे पहले और फिर से शोर रुपे दिया धलिवार फशा के तो खटा कर दिया पर अब तू नहीं बता जब तन्हें फशाया तो लिकाड भी मुझे बाहर है मैं करूं तो करूं के अच्छा धरन संकट से आपको बाहर निकलना है है यम्राज यह बात मैं भी जानती हूं कि जो दुनिया में आया है वह आगे पीछे एक ना एक देन जरूर जाएगा और मुझे यह भी पता था कि मेरे पती की आयू सिर्फ एक ही साल है लेकिन है यम तेरी आयू असी बरस नो महीने आठ दिन साथ घंटे छे मिनट पांच सेकंड और कुछ पल है अच्छा है यम्राज असी साल 81 साल के करीब जी अगर असी इतनी लंबी उमर अर्ये बबलू साउंड वाले यह व्यासी साल जीव हैगा अच्छा है और किसी के साथ अगर मेरी इतनी लंबी आयू अभी बाकी है तो उसमें से आधी आयू मेरे पती को दे दीजिए मेरा पती जीवित हो जाएगा मुझे मिल जाएगा आपके वच्छत पूरे हो जाएंगे और इस दुनिया में सत्यवान सावत्री जीएंगे तो स साथ और दुनिया को छोड़ेंगे अलविदा कहेंगे तो भी सासाथ मराज तो भी सासाथ तेरे बाप का विरे चे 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 चल फिर भी सुन तुझे यम्राज जैसा दिल फर्याद व्यक्ति नहीं में लगा अच्छा सुन मेरी बार हो यर लखमी चने सिरी लखमी चने करें काम सरामे का चाले जा पती में सुन ही आरे नारा में का अरे मेरे बचन और तेरे धर्म का सब दुनिया के चाल होगा जटी मरद बिने सुती दीर के नहीं किसी ढाल होगा यह सब के घर में आरी दयाते वह सब के घर में तिया हुया धने माल होगा जटी मरद बिने सती बीर के कहो पुत्र के से ढाल होगा सत्यवान सावत्री के किसे से और उस समय से कि जिस समय सत्यवान का विभाद शावत्री के साथ में हो जाता है तो सत्यवान कहता है सावत्री इस दुनिया में मेरे से अच्छे इंसान तेरको मिल सकते थे और क्या सत्यवान समझाने की कोशिश करते हैं बाकिया मने सुनिएगा रागने के द्वारा क्या बतारी और कहने लगा सुनिएगा इरे घना रंजमन न्यू आवे उतन विर्था जिंदगी खोली इरसावत रीतन के सोची तू पंगले गेला हो इरसावत रीतन के सची तू पंगले के लो इरे घना रंजमन न्यू आवे उतन विर्था जिंदगी खोली इरसावत रीतन के सची तू पंगले के लो मेरे सावा तेरी खनाल तक ले के लो एर केले की बन खंड में मेरी केल लाकडी डोब बोले शेर बगेरे तूते मर जागी रो रो के बेर और किसे है का दोस नहीं तू आप काट ले मो राजी हो के कहर आसू कोड़ा कहर आच्छो हो के तेरी राजी हो के कहर आसू का कहर आच्छो हो के तेर सकी सहली कठी हो के पारेंगी तेर बोली सावद रीकने देशो चिकू कमले बेले हो सावद रीकने देशो चिकू कमले बेले हो यू कहने लगे दूसरी बात के द्वारा मेरे मा बाबुजी आखों से अंधे हैं उन्हें दिखाई नहीं देता इर मात मेरी अंधियारी से और मात मेरी अंधियारी से पिता मेरा अंधियारा वो मानस ना किसे काम का जिन को ना वकद विचारा तू राज घरा के रहने आडी करे जान कहारा और एक बात की लको करिणा मतलब खोला सारा यर लकडी प्यच्चू करूं गुजारा लकडी प्यच्चू करूं गुजारा अधिरा सेर में न तो लिए यरे साहत तरी पने के सुच्ची तूं कम लेगे रहो यरे साहत तरी पने के सुच्ची तूं कम लेगे रहो तिसरी बात में जाट महर सिंग जी ने बताया सामत्री को समझाने की कोशिश की थी सत्यावान ने तिसरी बात में जुणेगा क्या बता दिया एर केले की करीब की गला केले की करीब की गला कोई राज कुवर न टो हो ले जिसते तेरी मुक्ती हो जा बेल अगत की वो ले एर जिसते तेरी मुक्ती हो जा बेल अगत की वो ले एर धर्व करम में ध्यान राख कदे न्यूए पड़ कजो ले तेरी सारी जिदगी पत जागी इसी जगानों पिटो हो ले तू महल हवेली मा केगी तू महल हवेली मांगेगी मेरी छट्टी सी घर भोली मेरे शावा बकरी के मैं के सोची तू कग ले गए लो मेरे शावा बकरी के मैं के सोची तू कग ले गए लो और कैते हैं कि दू सही का खाणा ओर ऐसा है हरियाना तो हरियाना में ना तो आटिस्टों की कमी हैं ना राइटर्स की कमी है, ना प्लेयर्स की कमी है, और रैसलर्स की कमी है, तो सुशील पहलवान जी के फादर साव, उनके पिता जी, पांसो एक रुपे स्रागनी बर खुश हो के दे रहे हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद, आईएगा, ओम प्रकास हुड़ा जी, जिन्हो कर आए है, इस्पेशली प्रियंकर चौधरी के लिए 11 रुपे दे रहे हैं, अलग से, अलग से दे रहे हैं, बहुत बधन्यवाद, अन्तिम लाइनों में, जात महिर सिंग जी ने फाइनली, एंडिंग पॉइंट पे क्या लिखा है, सुणीगा अन्तिम लाइनों के दुरे और दादा जी के 500 रुपे जो उनके स्वासो करके दिये हैं, जो तूडा मंडी से हैं, आधनिये जगवीर सिंग जगवीर सिंग जी तूडा मंडी से हैं, वभी जगवीर आधिती, तूडा मंडी से हैं, वभी पांच रुपे दे रहे हैं, अर्करजी का तहदु से धनिवास, सुड़िया का क्या बता है एरी मेरी केल्या, फिर्या करेगी, पांद भरोटा काठ देपा इब त लगतने, देख्या को नया, जगडा मारबाद का एरी इब त लगतने, देख्या को नया, जगडा मारबाद का पेरी जंगल के हमा छोट जाना, तेरा खाना पीना चाते का और धर्ती के मा, धर्ती के मा, पढ़ना होगा, कोन्या का व खाठ गा यो चंत महर्सिक, जानकारे, पेरी चंत महर्सिक, जानकाँ चणुखुटी के माकउरी, केरी शाहत र Teilके, सोचे दो तम लेकर का केरी खड़ा रच्वन, क्यू हाँ मेरी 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 खड़ा रच्वन, जो बेटी प्रियंका चोधरी ने सत्वान सावतरी की रागनी गाई थी क्योंकि इस मंच की दो विसेशताएं हैं एक तो आपको उपरा तडिकी बात सुनानी हैं दूसरा मोर म्यूजिक कंपनी के डारेक्टर की ये आदेश मानिये ये निर्देश मानिये ये अन्रोद मानिये कि जो आपने आज तक नगाई हो वो रागनी जरूर रखना तो प्रेमियों ये जो दो एक तो नंबर है अगर अच्छी लागे तो दूसरी भी बता देना दूसरी भी गादेंगे ना तो अपना बेड़ जाएंगा जो सत्वान सावतरी की रागनी हुई थी अभी प्रियंक का चोदरी ने आपके बीच में रखी थी किस्चे में किस्षा आगे बढ़ता है तो जी अच्छा लगता परदान जी थोड़ा सा दादा लखमी की बात है दोनों मिलकर के बढ़ा दें ताली बजाके एक बैसीर बात देती जी और मौका वो होगा थोड़ा समझना जितना भ यह जब नारत जी ने बताया अक्री लाड़ो जिसके साथ में तुशादी करें है ना इसकी आयों एक बरस है निवोली रे महराज एक बरस तक घटके अगर एक दिन रह जाएगी तब भी मेरा पती शत्वान होगा निवोली ठीक है साधी कर ली समझने की बात यह है ग्यान क क्या है ले-ले लाड़ो फेरे यहां मर गया तो और भतेरे इवता मामला कटबड़ हो गया लेकिन यह पौरानिक कथा है अगर वैदिक विद्वान यहां बैटे हो तो मैं पौरानिक कथा को इस परकार से जोड़ता हूं ऐसा पताया है विद्वानों ने दुनिया में सबसे अबड़ा मंत्र है गायतरी मंत्र लगातार सुबह साम एक साल तक गायतरी मंत्र का जब किया और जब वो मनौश दिन आ गया जिस दिन सत्वान की जीवन का आखरी दिन था अपने पती के साथ लकड़ी काटने के लिए जब गई तो दादा लखमी की रागनी है उप्रतली की बात है एक कली मैं कहूंगा एक कली मनों-चोधरी कहेगी प्रेमियो पेड़ के उपर चड़के सत्वान लकड़ी काट रहा था शाबत्री को तो बेरा है कि आज तेरा पती बचेगा नहीं लेकिन जब सत्वान के शिर्मे दर्द होने लगया और ये महसूस होने लगया कि लगड़ी कोई नी काटी जा भई दिल उड़ने लगया आज अटेक कहते हैं उस चीज़ को जब जी घमराने लगया किस परकार से दादा ने के लिख्या है परदान जी एक एक सब्द सुनियों ज़रा ध्यान से के बताया आईएगा प्रिय साबत्री कहिए पिया जी साबत्री इसा लगता है कि मेरा और तेरा जो बंधन था आज वो तूटने वाला है लेकिन आप ऐसा क्यों कह रहे हों और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ साबत्री मेरे हाथ और पैर दोनों काम नहीं करते यहां तक आखों के सामने कोई काली-काली भयंकर मूरती दराओं ने सपने दिखा रही है ऐसा लगता है हिब याही अक आज मेरे प्राण पखेर उड़ने वाले देरा ये पती बचने वाला नहीं है अगर कोई यतन बना सके तो बना ले हे सौमी जब तक मैं जिन्दा हूँ आपका बाल भीबा का नहीं हो सकता है मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि आज आपने और दिन किया पेक्षा लगणियां कुछ ज्यादा काट ली है इसलिए आपको कुछ ठकान हो रही है एरसावत्री मेरा हाथ पकड़े क्या कोई पाच्छे ने कि डाटे से ओ ओ आरे मेरी काया मैं दरद धना मेरे हिरते में चाटे से औरी हिरते में चाटे से इरसावत्री मेरा हाथ पकड़े पाच्छे ने डाटे से ओ आरे मेरी काया मैं दरद धना मेरे हिर देने चाटे से हिरते में चाटे से पाच्छे ने चाटे से आरे मेरे चाटे से मां पड़के दुका पता ना के कर दे इसी कसी मुष्क जा करके ये रहा कई बार ठा लिया कुलाना रहा कई बार ठा लिया कुलाना ना लगता ला करके आया पसीना प्रान सूख के नस फिदगी आग करके ये रहा कई बार ठा लिया करके अरे कई में बाच लिया पता लिया करके अरे से दू ना बड़े से मेरी खाया करके घर ठाना के घर बेने चाटे से मेरे हिर बेले चाटे सावत्री कहीं इस दिल की धड़कन को बहुत रोक्या लेकिन रुकती को ना जिस परकार से मकड़ी जाल बुन्या करती है उसी परकार से ये दर्द उपर से नीचे तक मेरी काया में फैल चुका है आज कहीं नारद वाली बात कहीं सत्य तो नहीं होने जा रही है महराज आप चिंता मत करो मैं आपको समझाते हूं मेरी बात को समझने की कोशिश करो और सुनिये मेरी बात और बड़े भाई राजिंदर छिलर जी पूर परदान हरियाना जनविकास मंच और भाई असोक मलिक जी का बार बार धनिवाद कई सो रुपे पहले दिये हैं और सो रुपे से फिर मान सम्मान करते हैं अधर निये बड़े भाई श्री परकास सोलंकी जी और उनकी पूरी टीम की तरफ से भी सम्मान किया गया बहुत बहुत भुत धनिवाद हेर जान गई में गड़ी महु रता जान गई में गड़ी महु रता विस दिन जगडे गंदे ने हे परमेश्वर सबर दिये मेरे सास ससुर अंधे मेरे सास ससुर अंधे मेरे पिना ग्यान कोणे काट से कैसे जनम मरन के भंदे ने मेरे पती ने काम करया से बचना के भंदे ने हे रत छोड़ पियाई से दंदे ने रे छोड़ पियाई से दंदे ने लगरी ने काट के से ओ नरिकाया में दरद घना मेरे हिर देने चाते से हिर देने चाते से लेकिन तुम जो कह रही है साबत्री मेरे जाने के बाद मेरे मांत पिता का इस दुनिया में कोई शहारा नहीं वो दोनों नेत्र रहीन है उनको दिखाई नहीं देटा हैं ब्याहि з पतवर्था के बहन बहादे को अपने धरम प्यादि रहना क्योंकि ना में पूझा हुआ करता और जो चरित्रhmaं हुआ करते उनके कोई ध्यास नहीं बन्या करते हैं ये मेरी अंतिम इच्छा है है सौमी ऐसी हलकी बातें करने से पहले आपकी धर्म पत्नी आपसे ये निवेधन करती है कि आप जो लकडियां काट रहे हो सबसे पहले वो लकडि काटना बंद कर दीजिए मुझे लगता है आपके अंदर ठकान बहुत ज़्यादा हो गई है इसलिए आप घबराए हुए हो अच्छा है ये रसा बत्री बे त्यरे कहते साबत्री में त्यरे कहते अरब भरसा दूर धरूंगा ये धरूंगा सिर में कोई भाले से मारे चकर चड़ा गिरूंगा चकर चड़ा गरूंगा ये रख खोटा करम बन्या मेरे तर जीओं नहीं मरूंगा ये मरूंगा मेरी काया मैं तरत घणा मैं उसका ये दंद भरूंगा अरा लगड़ी काट नीरे बंद करूंगा अरा लगड़ी काट नीरे बंद करूंगा अरा चो तू रोग गनाते से तरी काया मैं तरत घणा मैं गिर देने चाटे से गिर देने चाटे कर ना सके हम प्यार का सोदा कीमत ही कुछ ऐसी थी कर ना सके हम प्यार का सोदा कीमत ही कुछ ऐसी थी बड़े भाई यादरनिये श्री राजिंदर छिनलर जी पूर परदान हरियाना जनविकास मंच और भाई असोक मलिक जी एक बार फिर से शोरूपी शिमान सम्मान करते हैं धहनिवाद और बहुत यादरनिये पितातुल चौदरी इस्वर सिंग मान साहब उनकी तरब से भी पहले भी मुझे पान सुरूपे दिये गए थे और फिर से पान सुरूपे दिये गए और जिन साथियों का नाम नहीं बोल पाया उनको हिर्देश बहुत बहुत धेनी बात आईए एर लखमी चंद सत गुरु से वाकर तुक्ती मारा गटो होजा शिद्धया तुमार है इसा को सुक्रम का खल पोजा सुक्रम का खल पोजा धिर एब शबाब घमंड मनुषका हीना बने के खोजा धर खोजा गोड्या में अर्य गोड्या में सिरदरो पती में हवा करूं तु सोजा मैं हवा करूं तु सोजा जै इसी सती हो पती जती के इसी सती हो पती जती के कती दुख बातने से मेरी का या में दरद घणा मेरे हिर देने चाटे से हिर देने चाटे से सावतरी मेरा हाथ पकड ले सावतरी मेरा हाथ पकड ले मेरे पाच्छे ने डाटे से मेरी का या में दरद घणा में हिर देने चाटे से मेरे हिर देने चाटे से सेर दर्ताली सबसे पहले आज इस हर्याना दिवस कारिकरम में मेरे बुजर्ग में नोजवन साथी मंच पे पस्तिस सभी कलाकार संगीत कार हमारे साण माश जी और यहां पे आयोस भी अथिति गन और मौर म्यूजीक कंपनी के केमरमें सभी को इस दीपा चोदर की तरब से प्यार बई नमशकार विराम रभग और आप सभी को हर्याना दिवस की डेल सारी आर्दिक शुक काम नहीं देते हैं और आइए धन्यवाद करती हूं आदरनिये राजेस मौर जी का मौर म्यूजीक कंपनी का कि जिनोंने हम नाचिस कलाकारों को आप सभी महांस रोता हो कि बीच में कुछ कहने वे कुछ नाने का मौका दिया आईए नंबर मंच के मादम से मेरा भी पड़ा दो रागनी आप सभी के बीच में रखोंगी पहली रागनी देश बक्ति और दूसरी रागनी हमारे मौर अंकल जी ने दे रखी है वो गानी है ता यह पहली रागनी वहां से रखोंगी कि कुछ लोग कहते कि इस देश में आजादी ऐसे ही आगई लेकिन प्रेमिस रोता हो इस देश में आजादी लाने के लिए किसी वोरत का सुहाग नहीं रहा किसी माँ का पैट्टा नहीं रहा किसी बेहन का भाई नहीं रहा साथ लाग बतिस जार चैस्सो असी नोचवणों ने बलिदान दिया जब जाके देश में आजादी आई ऐसे ही आजादी नहीं आई पूरा हंगा लगा के सुनाने की कोशिश करूंगी रागनी का कोई भी शब्द अच्छा लगे या कोई भी देश बक्ती शेरो शायरी अच्छी लगे तो तालिया जरूर बजा दिया करो क्योंकि कहते हैं कि हाप सभी की तालिया कलाकार को ऐसे लगती है जैसे जापे वाली को गूंद और गी लगता है ताहिए किस तरह से क्या लिखा रागनी में क्या बताए कहां कि शमन से अच्छा कोई नहीं और इस से गगं या रिस इन्षा को इनई सच वू जो तो मेरे दोस्त nuestra मेरे वतन से अच्छा कोई नहीं मेरे वतन से अच्छा कोई नहीं क्या लिखा रागनी के मieceश ए शालेज पार भी और और मेरी भारत मां पे मर के है रे आजादी की लिखी कहाड़े कला लहों में बरके कला लहों में बरके कर कितने मीर चलेगा सचना भारत मां पे मर के है रे आजादी की लिखी कहाड़े कला लहों में बरके कला लहों में बरके और हमारे अंकल जी ने दोसर पे का प्रुशकार इस देश भक्ती रागनी पे खुशो कर दियाता है दिल से धनियवाद करती हूं कहा कि कितने वीर चलेगा सचनो मेरी भारत मां पे मर के और आजादी की लिखी कहाणी कलम लहों में बरके कहा कि इस देश के वीरों ने ये तो कह दिया कि आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे और सहीतों की कुर्बानी बद नाम नहीं होने देंगे अरे जब तक बची है एक भी बोन गरम लहू की हमारे सीने में जब तक भारत मां की आचल को नीलाम नहीं होने देंगे ये तो कह दिया लेकिन कदम पीछे नहीं ये टाया पहली लाइनों में क्या लिखा हेर महराणा परताप सिवाची महराणा परताप सिवाची बन में धक के खाए हेर खोए वीर हंकी कतर जमे धर्म पे तनक तहरना पाए तनक तहरना पाए हेर चलिया लोले रांपाद के यह दर पितने वीर खापाए खापाए चोरागर और फते सिंगों दीवारों मेचनबाए हेर उदम सिंगने जाके गोली उदम सिंगने जाके गोली आरी उस दायर के जापी किलिती पाणे बला बला हो में भर में बला बला हो में भर में मेर देश की धर्ती मेर देश की धर्ती मेर देश की धर्ती इस देश में ऐसी ऐसी वी रंगना हुई ऐसे ऐसे वीर हुए जिनोंने हस्ते हस्ते देश के लिए प्राण नो चावर कर दिये किसी शैर ने लिखा कि क्या ये देश उनहीं का है जो युद्व में मर जाते हैं अपना लहँ बहाकरटी का सरहद पर कर जाते हैं अरे ऐसा युद्वद्वतन की खद्र सबको लड़ना पड़ता है और संकट की गड़ियों में सबको सेनी को बनदा पड़ता है कि घास भूस की रोटी खाकर राना नहीं लड़े थे क्या कि घास भूस की रोटी खाकर राना नहीं लड़े थे क्या बनदा बेरागी केतन पर वो हाथ ही नहीं चड़ेते क्या अरे जासी की राणी लरकर रजधानी तुडवा देती है जहां पन्ना धाय वफादारी में बेटा कटवा देती है ये सारी घटना सुरज की लाली में रख देती है ये सारी घटना सुरज की लाली में रख देती है अरे ये भारत देश वो महन देश है जहां हाड़ी इरानी सीज काटकर ठाली में रख देती है ऐसे ऐसे वीर हुए ऐसे विरागना हुए और इस रागनी पर खुशो कर ओम परकाश शरावत जी 500 रुपी का प्रुशकार दे हैं अगर जी का ते हैं दिल से दनिये बाद करती हूँ जे जे पी के परदेश अध्यक्षि भी हैं ओम परकाश श tables life जी का ते हैं दिल से दनिये बाद हेर पीठ से मांद लिया लड़का जब लड़ी लक्षुमी बाई चंदर शेखर ने देश के अंदर बाड़ी दो मचाई हर बगत सिंग नरा हस्ते हस्ते गुल में फाद सिखाई हर भाई हो रे थे बलिदान देश पे माद पितावर भाई फेर फेर हिद में चाल पड़ेरे तोपन बाद लिया सरके हर जातीर किलिपी पहाडी कलमला होंगा भरे तोपन बाद लिया सरके बताये प्रजी रोताव कुछ महीने पहले की गठना इस स्काई निज तोपन आप तोपन बाद लिया सरके पुलवामा में हमला हुआ हमारे 44 सेनिक अपनी सहाधत दे कर गए और यह कह दिया हर इंदुस्तानी के खोड खोल उठा हर इंदुस्तानी ने यह कह दिया कि ए पाक तेरा सपना कभी पुरा नहीं होने देंगे कि ए पाक तेरा खोब एक नजारा ही रहेगा तो किस्मत का मारा था और मारा ही रहेगा तेरे हर सवाल का जवाब करारा था करारा ही रहेगा और कार खोल के सुन ले पाकिस्तान कास्मीर हमारा था और हमारा ही रहेगा हमारा ही रहेगा कास्मीर से दारा 370 रपैति से को हटाया उसका खात्मा किया कास्मीर को अपना बना लिया अब ये कह दिया कि ये बाग कास्मीर तो हमारा थार हमारा है हमने बना लिया अपना लेकिन अब तेरे लाहोर की बारी है लेकिन जो कतारी तुने हमारे साथ किये है उसको हम भोल नहीं सकते कि ना भोलेंगे ना माफ करेंगे कि ना भोलेंगे ना माफ करेंगे ये अब के हमने ठानी है और भारत मा के लालों की कुर्बानी विर्थ ना जानी है अरे हम एक समय है भारत मा की क्योंकि हम माँ भारती के लाल हैं, हम सबी भारतवासी हैं, कि हम एक समय है भारत भाकी, हम घर में गुश्के मारेंगे, और कास्मीर की तो बात छोड़ पाकिस्तान, अब लाहोर में तिरंगा गाडेंगे, लाहोर में तिरंगा गाडेंगे, लाहोर में तिरंगा गाडेंगे, तीसरी डाइनों में किस तरह से कभी ने क्या बताया है रा लाला जी ना लाला जी ने खली सजनों लाल खून की होली एता जी ने हरा दिये गुरेज बढा के ठोई अपरेज बढा के ठोई हर इंकलाब कारा नाम लेडिया मार रहे थे बोली एरा बोली नाज गुरु सुख देव ने आके देश की निंदर रखो एरा फासी में गए लतकवीर रहे जान लगा लिया हर के रहे आज़ा दीति निखी ना ली तेरी बला बला हो में बरे ने रहे थे बला बला हो में बरे है आम लेडिया कहा कि लगा दो आग पानी में सरारत हो तो यसी हो और तोड़ दो जुलम के हते बगावत हो तो यसी हो कहतिया कि उनकी कबर पर नहीं एक भी दिया जिनके लहुच से जलता था ये चिरागे वतन और जगमगा रही है उनकी हवेलिया जो बेच करके खा गए सहीदो का कफर प्रेमीस रोताओ ऐसे ऐसे जवान हुए जिनोंने ना तो अपने बारे में सोचा ना परिवार के बारे में सोचा सोचा तो सिर्फ इस देश के बारे में सोचा अंतिम लाइनों में क्या तोड़ किया याने से बच्चे ने खोए सिरी अपने पे कोडे हरा गोडे कुछले थे मासुम वीर ने अंगर जो के खोडे पिरिया मेरे जोखे भोड़े हरे जबर फोज थी रा अंगरे चोड़ी हिंदुस्तानी थोड़े गांधी जीने बिन हत्यारो मां के बनन तोड़े हरे रड़ी चंड से तरिस अंगरा बोरे बांके डरके आजादी की भीवाणी कलम लोहो माबरे के सजनों जब राणी ने राजा को इतना समझाया तो कहा जाता है कि ये होनी होती है न ये कभी टलती नहीं है होनहार बलवान बताई है मंत्री ने ये कहा कि रे राजा अभी तो तेरी बहुत उमर बाकी है सारी जिंदगी कैसे काटेगा राणी के मिना क्यों न दूसरी शादी कर लो राणी तो मर गई लेकिन मंत्री के कहने से राजा की बुद्धी पे पत्थर पड़ गए राजा ने दूसरी शादी कर ली और दूसरी शादी तो कर ली घर का कैसा नाश हो गया प्रेमी सजनों किस पिरकार से कभी ने बताया कि जो नई राणी वो लेके आया था वो बाहर से तो बड़ी